हाय एवरीवन, मेरा नाम Pratik Jagati और आज हम Ind AS 23 that is borrowing cost revise करेंगे। इसमें हम सारे कंसेप्ट्स को भी रिवाइज करेंगे एंड उसके बाद क्वेश्चंस भी जो है वो भी हम इस वीडियो के अंदर ज़रूर से रिवाइज करेंगे। तो चलिए पहले कंसेप्ट समझते, रेलेवेंट कंसेप्ट्स को फटाफट से रिवाइज करेंगे। उतना हद तक मैं ज़रूर समझाऊंगा ताकि अगर आपको कुछ भी ना आता हो तो भी आप सारी चीज़ें समझ सको। तो देखिए, सबसे पहले Ind AS 23 borrowing cost starting में पाँच मिनट में आपका लूँगा, हल्का सा बेस बनाने पर, फिर आगे हम फटाफट रिवाइज करेंगे। बोरिंग कॉस्ट का मतलब क्या है, यानी जो हम फंड्स वगैरह बोरो करते हैं उससे रिलेटेड हमारा कॉस्ट इनकर होता है। मान लीजिए मैंने बैंक से पैसे उधार लिए, बोरो किया। मान लीजिए मैंने डिबेंचर इशू करके पैसे लिए, वो भी बोरोइंग है। मान लीजिए मैंने प्रेफरेंस शेयर्स इशू करके पैसे लिए, वो भी बोरोइंग है। मान लीजिए मैंने इक्विटी शेयर्स इशू करके पैसे लिए, वो भी बोरोइंग है। तो मैं बोरोइंग बहुत अलग अलग प्रकार से कर सकता हूँ। बैंक लोन या फिर किसी से अनसिक्योर लोन लिया, या फिर मान लीजिए डिबेंचर से term loan, debentures, preference shares, equity, बहुत प्रकार का बोरोइंग कर सकते हैं। तो बोरोइंग जब हम करते हैं तो हमारा कॉस्ट इनकर होता है। कैसा कॉस्ट? एक तो हमारा इंटरेस्ट कॉस्ट लगता है, क्योंकि अगर हम पैसे उधार लेंगे तो हमें इंटरेस्ट देना होता है, इंटरेस्ट कॉस्ट लगता है। इसके अलावा हमारा प्रोसेसिंग कॉस्ट भी लगता है, ट्रांजेक्शन कॉस्ट भी लगता है। हमने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में देखा है कि हमारा ट्रांजेक्शन कॉस्ट भी इनकर होता है, जैसे कि बैंक वगैरह का प्रोसेसिंग फ़ी लग जाता है, इशू कॉस्ट लग जाता है, डिबेंचर्स इशू करने का खर्चा लग गया, प्रेफरेंस शेयर्स इशू करने का खर्चा लग गया, बैंक का प्रोसेसिंग फीस का खर्चा लग गया, तो वो सारे के सारे कॉस्ट इसमें आ जाते हैं। यानी बोरोइंग अगर हम करेंगे तो उससे रिलेटेड जो कॉस्ट है, जनरली हम क्या करते हैं वो प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाते हैं। यानी मेरा इंटरेस्ट का खर्चा कहाँ जाता है, हमें पता है पीएल में जाता है। प्रोसेसिंग फीस वगैरह का भी जनरली खर्चा कहाँ जाता है, पीएल में जाता है। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में हालांकि हमने देखा है कि फाइनेंशियल लायबिलिटी के केस में हम क्या करते हैं, ट्रांजैक्शन कॉस्ट वगैरह को फाइनेंशियल लायबिलिटी में हम क्या करते हैं, उसे एडजस्ट कर देते हैं, है ना, उसे एडजस्ट करके इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालते हैं। आपको याद होगा, जैसे मान लीजिए मैंने आपसे टेन लाख रुपीज़ उधार लिया और आपको मैंने डिबेंचर्स इशू किए, टेन लाख रुपीज़ पैसे लिया आपसे मैंने। अब मेरा मान लीजिए उसमें से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मेरा ट्रांजेक्शन कॉस्ट लग गया, तो मेरे घर नेट कितना है, नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। तो मैं स्टार्टिंग में अपनी लाइबिलिटी को नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड ही मानता हूँ। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का video already revision video YouTube में आई होप आपने देख लिया होगा, वो देख लीजिएगा पहले। तो नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मेरा इनिशियल क्या है, लाइबिलिटी है, फाइनेंशियल लाइबिलिटी में दिखाता हूँ इनिशियली, है ना। और हम क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए ten percent rate of interest है, तो हम उसमें ट्रांजेक्शन कॉस्ट को एडजस्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, हम इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालते हैं, जिसका एक छोटा सा झलक मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ताकि अभी रेगुलर क्लास नहीं तो मैं ज़्यादा आपका वो नहीं कर सकता, मैं फिर भी एक झलक दिखाना चाहता हूँ। मान लीजिए तीन साल के लिए लोन लिया, एकदम रफ में दिखाऊंगा मैं आपको फटाफट से। मैंने टेन लाख रुपीज़ पैसे उधार लिए डिबेंचर्स इशू करके, पचास हज़ार फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मेरा ट्रांजेक्शन का खर्चा लग गया।
तो मेरे पास आए कितने, 9,50,000। अब मैंने जबकि आपसे 10 लाख रुपीस उधार लिए हैं तो मुझे आपको ब्याज इंटरेस्ट देना होगा मान लीजिए 10%, तो यानी 1 लाख रुपीस यहाँ पर मैं आपको इंटरेस्ट दूंगा, सेकेंड ईयर में भी मैं आपको 1 लाख रुपीस इंटरेस्ट दूंगा, है ना, और थर्ड ईयर में भी 1 लाख रुपीस इंटरेस्ट दूंगा, फिर थर्ड ईयर में मैं आपको रिपेमेंट कर दूंगा। तो देखा जाए तो ऐसे तो 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट है, पर हम क्या करेंगे, इन सबको पुल करेंगे ऐसे रेट ऑफ इंटरेस्ट से कि 9,50,000 आ जाए। और ऑब्वियसली बात है तब 10% नहीं होगा, उससे थोड़ा ज़्यादा होगा, क्योंकि हमने यहाँ पर 50,000 को एडजस्ट किया से 10.5% जो भी होगा। तो ये हमारा क्या हो गया, इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट हो गया, है ना, ये इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट हो गया। और यही इंटरेस्ट हम हर साल चढ़ाते हैं, है ना। तो 9,50,000 में 10.5% हर साल इंटरेस्ट चढ़ेगा और पेमेंट आएगा, तो ये पेमेंट्स के नाम पे ये माइनस होगा, जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में मैंने आपको सिखाया होगा अच्छे से। तो वो इंटरेस्ट कहाँ जाते हैं, हमने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में देखा इंटरेस्ट हमेशा, इंटरेस्ट हो या डिविडेंड हो, वो हमेशा कहाँ जाता है, पीएल में जाता है। बट, बट बोरिंग कॉस्ट का अपना एक खासियत है, ind as 23 अगर लग जाएगा ना, अगर ind as 23 के क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो जाएंगे तो ये जो इंटरेस्ट के खर्चे हैं, ये जो आपकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट है, बोरिंग कॉस्ट के खर्चे, हालांकि यहाँ पर जो इशू कॉस्ट है, है ना, हालांकि जो यहाँ पर इशू कॉस्ट है, ये जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट है, इसको हमने इंटरेस्ट के अंदर ही समा दिया, इसमें चला गया। तो ये सारे आ जाते हैं बोरिंग से रिलेटेड जितने भी कॉस्ट हो वो कॉस्ट है, है ना। ये कॉस्ट ऑफ बोरिंग जो है, ये जो खर्चे हमारे, ये पीएल में ना जाते हुए ये कैपिटलाइज हो जाते हैं टू द क्वालिफाइंग एसेट, जो कि आगे मैं सिखाऊंगा क्वालिफाइंग एसेट क्या है। तो ind as 23 का बहुत बड़ा रोल है। ind as 23 हमें अलाउ करता है कि हम इंटरेस्ट एंड अदर कॉस्ट को प्रॉफिट एंड लॉस में ना दिखाते हुए हम क्या कर सकते हैं, उसे कैपिटलाइज कर सकते हैं। तो फिर क्या होगा, वो एसेट बिल्डअप हो जाएगा, है ना। तो वो सारा कहानी मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ कि जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल मुझे एक बहुत बड़ा सारा एक एरोप्लेन चाहिए, ठीक है, एक फ्लाइट चाहिए मुझे, एरोप्लेन चाहिए मुझे एक बड़ा सारा, या फिर मुझे एक अपना पर्सनल जेट एक चाहिए। तो मैं, आप मान लीजिए पर्सनल जेट बनाते हो, तो मैंने आपको क्या कहा कि आप मेरे लिए एक पर्सनल जेट बनाइए, हम आपको पैसे देंगे, आप कंस्ट्रक्शन कीजिए हमारे लिए। तो ऑब्वियसली बात है, आप क्या रातों रात कंस्ट्रक्शन कर दोगे, क्या रातों रात फ्लाइट बना के आप मुझे दे दोगे? जी नहीं, आपको समय लगेगा, क्या पता 2 साल लग जाए, 3 साल लग जाए, सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम आपको समय लगेगा। तो अगर आप मेरे लिए जेट बनाओगे, माइट भी आप मेरे से एडवांस भी ले सकते हो, या फिर आप खुद भी बना सकते हो, या फिर आप खुद भी बना सकते हो। तो यहाँ पर अगर आप खुद बनाओगे तो आपको पैसे फंसाने होंगे ना वहाँ पर। तो जैसे कि जो आपके पैसे फंसेंगे, ऑब्वियसली बात है उससे रिलेटेड आपका इंटरेस्ट का खर्चा हो सकता है। क्या पता पैसे उधार लेके फ्लाइट बनाओगे, मान लीजिए एक फ्लाइट बनाने में आपको 5 करोड़ रुपया, 5 करोड़ रुपये आपका लगेगा।
और वो बनने में दो साल का टाइम लगेगा। तो आपने मान लीजिए अपने पैसे फंसाए, फाइव करोड़ रुपीस फंसाए, तो बताओ क्या आपको अगर कॉस्ट लगेगा फाइव करोड़ रुपीस आपका फ्लाइट बनाने का, तो क्या मुझे फाइव करोड़ रुपीस में बेचोगे? जी नहीं। आप फाइव करोड़ के साथ उससे रिलेटेड इंटरेस्ट कॉस्ट आपका लगा या ना लगा, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आपका जो बनता है वो भी तो आप जोड़ोगे। मान लीजिए टेन परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से सालाना अगर आप जोड़ोगे तो भी फिफ्टी लाख रुपीस होता है, दो साल का वन करोड़ रुपीस होता है। तो मुझे फाइव करोड़ में नहीं बेचोगे, अब मिनिमम मुझे सिक्स करोड़ रुपीस में बेचोगे या उससे ज़्यादा में ही बेचोगे आप मुझे। तो इसलिए स्टैंडर्ड हमें कहता है कि मान लीजिए अगर मैं सेल्फ कंस्ट्रक्ट करूंगा, है ना, और सेल्फ कंस्ट्रक्ट करने पर मान लीजिए मेरा फ्लाइट का कॉस्ट बनता है फाइव करोड़ रुपीस और मुझे उधार लेना पड़ा बैंक से, बैंक से मुझे उधार लेना पड़ा, तो बैंक को मैंने इंटरेस्ट भी दिया है वन करोड़ रुपीस का। तो आप बताइए क्या मैं फ्लाइट का कॉस्ट फाइव करोड़ रुपीस मानूं कि सिक्स करोड़ रुपीस मानूं? तो स्टैंडर्ड आपको कहता है हाँ आप इस फ्लाइट का कॉस्ट जो है वो सिक्स करोड़ मान सकते हो, जो वन करोड़ रुपीस आपका इंटरेस्ट का खर्चा लगा है वो हम आपको अलाउ कर रहे हैं टू कैपिटलाइज। लेकिन अगर मान लीजिए फ्लाइट रातों रात बन सकता है, वो सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगी लेगा नहीं, तो ऐसे सिचुएशन में बोरोइंग का खर्चा कैपिटलाइज होने को नहीं देते। इसके पीछे भी लॉजिक है, क्योंकि देखिए अगर समय लगेगा ही नहीं तो फिर बोरोइंग का इंटरेस्ट इंटरेस्ट किस पे होता है? टाइम पीरियड बेसिस पे होता है। टाइम पीरियड यानी समय पे इंटरेस्ट लगता है, जितना लंबा टाइम पीरियड उतना ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। तो इसलिए यहाँ पर अगर मान लीजिए कोई ऐसा एसेट या फिर कोई ऐसा आइटम मैं बना रहा हूँ, इन्वेंट्री भी चलेगा, और अगर वो सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम देगा to get ready for its intended use, तो ऐसे सिचुएशन में उससे रिलेटेड जो बोरोइंग कॉस्ट है वो स्टैंडर्ड हमें अलाउ करता है, हम उसे पीएल में ना दिखाते हुए हम उसे क्या कर सकते हैं, कैपिटलाइज कर सकते हैं। बट एक चीज का ध्यान रखिएगा, मान लीजिए अगर मैं सेल्फ कंस्ट्रक्ट करता हूँ तो ऐसे सिचुएशन में मेरा अगर बोरोइंग का खर्चा लगा है तो ही मैं कैपिटलाइज कर सकता हूँ, मैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहते हुए कैपिटलाइज नहीं कर सकता। मतलब मान लीजिए मैंने अपने घर से पैसे लगाए और अगर अपने घर से मैं पैसे लगाता हूं तो ऐसे सिचुएशन में मैं ये नहीं कह सकता कि मेरा अपना अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बनता है मुझे कैपिटलाइज करने को दो। जी नहीं, आपको बोरोइंग करना होगा। अगर आपने बैंक से उधार लिए या डिबेंचर्स इशू करके उधार लिए या फिर मान लीजिए प्रेफरेंस जो भी आपने उधार लिए अगर पैसे, तो ही आप क्या कर सकते हो, कैपिटलाइज कर सकते हो उससे रिलेटेड बोरोइंग कॉस्ट, अदरवाइज आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते। अब जैसे मैंने आपको ये समझाया कि खुद के पैसे लगाने पर आपका कोई बोरोइंग कॉस्ट लगता ही नहीं है तो आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते। तो वैसे यहाँ पर कंपनी का पॉइंट ऑफ व्यू आप देखो तो कंपनी जब इक्विटी शेयर्स इशू करती है तो इक्विटी शेयर होल्डर जो होते हैं वो ओनर्स ऑफ द कंपनी होते हैं। तो इसीलिए ऐसे सिचुएशन में जो इक्विटी शेयर होल्डर होते हैं, यानी इक्विटी शेयर्स इशू करने पर जो भी आपका कॉस्ट लगता है, इंप्यूटेड कॉस्ट और जो भी आपका कॉस्ट लगता है, वो सारे कॉस्ट कैपिटलाइज करने को नहीं देते, क्योंकि equity share holder are the owners of the company और मालिक अगर अपने पैसे लगाते हैं तो वो हम कैपिटलाइज नहीं कर सकते। तो यहां पर आप देखिए Ind as 23 क्या कहते हैं, Ind as 23 कहता है कि बोरिंग कॉस्ट यानी इंटरेस्ट या फिर अदर कॉस्ट है जो कि डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है to the acquisition, construction और production of a qualifying asset. Qualifying asset का मतलब क्या आप ये समझे, क्वालिफाइंग एसेट मतलब वो एसेट अभी तक क्वालिफाइड नहीं हुआ है, वो क्वालिफाइंग है। जैसे डेवलप्ड कंट्रीज और डेवलपिंग में फर्क होता है ना, वो in the process of development है, वैसे ये asset in the process of qualification है, अभी तक ये क्वालिफाई हुआ नहीं है, अभी तक ये रेडी फॉर यूज नहीं हुआ है, और ये सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लेगा। हालांकि स्टैंडर्ड ने सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम का कितना समय बताया नहीं है, पर जनरली हम 12 मंथ्स को कंसिडर करते हैं सब्सटेंशियल पीरियड। उससे कम भी आप ले सकते हो, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अदरवाइज 12 मंथ्स को ही कंसिडर किया जाएगा। एक आध क्वेश्चन है जहां पर कम को भी वो मैनेजमेंट का जजमेंट होगा, मैनेजमेंट को लगता है कि 10 मंथ्स इज कंसिडर सब्सटेंशियल, तो उतना मान सकते हैं वो। तो अब यहाँ पर जैसे कि वर्ड दिख रहा होगा आपको एक्विजिशन, कंस्ट्रक्शन, प्रोडक्शन। एक्विजिशन का मतलब क्या हो गया, जैसे मान लीजिए मैं एक रेडीमेड फ्लाइट खरीद के लेके आता हूँ, तो वो एसेट अगर वो ऑलरेडी रेडी फॉर यूज है तो वो क्वालिफाइंग एसेट नहीं हुआ, तो आपका कोई बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं होने वाला। बट मान लीजिए मैंने किसी सप्लायर को ऑर्डर किया है कि आप हमारे लिए फ्लाइट बनाइए और हम आपको पैसे देंगे, आप हमारे लिए फ्लाइट बनाइए, और वो फ्लाइट बनने में समय लगेगा, सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगेगा, तो वो आपके बिहाफ में तो बना रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको उसे एडवांस देना पड़ सकता है। मान लीजिए मैंने उसे 2 करोड़ रुपीस पैसे आज ही दे दिए, वो मुझे फ्लाइट 2 साल के बाद देगा, है ना। जैसे मोदी जी ने कहा कि मिसाइल बना के दो रसिया को, है ना, पाकिस्तान के साथ युद्ध करना है, मिसाइल बना के दो, तो एडवांस पैसा मांगा। रसिया ने कहा कि आप हमें 200 करोड़ रुपीस अभी दे दीजिए, तो हम मोदी जी ने 200 करोड़ रुपीस बैंक से उधार लेके दे दिए। तो ऑब्वियसली बात है वो किसी से बनवा रहा है, बना नहीं रहा है तो किसी से बनवा रहा है, और उससे रिलेटेड जो बोरिंग कॉस्ट है क्या वो कैपिटलाइज होगा? जी हाँ, क्योंकि मिसाइल बनने में टाइम लगेगा, मिसाइल क्वालिफाइंग एसेट है, सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगेगा बनने में, तो ऐसा सिचुएशन में हम कैपिटलाइज कर सकते हैं। तो ये देखिए एक्विजिशन यानी हमने सप्लायर को पैसे दिए थे और वो हमारे लिए बनाएगा और सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगेगा। कंस्ट्रक्शन मैं खुद कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ और वो टाइम लगेगा कंप्लीट होने में, construction substantial period of time लगेगा। या फिर प्रोडक्शन, इन्वेंट्री, मान लीजिए मैं कोई इन्वेंट्री बना रहा हूँ और वो सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लेगा to get ready for its intended use. Inventory के बारे में थोड़ी सी चर्चा बाद में और हो जाएगी। तो यहाँ पर ऐसे सिचुएशन में अगर मैं एक्वायर करता हूँ, कंस्ट्रक्ट करता हूँ, प्रोडक्शन करता हूँ ऑफ ए क्वालिफाइंग एसेट, यानी जो सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लेगा to get ready for its intended use, तो ऐसे सिचुएशन में बोरिंग कॉस्ट क्या होगा, कैपिटलाइज हो जाएगा, वो एसेट के कॉस्ट में जुड़ जाएगा, यानी वो मिसाइल के कॉस्ट में जुड़ जाएगा। मान लीजिए मोदी जी से टोटल पैसे लिए रसिया ने, पुतिन ने टोटल पैसे लिए थाउजेंड करोड़ रुपीस मोदी जी से, और मोदी जी का वो पैसा बोरो करने पर फिफ्टी करोड़ रुपीस का इंटरेस्ट लग गया, तो हम मिसाइल का टोटल कॉस्ट थाउजेंड नहीं बोलेंगे, थाउजेंड फिफ्टी करोड़ बोलेंगे। इतना आपको समझना है, यानी इंटरेस्ट का खर्चा पीएल में नहीं जाएगा, कैपिटलाइज होगा।
चलिए अब देखिए, अब बाकी अब अदर बोरिंग कॉस्ट है जो कि रिलेटेड नहीं है आपके, बाकी अदर बोरिंग कॉस्ट तो हम हमेशा एक्सपेंसेस दिखाते हैं, पीएल में दिखाते हैं, है ना, वो हमें पता है। जो कि डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है, यानी जो एसेट से रिलेटेड है, क्वालिफाइंग एसेट से रिलेटेड है, वही कैपिटलाइज हो गए। अब मान लीजिए मैंने अलग अलग वो डिबेंचर इशू करके रखा हुआ है पर उसका कोई लेना देना नहीं है इससे, तो वो फिर क्यों कैपिटलाइज होगा, है ना। जो एसेट से रिलेटेड है वो कैपिटलाइज होंगे, जो रिलेटेड नहीं वो अपना जैसे पीएल में जाता है वैसे जाएगा, सिंपल सी बात है। अब बोरिंग कॉस्ट क्या इंक्लूड करते हैं, जैसे देखिए interest expenses calculated using effective interest method, just अभी समझाया था, नीचे समझाया था ना मैंने, ये रहा, है ना, इफेक्टिव इंटरेस्ट मेथड से हम कैलकुलेट करते हैं, ये इंक्लूड करते हैं। फिर आगे इसके अलावा एक्सचेंज डिफरेंस जिसके बारे में हम बात करेंगे, एक्सचेंज डिफरेंस के बारे में नीचे हम बात करने वाले, और एक interest in respect of lease liabilities Ind AS 116 का जो उसमें उसके हिसाब से जो हम डीलिंग करते हैं, ये इतना यहाँ पर कोई इसका मेजर रोल है नहीं यहाँ पर। तो यहाँ पर क्वालिफाइंग एसेट मैंने ऑलरेडी समझा दिया, जो सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लेगा to ready for its intended use, वो यूज, या फिर आप मान लीजिए आप एसेट बना के बेचोगे तो सेल करने के लिए वो टाइम लगेगा, यानी वो रेडी फॉर यूज होने पर, वो रेडी होने पर टाइम लेगा, सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम। और सब्सटेंशियल पीरियड कितना मानते हैं, यूजुअली ट्वेल्व मंथ्स माना जाता है, कोई डेफिनेशन नहीं बट ट्वेल्व मंथ्स माना जाता है यहाँ पर। अब देखिए क्वालिफाइंग एसेट क्या हो सकता है, बहुत हो सकता है, जैसे मैंने कहा इन्वेंट्रीज हो सकते हैं, इंटेंजिबल एसेट्स हो सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हो सकता है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, कुछ भी हो सकता है, बेयर प्लांट भी हो सकता है। अब मैं, मैं बेयर प्लांट बना रहा हूँ, कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ, सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगेगा, हो सकता है आपका, है ना। आगे ये स्टैंडर्ड किस चीज पे अप्लाई नहीं होता ये हम बात करेंगे। तो मैंने कहा था ना इक्विटी शेयर्स पे अप्लाई नहीं होता है, क्यों? क्योंकि they are the owners of the company, और मालिक लोग अगर अपने पैसे लगाएंगे तो उनका रिलेटेड कोई भी बोरिंग कॉस्ट हम कैपिटलाइज करने को नहीं देंगे। जैसे मैं मालिक हूं, मैं अपने पैसे लगाऊंगा तो मैं नहीं कह सकता मैंने पैसे उधार बोरो किए। वैसे यहाँ पर इक्विटी शेयर से रिलेटेड हमको डिविडेंड पे कर रहे हैं, इक्विटी शेयर से रिलेटेड कुछ इशू कॉस्ट लगा है तो वो हम अपने मालिक से ले रहे हैं, मालिक अपने जेब से पैसे दे रहे हैं, तो ये कैपिटलाइज नहीं होने वाला। और आगे प्रेफरेंस शेयर्स अगर मान लीजिए वो क्लासिफाइड हुआ है एस इक्विटी तब तो नहीं आएगा, अगर वो लाइबिलिटी क्लासीफाई हुआ तब तो फिर बोरिंग आएगा, तब वो आउटसाइडर है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ, preference shares not classified as liability, अगर वो लाइबिलिटी नहीं है, अगर वो इक्विटी है तो ऐसे सिचुएशन में प्रेफरेंस शेयर्स भी नहीं आएगा, यानी equity outside the scope of Ind AS 23। अगर इक्विटी शेयर होल्डर से रिलेटेड कुछ भी खर्चे लग रहे हैं तो मालिक के पैसे हैं वो, और उसे हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहते हैं, और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का यहाँ पर कोई जगह नहीं है, ये आपको समझना है, है ना। चलिए ये हमने समझा, और आगे भी बात कर लेते हैं स्टैंडर्ड किस पे अप्लाई नहीं होता। और further further standard qualifying asset जो कि मेजर होता है एट फेयर वैल्यू में, यानी इंड एस 41 में हमने बायोलॉजिकल एसेट देखा।
तो जो बेयर प्लांट की बात नहीं करो, बेयर प्लांट पे Ind AS 41 नहीं लगता, Ind AS 16 लगता है। बाकी जो बायोलॉजिकल एसेट्स है वो बायोलॉजिकल एसेट्स अगर मान लीजिए क्वालिफाइंग एसेट हो तो भी उस पर Ind AS 23 नहीं लगेगा, उस पर Ind AS 41 लगता है। और इसके पीछे लॉजिक भी है क्योंकि वो ऑलरेडी हमेशा फेयर वैल्यू में मेजर होता है, इनिशियली भी फेयर वैल्यू में मेजर होता है, सब्सिक्वेंटली भी फेयर वैल्यू में मेजर होता है, हम्म। तो कोई लॉजिक नहीं बनता उसे कैपिटलाइज करने का, तो इसलिए उस पर Ind AS 41 लगाइए, कैपिटलाइज करने की कोई आवश्यकता नहीं है यहाँ पर। फिर आगे नेक्स्ट इन्वेंट्रीज के बारे में कुछ बात करेंगे। जैसे मैंने कहा इन्वेंट्रीज भी कवर्ड है। अगर मान लीजिए इन्वेंट्रीज है सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लेगा to get ready for its intended use, तो ऐसा सिचुएशन में वो क्वालिफाइंग एसेट माना जाएगा और आप बोरिंग कॉस्ट को उस इन्वेंट्री में कैपिटलाइज कर सकते हो। जैसे हम Ind AS 2 में पढ़ते हैं ना, इन्वेंट्री में भी तो हम खर्चे कैपिटलाइज करते हैं डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट, वैसे बोरिंग कॉस्ट भी आपका कैपिटलाइज हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर इन्वेंट्रीज भी कवर्ड है। इन्वेंट्रीज अगर ये सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लेगा तो ऐसा सिचुएशन में Ind AS 23 उस पर अप्लाई होगा, बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज हो जाएगा। लेकिन कुछ कुछ इन्वेंट्रीज जो कि लार्ज क्वांटिटीज में बनते हैं ऑन ए रिपीटेटिव बेसिस, ध्यान रखिएगा ये वर्ड, वो इन्वेंट्रीज जो लार्ज क्वांटिटीज में बनते हैं ऑन ए रिपीटेटिव बेसिस, ऐसा क्वेश्चन भी है इलस्ट्रेशन 1 आई थिंक, तो आपको ध्यान देना है। जो लार्ज क्वांटिटीज में बनता है ऑन ए रिपीटेटिव बेसिस, यानी वो सारे इन्वेंट्रीज मान लीजिए जो रिपीटेटिव बेसिस में लार्ज क्वांटिटीज में नहीं बनते, तो ऐसे सिचुएशन में हम उसे कैपिटलाइज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं मोटरसाइकिल बनाता हूँ, तो मोटरसाइकिल बना के बेचता हूँ, मेरा काम है, मेरे लिए इन्वेंट्री है मोटरसाइकिल, क्योंकि मैं मैन्युफैक्चर करके सेल करता हूँ, मोटर मैं मोटरसाइकिल का डीलर हूँ मैं, तो मोटरसाइकिल मेरा लार्ज क्वांटिटीज में जनरली नहीं बनता है ना, ऑन ए रिपीटेटिव बेसिस, ऐसा नहीं कि लार्ज क्वांटिटी में बनता है, तो जनरली उसमें बोरिंग कॉस्ट वगैरह हम कैपिटलाइज कर लेते हैं। पर जैसे वाइन्स विस्की होता है, ये तो बहुत बल्क क्वांटिटी में बनता है रिपीटेटिव बेसिस में, और वहां पर बोरिंग कॉस्ट लगाना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है, आइडेंटिफाई नहीं कर पाते। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड आपको क्या कहना चाहता है कि अगर वो इन्वेंट्री लार्ज क्वांटिटी में बनता है ऑन ए रिपीटेटिव बेसिस, तो आप इस Ind AS 23 के स्कोप से बाहर हो जाएगा। तो यानी क्या क्या Ind AS 23 के स्कोप से बाहर है, एक है बायोलॉजिकल एसेट और दूसरा इन्वेंट्री सारे, जी नहीं, वो जो लार्ज क्वांटिटीज में बनते हैं ऑन ए रिपीटेटिव बेसिस। ठीक है, तो ये दो वर्ड ध्यान में रखिएगा, लार्ज क्वांटिटीज और रिपीटेटिव बेसिस। और एग्जाम्पल क्या है, विस्की, वाइन्स एसेट्रा। तो यहाँ पर अभी तक मैंने ज़्यादा कुछ पढ़ाया नहीं आपको, अभी स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम लिया, आगे हम ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा फिर आगे। तो यहाँ तक मैंने आपको समझाया कि बोरिंग कॉस्ट यानी इंटरेस्ट और अदर कॉस्ट जो है वो कैपिटलाइज हो सकता है अगर क्वालिफाइंग एसेट है तो, है ना। और क्वालिफाइंग एसेट मतलब क्या, सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम, है ना। 12 मंथ्स जनरली माना जाता है, कोई ऐसा जरूरी नहीं 12 मंथ्स, मैनेजमेंट 10 मंथ्स को सब्सटेंशियल पीरियड कंसिडर करे चलेगा, जस्टिफाइबल होना चाहिए। और बोरिंग कॉस्ट के अंदर जैसे इंटरेस्ट एक्सपेंस मैंने आपको समझाया था, effective interest rate, exchange difference का कंसेप्ट हम नीचे सीखेंगे, ये इतना कोई रेलेवेंट है नहीं। और फिर आगे मैंने बताया डिविडेंड वगैरह, इक्विटी से रिलेटेड जो भी खर्चे लग रहे हैं, वो कभी भी बोरिंग कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा, क्योंकि equity share holders are the owners of the company. तो ये वर्ड आप एक बार लिख दीजिएगा, equity share holders are owners, यानी मालिक हो गई है, और ये इसलिए कवर नहीं। अब हम बात करेंगे exchange difference to be included in cost of equity. ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है, ये मैं समझाऊंगा, इसमें थोड़ा सा टाइम लूंगा मैं, I think 15 to 20 minutes हम इसमें लेंगे और ये समझेंगे, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस भी रहते हैं। सो नेक्स्ट एक्सचेंज डिफरेंस बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है। एक्सचेंज डिफरेंस बेसिकली Ind AS 21 में हमने ये सीखा है कि जैसे कि अगर हम फॉरेन करेंसी बोरोइंग करते हैं या फॉरेन करेंसी ट्रांजेक्शन करते हैं तो वहाँ पर एक्सचेंज डिफरेंस आता है। जैसे मान लीजिए मैं इंडिया में रहता हूँ, इंडिया में क्या चलता है, रुपी चलता है, और मैंने रुपया में बोरो ना करते हुए मैंने क्या किया, डॉलर में बोरो कर लिया। मुझे मान लीजिए फाइव लाख रुपीज़ की ज़रूरत थी और मैंने क्या किया, उसे डॉलर में बोरो कर लिया। रुपी पर डॉलर मान लीजिए फिफ्टी चल रहा था, तो मैंने कहा टेन थाउजेंड डॉलर बोरो कर लूँगा, मेरे लिए सफिशियंट है। टेन थाउजेंड डॉलर का फिफ्टी रुपीज़ कन्वर्जन करेंगे तो फाइव लाख रुपीज़ हो जाएगा। तो मैंने क्या किया, टेन थाउजेंड डॉलर बोरो कर लिया और उसे रुपी में कन्वर्ट करा लिया, फाइव लाख रुपीज़ मुझे मिल गए और फाइव लाख रुपीज़ मैंने अपने जो भी कंस्ट्रक्शन करना है एसेट वगैरह उसमें मैंने यूज़ कर लिया। अब क्या हुआ, अब फ्यूचर में एक साल के बाद मान लीजिए इंटरेस्ट देने का बारी आया तो फाइव परसेंट इंटरेस्ट है, तो फाइव लाख रुपीज़ पे फाइव परसेंट इंटरेस्ट कितना होता है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ होता है। बट वो इंटरेस्ट मेरे से रुपया में थोड़ा ना लेगा, वो तो मेरे से डॉलर में इंटरेस्ट मांगेगा। तो टेन थाउजेंड डॉलर जो मैंने बोरो किया उस पर मुझे उसे इंटरेस्ट देना है। टेन थाउजेंड डॉलर का फाइव परसेंट कितना, मैंने रुपया बोरो नहीं किया, मैंने डॉलर बोरो किया। तो डॉलर टेन थाउजेंड पे फाइव परसेंट इंटरेस्ट यानी फाइव हंड्रेड डॉलर मुझे उसे देना पड़ेगा। अब मान लीजिए जब एक साल के बाद रुपी पर डॉलर सिक्सटी रुपीज़ हो गया, अगर रुपी पर डॉलर सिक्सटी हो जाएगा तो मुझे फाइव हंड्रेड डॉलर चुकाने के लिए कितना देना पड़ेगा, कैलकुलेट कीजिए, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ देना पड़ेगा। वो अगर फाइव लाख का अगर हम देखें तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होता, तो ये थर्टी थाउजेंड रुपीज़ चलिए कोई बात नहीं, ये तो इंटरेस्ट का ही खर्चा है, है ना। तो डॉलर टर्म्स में सही इंटरेस्ट का खर्चा है, तो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ इंटरेस्ट का खर्चा ये तो कैपिटलाइज हो जाएगा Ind AS 23 के हिसाब से अगर एलिजिबल है तो। अब प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये कि जो टेन थाउजेंड डॉलर मेरा लाइबिलिटी है, टेन थाउजेंड डॉलर इसे मॉनेटरी आइटम Ind AS 21 हमने पढ़ा हुआ है। अगर मेरा लाइबिलिटी है टेन थाउजेंड डॉलर का, तो ये टेन थाउजेंड डॉलर मुझे चुकाने के लिए आज के डेट में अगर मैं चुकाने को जाऊं तो मुझे कितना रुपया निकालना पड़ेगा, रुपी पर डॉलर सिक्सटी चल रहा है, टेन थाउजेंड डॉलर खरीदना पड़ेगा तभी तो उसे चुकाऊंगा, है ना, लेंडर को। तो टेन थाउजेंड इंटू सिक्सटी कितना हो गया, सिक्स लाख रुपीज़। तो जो पहले फाइव लाख रुपीज़ का मेरा लाइबिलिटी था, अब वो लाइबिलिटी मेरा बन चुका है सिक्स लाख रुपीज़ का, यानी मेरा लाइबिलिटी इंक्रीज हो गया वन लाख रुपीज़ से। ये मेरा एक्सचेंज डिफरेंस है, क्योंकि एक्सचेंज रेट बदलने के चलते मेरा लाइबिलिटी बढ़ चुका है वन लाख रुपीज़ से। तो ये one lakh rupees exchange difference हम जनरली पीएल में दिखाते हैं Ind AS 21 के हिसाब से।
लेकिन स्टैंडर्ड यहाँ पर आपको अलाउ करेगा कि एक्सचेंज डिफरेंस जो आपका आया आप उसे भी कैपिटलाइज कर सकते हो, लेकिन टू सम एक्सटेंट कुछ लिमिटेशंस है, वो लिमिटेशंस को ध्यान में रखते हुए आप कैपिटलाइज कर सकते हो। तो वही चीज़ मुझे आपको यहाँ पर समझाना है, इसके लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, वो एग्जाम्पल अभी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट अप्रैल 2001 को इंडियन एंटिटी ने बोरो किया dollar thousand at the rate of four percent interest, one dollar one equal rupees forty, और इक्विवेलेंट अमाउंट कितना है, one dollar equivalent to one one dollar equivalent to rupees forty है, तो थाउजेंड डॉलर का कितना होगा rupee value, thousand dollar into forty, यानी फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ हमारे घर आएगा। यानी मैंने यूएस से समझ लीजिए थाउजेंड डॉलर बोरो करके घर लाया एंड एक्सचेंज वाले को दिया, एक्सचेंज वाले ने मुझे फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ दे दिया। वही अगर मैं चाहता, अगर मैं इंडिया से बोरो करता, फंक्शनल करेंसी में अगर मैं बोरो करता तो मुझे ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट लगता मेरा, इसलिए तो मैं बाहर से बोरो करके ला रहा हूँ ताकि मेरा इंटरेस्ट कम लगे। अब देखिए फर्स्ट ईयर एंड में क्या हुआ, फर्स्ट ईयर एंड में एक्सचेंज रेट हो गया one dollar equivalent to rupees fifty, यानी वन डॉलर फिफ्टी रुपीज़ हो गया फर्स्ट ईयर एंड में एक्सचेंज रेट। जहां पहले one dollar equal to rupees forty था, वो one dollar equivalent to rupees fifty हो गया। अब देखिए तो इंटरेस्ट एक्सपेंसेस हमारे क्या लगे, आप बताइए इंटरेस्ट का जो मैं खर्चा हर साल दूंगा, इंटरेस्ट पेमेंट करूंगा, वो मैं रुपी में करूंगा कि डॉलर में? मैंने तो यूएस से बोरो किया है तो उनको तो डॉलर में देना पड़ेगा, है ना। तो इंटरेस्ट का खर्चा कितना होगा, थाउजेंड डॉलर पे, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ पे नहीं, थाउजेंड डॉलर पे, थाउजेंड डॉलर पे मेरा इंटरेस्ट का खर्चा लगेगा, फोर परसेंट इंटरेस्ट लगेगा, है ना। तो यानी कितना, फोर्टी डॉलर मुझे पे करना पड़ेगा। अब फोर्टी डॉलर मैं उसे पे करूंगा, मेरे पास तो फोर्टी डॉलर है नहीं, मेरे पास तो क्या होगा, रुपया होगा। तो मैं रुपया दे के एक्सचेंज वाले से डॉलर लेके आऊंगा और वो डॉलर फिर हम यूएसए के जो भी हमारे बैंक है उसे हम दे देंगे। तो यानी एक डॉलर खरीदने का रेट क्या चल रहा है आज के दिन, फिफ्टी रुपीज़ चल रहा है। तो फिफ्टी रुपीज़ करके मेरा टू थाउजेंड रुपीज़ इंटरेस्ट का खर्चा बनता है। तो ये इंटरेस्ट का एक्सपेंडिचर तो हम कैपिटलाइज करेंगे, इसमें कोई आपत्ति नहीं है, ये तो कैपिटलाइज हो ही जाएगा। आपत्ति किसमें है कि आपका जो लाइबिलिटी था पहले, वो लाइबिलिटी भी चेंज हो जाएगा। कैसे? पहले हमारा लाइबिलिटी फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का था, क्योंकि हमने थाउजेंड डॉलर बोरो किया था, उसका इक्विवेलेंट रुपी फोर्टी थाउजेंड हो रहा था, बट अब एक्सचेंज रेट फिफ्टी हो चुका है। तो अब हमें अगर मान लीजिए आज के दिन मैं थाउजेंड डॉलर चुकाने को जाऊं तो मुझे थाउजेंड डॉलर चुकाने के लिए फिफ्टी रुपीज़ करके डॉलर खरीदना पड़ेगा, यानी एक डॉलर खरीदने के लिए फिफ्टी रुपीज़, तो थाउजेंड डॉलर खरीदने के लिए कितना होगा, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मेरा अब लाइबिलिटी बन गया है। तो यानी मेरा एक्सचेंज लॉस आया यहाँ पर, जहाँ मेरा लाइबिलिटी पहले फोर्टी थाउजेंड था, अब वो रीमेजर होके फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगा, टेन थाउजेंड का एक्सचेंज लॉस है। ये मैं आपको समझाऊंगा कैसे।
एक बैलेंस शीट से समझाता हूँ, फटे बनाया हुआ है बट एक बार आपको बैलेंस शीट से फटाफट से समझा देता हूँ। देखिए शुरुआत में मैंने <clears throat> थाउजेंड डॉलर लिया, फोर्टी करके फोर्टी तो, क्योंकि मैं रुपी मेरा फंक्शनल करेंसी है इसी में तो लिखूंगा मैं। मैंने फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ बैंक में मेरे पैसे आए, मेरा लाइबिलिटी भी कितना होगा, फोर्टी थाउजेंड इनिशियल मेरा लाइबिलिटी है, यहाँ तक समझ में आया, यानी forty thousand bank, forty thousand liability. अब फर्स्ट ईयर में क्या होगा, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस मेरा लाइबिलिटी को बढ़ाएगा। ये इंटरेस्ट एक्सपेंस हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, कैसे, फोर्टी डॉलर मुझे देना पड़ेगा, थाउजेंड डॉलर का फोर परसेंट, फोर्टी डॉलर मुझे देना पड़ेगा और एक डॉलर खरीदने का रेट है फिफ्टी रुपीज़ पर डॉलर, यानी टू थाउजेंड रुपीज़ का इंटरेस्ट एक्सपेंसेस होगा। तो क्या इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पीएल में जाता है? जी हाँ, लेकिन अगर आपके पास कैपिटलाइजेशन करने का एलिजिबिलिटी है, अगर आपको क्वालिफाइंग एसेट बना रहे हो तो आप उस क्वालिफाइंग एसेट पे, उस पार्टिकुलर क्वालिफाइंग एसेट का जो भी वैल्यू है, आप उसमें क्या करोगे, इंटरेस्ट को कैपिटलाइज कर दोगे। यानी यहां पर लाइबिलिटी इंटरेस्ट को बढ़ाएगा और इंटरेस्ट कैपिटलाइज हो जाएगा। चलिए यहां तक ठीक है। अब इंटरेस्ट का खर्चा तो हर साल पेमेंट करूंगा मैं, तो इंटरेस्ट पे कर दूंगा तो मेरा लाइबिलिटी भी कम हो जाएगा फिर से टू थाउजेंड, और बैंक से मेरा पेमेंट भी हो जाएगा टू थाउजेंड में बैंक से पेमेंट कर दूंगा, बात खत्म। डबल इफेक्ट सारा दिखा रहा हूं मैं आपको। अब आगे क्या होगा, अब आगे मैं लाइबिलिटी जो मेरा है मॉनेटरी आइटम है Ind as 21 के हिसाब से मैं इसे रीमेजर करूंगा। मैं कहूंगा मुझे थाउजेंड डॉलर चुकाना है यूएसए के बैंक को, और आज के डेट में रुपी पर डॉलर चल रहा है फिफ्टीन, यानी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का मेरा लाइबिलिटी है। बट यहाँ पर आप ये देखोगे तो ये तो फोर्टी थाउजेंड का है, तो मेरा एक्सचेंज लॉस आया, एक्सचेंज डिफरेंस आया कितने का, टेन थाउजेंड रुपीज़ का मेरा एक्सचेंज डिफरेंस आया। तो ये जो एक्सचेंज डिफरेंस आया इसे क्या मैं पीएल में दिखाऊं, लॉस पीएल में दिखाऊं, या फिर मैं इसे कैपिटलाइज करूं, इसी के बारे में हमें बात करना है। तो इसके बारे में हम बात करते हैं, हम क्या कर सकते हैं। तो स्टैंडर्ड हमें क्या कहते हैं, Ind as 21 तो कहता है एक्सचेंज लॉस या गेन जो भी है पीएल में जाएगा Ind as 21, पर Ind as 23 हमें कुछ अलाउ करते हैं। Ind as 23 हमें क्या अलाउ करता है, Ind as 23 सबसे पहले हमें ये कहता है कि अब ये चेक करो कि अगर, अगर मान लीजिए इंडिया में ये फंड्स बोरो होता तो इंडिया में क्या इंटरेस्ट लगता। तो अगर इक्विवेलेंट रुपीस कितना है, फोर्टी थाउजेंड, अगर फोर्टी थाउजेंड रुपीज इक्विवेलेंट अमाउंट ये तो हुआ थाउजेंड डॉलर का इक्विवेलेंट जब हमने बोरो किया था, इंडिया में बोरो करते तो ट्वेल्व परसेंट ब्याज लगता, कितना, फोर्टी एट हंड्रेड का इंटरेस्ट लगता हमारा। बट यहां पर हमारा इंटरेस्ट लगा ओनली टू थाउजेंड, है ना, तो हमने बचत तो किया है, टू थाउजेंड ही हमारा इंटरेस्ट लगा जो हमने रियल में बोरो किया है। तो देखा जाए तो इंडिया के कंपैरिजन में ट्वेंटी एट हंड्रेड हमने सेव किया है।
as compared to Indian India Indian bank loan, यानी फंक्शनल करेंसी लोन। तो ये जितना एक्सटेंट आपने सेव किया, टू द एक्सटेंट जितना आपने सेव किया है उतना आप क्या कर सकते हो, कैपिटलाइज कर सकते हो। तो मतलब ये जो टेन थाउजेंड है, out of rupees ten thousand exchange loss हम क्या कर सकते हैं, ट्वेंटी एट हंड्रेड जो आपने सेव किया है वो आप कैपिटलाइज कर सकते हो और रिमेनिंग सेवेंटी टू हंड्रेड आपको पीएल में दिखाना पड़ेगा। मतलब कुल मिला के सिंपल सी बात है, स्टैंडर्ड हमें ये कहता है कि आपको चेक करना पड़ेगा कि इंडिया में आपका इंटरेस्ट कितना लगता। तो यहां पर ही मैं लिख देता हूं फोर्टी थाउजेंड रुपीज मेरा इक्विवेलेंट लोन है और इंडिया का रेट मेरा ट्वेल्व परसेंट है, यानी फोर्टी एट हंड्रेड हुआ, यानी फोर्टी एट हंड्रेड मेरा मैक्सिमम कैपिटलाइज होगा, क्योंकि फोर्टी एट हंड्रेड मेरा इंडिया में इंटरेस्ट का खर्चा होता और इंटरेस्ट का खर्चा मैं ind as 23 के हिसाब से कैपिटलाइज कर देता। तो स्टैंडर्ड कहता है जो इंटरेस्ट का खर्चा आपका डॉलर का जो भी इक्विवेलेंट रुपी है उसमें कोई दिक्कत नहीं, ये फोर्टी एट हंड्रेड से ज्यादा भी होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंटरेस्ट का खर्चा ऑब्वियस सी बात है, मैं कहीं से भी बोरो करूँ, कुछ भी रेट में बोरो करूँ, इंटरेस्ट का खर्चा तो कैपिटलाइज हो गई। एक्सचेंज डिफरेंस की बात हो रही है, एक्सचेंज डिफरेंस जितना आप सेव कर सकते थे इंडिया बोरोइंग में उतना आप कैपिटलाइज कर सकते हो। तो फिर से मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूं, मैंने कहा कि फोर्टी एट हंड्रेड टोटल लगता, टू थाउजेंड ही मेरा इंटरेस्ट का खर्चा लगा इन डॉलर बोरोइंग, है ना। तो यहां पर ट्वेंटी एट हंड्रेड सेव हुआ और ये हम क्या कर सकते हैं, कैपिटलाइज कर सकते हैं मैक्सिमम, और रिमेनिंग सेवेंटी टू हंड्रेड क्या होगा, पीएल में जाएगा। तो मेरा बैलेंस शीट में, चलिए मैं इसे क्या करता हूं, इसे नीचे ले जाता हूं। मेरा जो बैलेंस शीट है इस बैलेंस शीट में मैं क्या करूंगा, देखिए ये एक्सचेंज लॉस तो टेन थाउजेंड मैंने यहाँ पर दिखा दिया है ना, लाइबिलिटी को बढ़ा दिया। अब इसका डबल इफेक्ट क्या होगा, इसका डबल इफेक्ट ये होगा कि हमारा क्वालिफाइंग एसेट पे एक्सचेंज जो लॉस है वो ट्वेंटी एट हंड्रेड हमारा क्वालिफाइंग एसेट बढ़ जाएगा, कैपिटलाइज हो जाएगा, बाकी रिमेनिंग सेवेंटी टू हंड्रेड हमारा पीएल में चार्ज हो जाएगा। और बैलेंस शीट आप देख सकते हो मैच करेगा हमारा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि मैंने सबका डबल इफेक्ट दिखाया है। देख लेते हैं, ये रहा forty thousand forty thousand double effect, फिर इंटरेस्ट Two thousand two thousand double effect है ना। फिर पेमेंट क्या हो रहा है, फिर पेमेंट है two thousand two thousand double effect है ना। उसके बाद आपका टेन थाउजेंड का जो एक्सचेंज लॉस है सेवेंटी टू हंड्रेड पी एल में चार्ज हो गया, बाकी ट्वेंटी एट हंड्रेड कैपिटलाइज हो गया, डबल इफेक्ट के साथ आपका बैलेंस शीट बन गया। तो यही चीज़ आपको मेनली सीखना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखिए एक्सचेंज डिफरेंस मेरा टेन थाउजेंड रुपीज़ का आया। तो क्वेश्चन ये राइज होता है कि क्या हम कैपिटलाइज कर सकते हैं पूरा, तो वही मैंने आपको सिखाया। हम ये देखेंगे कि इंडिया बोरिंग में हमारा कितना कैपिटलाइज होगा, फोर्टी एट हंड्रेड हमारा कैपिटलाइज होगा। तो यहाँ पर जबकि टू थाउजेंड आपने इंटरेस्ट एक्सपेंस ऑलरेडी कैपिटलाइज कर दिया है, है ना, तो रिमेनिंग ट्वेंटी एट हंड्रेड आप कैपिटलाइज करोगे, बाकी का सेवेंटी टू हंड्रेड आप पीएल में दिखाओगे, यानी ओवरऑल फोर्टी एट हंड्रेड हमारा क्या हो रहा है, कैपिटलाइज हो रहा है। तो यहाँ पर ये जो नोट्स है, ये नोट्स का लिंक आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम में भी डाला हुआ है एंड गूगल ड्राइव से सारा नोट्स आपको मिल जाएगा, आपको लिखने की जरूरत नहीं, आप ये नोट्स प्रिंट करा सकते हो यहाँ पर रिवीजन पर्पस के लिए। चलिए, तो ये हमने समझा और इसी से रिलेटेड बैलेंस शीट तो मैंने ऑलरेडी बना के दिखाया। ये साफ सुथरा बैलेंस शीट आपको यहाँ पर दिख रहा है और नीचे मैंने अंडरस्टैंडिंग के लिए आपका बैलेंस शीट बनाया। तो आई होप आपको ये समझ में आया अच्छे से। अब यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसका हम एक और ऑल्टरनेटिव लेंगे। मान लीजिए मान लीजिए ये सिनारियो है ही नहीं, फर्स्ट ईयर एंड का ये सिनारियो है ही नहीं। जैसे मैंने कहा कि फर्स्ट ईयर एंड में आपका एक्सचेंज रेट हो गया वन डॉलर इक्वल रुपीज फिफ्टी। मान लीजिए ये नहीं हुआ होता, कुछ और हुआ होता, मान लेते मान लेते फर्स्ट ईयर एंड में ऑल्टरनेटिव सिनारियो में फर्स्ट ईयर एंड को रुपी पर डॉलर फोर्टी वन होता तो क्या होता। सो, यहाँ पर आपको रिलेट करना होगा वापस से स्टार्टिंग में आपने जब बोरो किया था फोर परसेंट इंटरेस्ट पे तो फोर्टी रुपीज़ पर डॉलर था। अब फर्स्ट ईयर एंड में ऑल्टरनेटिव सिनारियो में अगर फोर्टी वन हो जाता है तो देखिए इंटरेस्ट कॉस्ट तो हमारा कैपिटलाइज हो गई। इंटरेस्ट कॉस्ट कितना बनेगा, थाउजेंड डॉलर पे फोर परसेंट करके फोर्टी वन रुपीज़ करके हम खरीद लेंगे, है ना। तो फोर्टी डॉलर हम खरीद सकते हैं फोर्टी वन रुपीज़ करके, यानी वन सिक्स फोर जीरो ये हमारा इंटरेस्ट का खर्चा हो गया और ये तो कैपिटलाइज हो गई, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब हमें देखना है एक्सचेंज डिफरेंस, एक्सचेंज डिफरेंस कितना आएगा। तो देखिए पहले थाउजेंड डॉलर का लाइबिलिटी था, अभी भी थाउजेंड डॉलर का लाइबिलिटी है, लेकिन पहले रुपी पर डॉलर फोर्टी था, अभी फोर्टी वन हो गया। तो मॉनेटरी आइटम में आपका जो एक्सचेंज डिफरेंस आएगा वो एक्सचेंज डिफरेंस कितना आएगा, एक रुपये का। पर डॉलर वन रुपीज़ बदल गया, उस टाइम तो टेन रुपीज़ बदला था, अभी वन रुपी करके बदला, तो थाउजेंड डॉलर पे वन रुपी करके चेंज हुआ, यानी एक्सचेंज डिफरेंस आया। ये आपका एक्सचेंज डिफरेंस है, कितने का, थाउजेंड का आया। तो हम इसे तो कैपिटलाइज करेंगे, इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं, इसमें तो कोई डाउट है नहीं, इसे तो ये तो इंटरेस्ट का खर्चा कितना भी हो कैपिटलाइज होगा। एक्सचेंज डिफरेंस जो है ये जनरली कैपिटलाइज होता ही नहीं है, क्योंकि ये इंटरेस्ट एंड अदर कॉस्ट नहीं है। पर एक्सचेंज डिफरेंस में हमें Ind as 23 अलाउ करता है टू द एक्सटेंट जितना आपका इंडिया में खर्चा होता उतना हद तक मैक्सिमम आप कैपिटलाइज कर सकते हो। तो इंडिया में हमारा खर्चा कितना होता है, पहले से हमने निकाल रखा है ना, 4800 हमारे इंडिया में खर्चा होता है, ये हमें पता ही है, क्योंकि अगर हम इक्विवेलेंट 40,000 रुपीज़ लेते हैं 12% में 4800 हमारा खर्चा होता है। तो देखिए इंटरेस्ट का खर्चा 1640 हम कैपिटलाइज करेंगे। अब 4800 हमारा मैक्सिमम अलाउड है, इसमें 1640 में इंटरेस्ट का खर्चा कैपिटलाइज करेंगे तो रिमेनिंग कितना बचता है 3160 हमारा कैपिटलाइज और हम कर सकते चाहे तो, बट इतना तो हमें करना ही नहीं, हमें तो कितना करना है 1000 ही कैपिटलाइज करना है, है ना, 1000 ही कैपिटलाइज करना है, तो पूरा का पूरा कैपिटलाइज हो जाएगा। पिछले वाले ऑल्टरनेटिव में क्या हुआ था, वहां पर हमारे इंटरेस्ट का खर्चा 2000 हुआ था, क्योंकि हर डॉलर को खरीदने में 50 रुपीज लग रहा था। इस बार हमारा इंटरेस्ट का खर्चा 2000 ही 1640 है, क्योंकि हर डॉलर को खरीदने में हमारा 41 रुपीज करके लगेगा। तो रिमेनिंग जो है वो क्या कर सकते हैं हम, क्या कर सकते हैं, रिमेनिंग कैपिटलाइज कर सकते हैं। तो क्या 1000 पूरा एलिजिबल है? जी हाँ, पूरा का पूरा 1000 आप कैपिटलाइज कर सकते हो। तो यहाँ पर अब बैलेंस शीट इसके लिए तो बनाने की जरूरत नहीं है, आपको समझ आ ही गया होगा, पूरा कैपिटलाइज कर सकते हो, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर फिर भी मैं फटाफट एक बैलेंस शीट बना देता हूँ आपका, बस फिगर्स लिख के बनाऊंगा, ठीक है ना। लाइबिलिटी 40,000 का था और बैंक में पैसे भी 40,000 आए थे, इतने का लाइबिलिटी था। इंटरेस्ट हमारा कितना आ रहा था, 1640 आ रहा था। थाउजेंड डॉलर पे 4% करके 41 रुपीज़, 1640 तो था। ये इंटरेस्ट का खर्चा कैपिटलाइज होगा यहाँ पर क्वालिफाइंग एसेट पे, ये हम कैपिटलाइज कर देंगे और पेमेंट कर देंगे तो कैश 1640 से कम हो जाएगा, लाइबिलिटी भी 1640 से कम हो जाएगा हमारा, और ये बचेगा कितना, ये 40,000 ही रहेगा हमारा, क्योंकि इंटरेस्ट का तो हम पेमेंट कर देंगे यहाँ पर। अब हमारा लाइबिलिटी रीमेजर होगा मॉनेटरी आइटम Ind as 21 के हिसाब से। तो थाउजेंड डॉलर है, आज अगर चुकाएंगे तो 41 रुपीज़ करके चुकाना पड़ेगा, यानी 41,000। तो एक्सचेंज लॉस आया 1000 का। तो ये पीएल में जाएगा कि कैपिटलाइज होगा, क्योंकि हम जबकि मैक्सिमम हम और एक्स्ट्रा कितना कर सकते हैं, मैंने दिखाया था 3160 कर सकते हैं, पर यहाँ पर तो है कितना 1000, तो ये 1000 पूरा का पूरा एक्सचेंज डिफरेंस जो है कैपिटलाइज हो जाएगा। तो यहाँ 1000 यहाँ बढ़ाया, 1000 यहाँ बढ़ाया, बस बात खत्म एंड बैलेंस शीट हमारा बन गया।
तो यहाँ पर ये वाला ऑल्टरनेटिव सिनेरियो एकदम सिंपल था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब इसे आप भूल जाइए, ये आपने सीख लिया, इसे आप भूल जाइए। हम फिर से इसी सिनेरियो का सेकेंड ईयर पे जाएंगे। जैसे जीरो ईयर पे जो डेटा था, जीरो ईयर पे रुपी पर डॉलर फोर्टी था, फर्स्ट ईयर एंड पे रुपी पर डॉलर फिफ्टी हो गया। तो जिसके चलते हमें पता चला, जो मैंने पहले एग्जांपल समझाया था, थाउजेंड रुपीज इंटरेस्ट का खर्चा था, कैपिटलाइज होगा, टेन थाउजेंड एक्सचेंज डिफरेंस था, जिसमें मैंने कहा फोर्टी एट हंड्रेड का मैक्सिमम कैपिटलाइजेशन होना है, टू थाउजेंड ऑलरेडी कैपिटलाइज हो चुका है इंटरेस्ट का, टू थाउजेंड एट हंड्रेड हम और कैपिटलाइज कर सकते हैं, ये रहा, और सेवेंटी टू हंड्रेड कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा, ये हमें पता है। तो ये वाला सिनेरियो कब कंटिन्यू करेंगे, फर्स्ट ईयर एंड को कंटिन्यू करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर ये ग्राफ भी बनाया। अब second year end, first year के बाद क्या हो गया, सेकेंड ईयर आ गया। चलिए तो सेकेंड ईयर एंड में हम देखते हैं क्या हो रहा है। वन डॉलर इक्वल रुपीज फोर्टी एट हो गया सेकेंड ईयर के एंड में। जीरो ईयर में फोर्टी था, फर्स्ट ईयर में फिफ्टी हो गया, सेकेंड ईयर में फोर्टी एट हो गया, है ना। सेकेंड ईयर में कितना हो गया, फोर्टी एट हो गया। तो इंटरेस्ट का खर्चा कितना होगा, थाउजेंड डॉलर पे फोर परसेंट करके forty eight rupees, forty dollar interest का पेमेंट करना है, फोर्टी डॉलर इंटरेस्ट का पेमेंट करना है और फोर्टी एट रुपीज करके कितना होगा, वन नाइन टू जीरो। ये तो कैपिटलाइज होगा, इसमें कोई आपत्ति नहीं है, ये कैपिटलाइज होगा। अब इसके अलावा एक्सचेंज डिफरेंस भी होगा, तो इस बार हमारा लाइबिलिटी घटेगा। क्यों? क्योंकि हमारा लाइबिलिटी जो है ना वो रीमेजर हुआ हुआ है थाउजेंड डॉलर पे फिफ्टी रुपीज़ करके, है ना। ये देखिए थाउजेंड डॉलर पे फिफ्टी रुपीज़ करके हमारा मेजर हुआ हुआ है, इतने का लाइबिलिटी हमारा दिख रहा है फर्स्ट ईयर एंड का। अब सेकेंड ईयर एंड में क्या होगा, इसी को अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा छोटा करके हटा देता हूँ, देखिए इतने का हमारा लाइबिलिटी दिखा हुआ है। अब इंटरेस्ट जो है वो तो इंटरेस्ट लाइबिलिटी को बढ़ाएगा और फिर माइनस भी हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगा। अब हम लाइबिलिटी को फिर से रीमेजर करेंगे सेकेंड ईयर पे, करेंगे थाउजेंड डॉलर इंटू फोर्टी एट हो गया। अभी कितना हो रहा है, फोर्टी एट थाउजेंड, यानी टू थाउजेंड का तो गेन आया,
तो मैं सब किसमें डालूँ अभी?
इस बार लॉस नहीं आया, टू थाउजेंड आपका लाइबिलिटी कम हुआ है, टू थाउजेंड का गेन आया, तो गेन को पीएल में दिखाए कि कैपिटलाइज कर। अब खर्चा थोड़ा ना जो कैपिटलाइज करोगे, गेन है तो गेन को तो पीएल में दिखाना चाहिए। बट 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 यहाँ पर आप देखिए, पहले आपने इतना कैपिटलाइज किया हुआ है ना, तो कैपिटलाइजेशन रिवर्सल हो जाएगा। मतलब पहले आपने जो कैपिटलाइज किया था अब वो रिवर्स हो जाएगा। और रिवर्स कितना होगा, जितना आपने पहले कैपिटलाइज किया उतना ही अब रिवर्स करोगे। जैसे देखिए पहले हमने ट्वेंटी एट हंड्रेड कैपिटलाइज किया तो उतना हद तक हम रिवर्स करेंगे। अब मान लीजिए एक्सचेंज गेन आपका यहाँ पर आता फोर थाउजेंड, तो क्या फोर थाउजेंड रिवर्स होता है? जी नहीं, पहले पहले वाला समझा देता हूँ। तो यहाँ पर टू थाउजेंड आपका एक्सचेंज गेन है, तो ये आपका एक्सचेंज गेन क्या होगा, यहाँ पर ही हम रिवर्स करेंगे क्योंकि ट्वेंटी एट हंड्रेड पहले कैपिटलाइज किया हुआ है, है ना।
कौन बोलता
तो इस बार एक्सचेंज गेन आपका रिवर्स हो जाएगा टू थाउजेंड का।
हाँ।
तो यहाँ पर डबल इफेक्ट दे दिया, लायबिलिटी टू थाउजेंड से कम हो जाएगा, रिवर्स टू थाउजेंड हो जाएगा। लेकिन वही समझिए यहाँ पर अगर ये फोर थाउजेंड होता, लायबिलिटी फोर थाउजेंड से कम होता, तो हम क्या करते, तो क्या यहाँ पर हम फोर थाउजेंड रिवर्स करते?
इसलिए मैंने वहाँ पे ध्यान डाल दिया हाँ।
जी नहीं, हम तब करते ट्वेंटी एट हंड्रेड रिवर्स करते हम, क्योंकि उतना ही कैपिटलाइज क्या हुआ है, तो बाकी का क्या, बाकी का गेन पीएल में जाएगा, ट्वेल्व हंड्रेड जो रिमेनिंग है वो चला जाएगा कहाँ पर, पीएल में। तो उम्मीद है ये वाला पार्ट भी आपको अच्छे से समझ आ गया। तो यहाँ पर आप देखिए एक्सचेंज गेन हमारा टू थाउजेंड आया है। तो यहाँ पर जो आपको पिंक वाले दिख रहे हैं ये पहले के कैरी फॉरवर्ड है, पहले का लाइबिलिटी फिफ्टी थाउजेंड याद होगा आपको, है ना। और क्वालिफाइंग एसेट में इंटरेस्ट इतना कैपिटलाइज किया, एक्सचेंज लॉस इतना कैपिटलाइज किया। अब इंटरेस्ट का खर्चा तो कैपिटलाइज होगा ही और इंटरेस्ट लाइबिलिटी को बढ़ाएगा। जब पेमेंट कर देंगे तो कैश कम हो जाएगा, लाइबिलिटी कम हो जाएगा। मैंने कैश इधर फिर से बैलेंस शीट में नहीं दिखाया। अब एक्सचेंज गेन टू थाउजेंड, तो ये क्या होगा, एडजस्ट कर दिया हमने, देखिए पूरा टू थाउजेंड हमने एडजस्ट कर दिया, रिवर्स हो गया हमारा ये। तो यहाँ पर लेस देन ट्वेंटी एट हंड्रेड तक हम एडजस्ट कर सकते हैं, तो ये कर दिया, बस बात खत्म, और लाइबिलिटी रीमेजर हो चुका है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका मैक्सिमम ट्वेंटी एट हंड्रेड रिवर्स हो सकता है, पर हम तो टू थाउजेंड ही रिवर्स कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सोचिए ना, सेकेंड ईयर को अगर डेटा कुछ अलग होता, फोर्टी फोर होता, तो क्या करते हैं, जानबूझ के हम एक्सचेंज गेन ज़्यादा दिखा रहे, ये भी मैंने सिखाई दिया आपको। तो यहाँ पर आप देखिए इंटरेस्ट कॉस्ट मेरा बनता कितना, थाउजेंड डॉलर पे फोर परसेंट करके फोर्टी फोर अगर होता मेरा, तो इंटरेस्ट का खर्चा तो इतना कैपिटलाइज हो ही जाएगा, इसमें कोई आपत्ति नहीं है। अब मैं वापस से सेकेंड ईयर का ही बात करूं, यानी फर्स्ट ईयर में आपका फिफ्टी था, ऑल्टरनेटिव सिनेरियो ले रहे, फर्स्ट ईयर में फिफ्टी था, सेकेंड ईयर में फोर्टी एट की जगह मान लो, फोर्टी एट की जगह मान लो, जैसे फोर्टी एट लिया था ना यहाँ पर, फोर्टी एट की जगह मान लो फोर्टी फोर होगा, तो एक्सचेंज गेन ज़्यादा आएगा हमारा, कितना आएगा, थाउजेंड डॉलर पे जो फिफ्टी रुपीज़ करके मेजरमेंट किया हुआ था, अब फोर्टी फोर करके मेजरमेंट करेंगे, यानी सिक्स थाउजेंड का फायदा हुआ, फिफ्टी थाउजेंड से फोर्टी फोर थाउजेंड हो गया। तो ये जो सिक्स थाउजेंड का आपका फ़ायदा हुआ है, क्या ये पूरा रिवर्स हो, क्या ये पूरा रिवर्स करेंगे? जी नहीं, हम आपका ट्वेंटी एट हंड्रेड ही हमने पहले कैपिटलाइज किया था, एक्सचेंज लॉस हमने ट्वेंटी एट हंड्रेड ही कैपिटलाइज किया। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए ऐसा होता कि फोर्टी फोर होने पर यहाँ पर फोर्टी फोर थाउजेंड होता और ये आपका एक्सचेंज गेन सिक्स थाउजेंड का आता आपका टू थाउजेंड की जगह पे, और क्या तब हम सिक्स थाउजेंड यहाँ पर एडजस्ट करते हैं? जी नहीं, हम ट्वेंटी एट हंड्रेड हम एडजस्ट करते हैं, क्योंकि मैक्सिमम इतना ही एडजस्ट होगा रिवर्सल, और बाकी का बच्चा थर्टी टू हंड्रेड पीएल में चला जाता। आई होप आपको समझ में आया, पर मैं ये मिटा देता हूँ जो लिखा हुआ है।
है ना। तो उम्मीद है आपको ये समझ आया यहाँ पर भी। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर इसका बैलेंस शीट बनाया हुआ नहीं था क्या? अच्छा बनाया हुआ है सर नीचे, नहीं बनाया हुआ नहीं है। देखिए यहाँ पर बैलेंस शीट का मैंने एक इफेक्ट दिखा दिया। एक्सचेंज गेन आपका ट्वेंटी एट हंड्रेड तक एडजस्ट होगा जो मैंने आपको बताया था। लाइबिलिटी तो सिक्स थाउजेंड से कम हो गई, बाकी पीएल में चला जाएगा। तो मैंने इसका सिर्फ इफेक्ट बता दिया जो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया था।
हाँ सर,
चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, ये अगर फोर्टी फोर थाउजेंड होगा, गेन सिक्स थाउजेंड का आएगा, एक्सचेंज गेन आपका एडजस्ट होगा ट्वेंटी एट हंड्रेड से और थर्टी टू हंड्रेड आपका पीएल में जाएगा। तो वही थर्टी टू हंड्रेड पीएल में सिक्स थाउजेंड आपका लाइबिलिटी रिड्यूस होगा और twenty eight hundred exchange gain adjust होगा। ये तीन फिगर लिखा हुआ है यहाँ पर, यही तीन फिगर लिखा हुआ है। तो अब इससे हम क्यूमुलेट करें तो हमने क्या सीखा, हमें ये समझना है। ओवरऑल मैं आपको ये समझा देता हूँ। हमने ओवरऑल ये सीखा है कि आप एक्सचेंज डिफरेंस कैपिटलाइज कर सकते हो, बट उतना ही जितना आपका मान लीजिए इंडिया में एक्स्ट्रा खर्चा लगता है उतना हद तक। अब कैपिटलाइज करोगे तो बाद में रिवर्सल भी होगा। कितना रिवर्सल होगा? जितना कैपिटलाइज किया उतना ही रिवर्सल होगा, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। अगर उससे ज़्यादा एक्सचेंज गेन आया तो वो पीएल में जाएगा। बस इतना ही आपको सुनना है और कुछ नहीं। तो ये वाला क्लियर हो गया आपको। अब यहाँ पर एक बस एक और एग्जाम्पल है, ये एक और ऑल्टरनेटिव सेकेंड ईयर का ऑल्टरनेटिव है, ये हम डिस्कस करेंगे, जहाँ पर मान लीजिए अगर part of the loan repay हो जाता है तो हम क्या करेंगे, ये हमें सीखना है। तो यहाँ पर आप देखिए, मान लीजिए फर्स्ट ईयर एंड को part of the loan repay कर दिया गया। जैसे मान लीजिए सिक्स हंड्रेड डॉलर हमने क्या किया, thirty first March two thousand two, that is first year end को हमने पे कर दिया। अब जो मेरा बैलेंस शीट है ना एग्जिस्टिंग वाला, मैं वही लूँगा, बाकी तो मैंने ऑल्टरनेटिव सिनेरियो समझा है। तो ये आपका फर्स्ट ईयर एंड का बैलेंस शीट है, है ना। तो फर्स्ट ईयर एंड के बैलेंस शीट में आप देख सकते हो लाइबिलिटी हमारा फिफ्टी थाउजेंड का है, क्योंकि रुपये पर डॉलर फिफ्टी था। फर्स्ट ईयर एंड की बात कर रहा, सेकंड ईयर एंड का मैंने अलग अलग सिनेरियो लिया, ये एक ऑल्टरनेट सिनेरियो एक और ले रहे हैं। तो फर्स्ट ईयर एंड में लाइबिलिटी इतना है, क्वालिफाइंग एसेट में इतना कैपिटलाइज हुआ हुआ है, है ना, ये सारा चीज़ है। तो यहाँ पर अब देखिए मैंने बैलेंस शीट भी यहाँ पर नीचे वैसा ही बनाया। ये जो पिंक कलर दिख रहा है ना, ये पुराने कैरी फॉरवर्ड है। तो देखिए लाइबिलिटी फिफ्टी थाउजेंड का दिख रहा है आपको, एंड इंटरेस्ट कॉस्ट और एक्सचेंज डिफरेंस कैपिटलाइज हुआ हुआ इतना दिख रहा है। बस ये सारा देखिए आप, ये ब्लैक वाला एक बार मत देखिए आप। अब हमने क्या किया, उसी फर्स्ट ईयर एंड में हमने सिक्स हंड्रेड का पेमेंट कर दिया। तो फर्स्ट ईयर एंड में जब सिक्स हंड्रेड डॉलर पेमेंट करूंगा तो रुपया लगेगा, कितना लगेगा? रुपी पर डॉलर तो फर्स्ट ईयर एंड में कितना था, कितना था, फिफ्टी रुपीज़ करके था ना, तो मैंने पेमेंट कर दिया, और लाइबिलिटी भी फिफ्टी रुपीज़ करके मेजरमेंट था, तो सिक्स हंड्रेड डॉलर जो है फिफ्टी रुपीज़ करके पेमेंट कर दिया, थर्टी थाउजेंड का पेमेंट हो गया।
ये देखिए थर्टी थाउजेंड बैंक से गया, थर्टी थाउजेंड का पेमेंट हो गया हमारा। अब बचा कितना हमारा, फोर हंड्रेड डॉलर हमारा बचा। फोर हंड्रेड डॉलर पे फिफ्टी रुपीज़ करके ट्वेंटी थाउजेंड हमारा लाइबिलिटी दिखेगा। तो ये अब हमारा लाइबिलिटी है फर्स्ट ईयर एंड का,
में जाना पड़ेगा सर।
Liability at first year end. अब पिक्चर यहाँ से शुरू होती है। अब हमारा लाइबिलिटी सिर्फ फोर हंड्रेड डॉलर का ही है। तो देखिए फर्स्ट ईयर एंड में जब हमने चुका दिए पैसे प्रोपोर्शनेटली, तो सेकेंड ईयर एंड में अब हमें इंटरेस्ट भी रिमेनिंग लाइबिलिटी पे देना पड़ेगा। तो अब कहानी शुरू होगी सेकेंड ईयर एंड की। तो आप बताइए मुझे सेकेंड ईयर एंड पे मेरा इंटरेस्ट कितना होगा?
कहाँ पे करना पड़ेगा?
जो फोर हंड्रेड डॉलर रिमेनिंग है उसी पे लगेगा फोर परसेंट इंटरेस्ट। और अभी का रेट क्या चल रहा है, सेकेंड ईयर एंड का रेट मैंने लिख दिया है यहाँ पर, अभी का रेट चल रहा है फोर्टी फोर। तो मेरा इंटरेस्ट कॉस्ट होगा, आने तो एक बार, one sixty, four hundred dollar पे फोर परसेंट कितना होता है, सिक्सटीन डॉलर होता है ओनली।
सर कॉल आ रहा है।
तो सिक्सटीन डॉलर पे फोर्टी फोर रुपीज़ करके, है ना। तो एक डॉलर खरीदने का फोर्टी फोर रुपीज़ लगेगा, आज का रेट है। तो सिक्सटीन डॉलर का कितना होगा, तो फोर्टी फोर इंटू सिक्सटीन कितना होता है, क्या हो रहा है, चलो ठीक है, forty four into ten, four forty होते हैं और फाइव टू ट्वेंटी होते हैं, और इधर फोर्टी फोर हो जाएगा, six hundred sixty seven zero four आएगा। चलिए सेवन जीरो फोर का हमारा क्या हो गया, इंटरेस्ट हो गया। तो सेवन जीरो फोर का हमारा इंटरेस्ट क्या करेगा, लाइबिलिटी को बढ़ाएगा, और ये हम कैपिटलाइज कर देंगे। ये देखिए हम कैपिटलाइज कर देंगे, ये इंटरेस्ट का खर्चा तो कैपिटलाइज होगा अगर क्वालिफाइंग एसेट है तो। तो ये हमारा कैपिटलाइज हो गया इंटरेस्ट का खर्चा। अब जब पेमेंट कर देंगे तो बैंक से कम हो जाएगा और यहाँ अब लाइबिलिटी भी कम हो जाएगा हमारा। तो आगे हमारा लाइबिलिटी ट्वेंटी थाउजेंड का ही बचेगा क्योंकि इंटरेस्ट चढ़ेगा पेमेंट हो जाएगा, लाइबिलिटी ट्वेंटी थाउजेंड का। अब हम लाइबिलिटी को रीमेजर करेंगे कैसे, फोर हंड्रेड डॉलर हमारा अभी भी लाइबिलिटी है, इंटरेस्ट का ही पेमेंट किया है, है ना, और फर्स्ट ईयर एंड में सिक्स हंड्रेड डॉलर पेमेंट किया था, फोर हंड्रेड डॉलर का हमारा लाइबिलिटी है, फोर्टी फोर करके आज का रेट चल रहा है, तो सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड अब हमारा लाइबिलिटी है। तो हमारा एक्सचेंज गेन कितने का आया, ट्वेंटी फोर हंड्रेड का एक्सचेंज गेन आया हमारा। तो ये ट्वेंटी फोर हंड्रेड का एक्सचेंज गेन जो आया हमारा,
कहाँ पर ना सर?
वेदर पीएल में दिखाएंगे या फिर कैपिटलाइज करेंगे, ये सवाल उठता है। तो आपका कहना रहेगा सर यहाँ पर ऑलरेडी हमने 2800 पहले कैपिटलाइज किया हुआ है, तो क्यों ना हम ये पूरा का पूरा 2400 को कैपिटलाइज कर रिवर्सल कर दें। कैपिटलाइज गलत लिखा, रिवर्सल होगा, गेन है ना। आपका कहना रहेगा एक्सचेंज गेन हुआ है, पहले आप ही ने तो सिखाया था कि 2800 कैपिटलाइज ऑलरेडी पहले से किया हुआ है, तो 2800 पूरा का पूरा 2800 तक हम रिवर्सल कर सकते हैं। तो आप बोलोगे 2400 पूरा रिवर्स कर दो, पर आप ऐसा नहीं कर सकते। पता है क्यों? क्योंकि ये 2800 जो एक्सचेंज डिफरेंस आया था ये थाउजेंड डॉलर पे आया था, और अभी जो हमारा एक्सचेंज गेन आया है ये आया है फोर हंड्रेड डॉलर पे, ये फ़र्क है। और उससे पहले जो आया था हमारा ये एक्सचेंज डिफरेंस जो भी आया था हमने लिखा था ये थाउजेंड डॉलर पे लिखा था हमने, क्योंकि तब हमारा पैसा पेमेंट नहीं हुआ हुआ था, ये थाउजेंड डॉलर पे। तो कैसे हम कर सकते हैं, ये तो गलत हो जाएगा। तो हमें देखना पड़ेगा कि फोर हंड्रेड डॉलर का इक्विवेलेंट एक्सचेंज डिफरेंस कितना कैपिटलाइज हुआ हुआ है। तो ये ट्वेंटी एट हंड्रेड को बंटवारा किया जाएगा, सिंपल सी बात है। ये ट्वेंटी एट हंड्रेड जो हमारा है ये थाउजेंड डॉलर का कैपिटलाइज किया हुआ है, तो हमें देखना पड़ेगा सिक्स हंड्रेड डॉलर का कितना है, फोर हंड्रेड डॉलर का कितना प्रोपोर्शन बनता है यहाँ पर। तो ट्वेंटी एट हंड्रेड आपका क्या होगा, यहाँ पर twenty eight hundred into six hundred by thousand कर देंगे प्रोपोर्शनेट, यहाँ पर भी twenty eight hundred into four hundred by thousand कर देंगे प्रोपोर्शनेट। तो ये कितना आएगा, ये आएगा one six four zero I think, रुक जाइए, हाँ ट्वेंटी एट हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट ना गलत है, फोर्टीन ट्वेंटी एट हंड्रेड आपका फोर्टीन हंड्रेड आधा आ जाएगा वन सिक्स एट जीरो, और ये आ जाएगा वन वन टू जीरो, ठीक है, हो गया। तो सिक्स हंड्रेड डॉलर से रिलेटेड वन सिक्स एट जीरो है और फोर हंड्रेड डॉलर से रिलेटेड वन वन टू जीरो है। तो आप मुझे बताइए आपका एक्सचेंज गेन ये फोर हंड्रेड डॉलर से रिलेटेड है, है ना। तो हम यहाँ पर ये ट्वेंटी एट हंड्रेड का रिवर्सल नहीं, हम मैक्सिमम रिवर्सल वन वन टू जीरो कर सकते हैं, क्योंकि फोर हंड्रेड डॉलर से रिलेटेड आपका एक्सचेंज गेन कितना है, वन वन टू जीरो है। आप यहाँ पर ये समझिए, फिर से फिर से आप यहाँ पर समझिए, ये जो ट्वेंटी एट हंड्रेड है ये आपका one six eight zero six hundred dollar से रिलेटेड है और वन वन टू जीरो आपका फोर हंड्रेड डॉलर से रिलेटेड है। तो हम अभी फोर हंड्रेड डॉलर का ही एक्सचेंज गेन हमारा इतना आया है, तो फोर हंड्रेड डॉलर का एक्सचेंज गेन हमारा इतना आया, तो रिमेनिंग हमारा कितना जाएगा, ये रहा 1120, इतना ही आपका मैक्सिमम कैपिटलाइज रिवर्सल हो सकता है। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि 2400 जो आपका एक्सचेंज गेन आया है ना, आप इस पे से 1120 ही मैक्सिमम रिवर्स कर सकते हो, बाकी पीएल में जाएगा। तो देखिए 1120 हम रिवर्स करेंगे और बाकी जाएगा कहाँ पर, पीएल में जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसका रिलेटेड सारा लिखा हुआ आपको नोट्स में मिल जाएगा। ये देखिए एक्सप्लेनेशन पूरा दिया हुआ है। एक्सचेंज गेन 2800 जो था है ना, $600 रिपे कर दिया, तो यहाँ पर 1680 $600 से रिलेटेड था, 1120 $400 से रिलेटेड था। और ये जो $600 से रिलेटेड ये ऑलरेडी पेमेंट कर दिया लास्ट ईयर, तो अब इसका कोई फर्दर एडजस्टमेंट नहीं होना है, है ना। आउट ऑफ, आउट ऑफ 2800 जो कैपिटलाइज हुआ है उसका 1680 का किस्सा खत्म, क्योंकि उसका पेमेंट ही हो गया है। तो अब इसमें ये कोई रिवर्सल नहीं होगा। रिवर्सल होगा कितना, 1120 ही रिवर्सल होगा। अब ये 1120 हम रिवर्सल कर सकते हैं। हमारा गेन कितना आया, गेन हमारे इस साल कितना आया, 2400 आया। तो ये जो 2400 का गेन आया इसमें से 1120 क्या होगा, एडजस्ट हो जाएगा और रिमेनिंग 1280 पीएल में क्रेडिट हो जाएगा आपका, है ना। तो यहाँ पर छोटा सा एक बैलेंस शीट, यहाँ पर छोटा सा एक बैलेंस शीट मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर आपका एक्सचेंज गेन एडजस्ट होगा 1120 ब्रैकेट में एडजस्ट हो गया, और 2400 हमारा एक्सचेंज गेन लाइबिलिटी को रिड्यूस कर रहा था और 1680 पीएल में क्रेडिट कर दो, ये हमारा है। तो ऑलरेडी मैंने जो मेन हमारा सीट है वो तो मैंने डाल ही दिया है, गूगल ड्राइव में मिल ही जाएगा, टेलीग्राम में मिल जाएगा। ये इतना जो रफ वगैरह कुछ कुछ मैंने किया हुआ है यहाँ पर, ये भी मैं डाल दूंगा टेलीग्राम में, सिर्फ मैं डालूंगा, किसी को रेफर करना वो टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो ज्वाइन करके रेफर कर सकते हैं। तो यहाँ तक आई होप आपको समझ में आया। हमने पूरा, अ, फॉरेन, अ, फॉरेक्स से रिलेटेड हमने कुछ ज़्यादा ही सीख लिया जितना हमें सिखाया गया। अब इससे रिलेटेड सिंपल सा क्वेश्चन एक शायद है भी, तो वो आराम से संभालोगे। एक्सचेंज डिफरेंस का आपका कंसेप्ट पूरा क्लियर हो चुका है यहाँ पर। अब हम आगे बढ़ेंगे, अब फटाफट हमारा रिवाइज होगा। थोड़ा सा थ्योरी जो डिस्कस करेंगे, जहाँ पर बोरिंग कॉस्ट है एलिजिबल फॉर कैपिटलाइजेशन में हम दो डिस्कशन करेंगे, स्पेसिफिक बोरिंग, जनरल बोरिंग, उससे रिलेटेड इलस्ट्रेशन क्या रेफर करना ये भी मैंने आपको बता दिया, यहाँ पर लिख लिया। तो यहाँ पर हम इसका डिस्कशन करेंगे भी दो टाइप का, स्पेसिफिक बोरिंग में क्या होना है, जनरल बोरिंग में क्या होना है, ये हम डिस्कशन करेंगे। सो बेसिकली यहाँ पर बोरिंग कॉस्ट के अंदर, अ, दो टाइप के बोरिंग जैसे मैंने आपको बताया, एक स्पेसिफिक बोरिंग है, एक जनरल बोरिंग है। दोनों का डिफरेंस सिंपल सा डिफरेंस है। मान लीजिए मैं किसी स्पेसिफिक एसेट के लिए फंड्स बोरो कर रहा हूँ, वो स्पेसिफिक बोरिंग हुआ। मान लीजिए मैंने जनरल बोरिंग किया हुआ है, कोई स्पेसिफिक एसेट के लिए नहीं किया हुआ है, वो जनरल हो जाएगा। मैं आपको सिंपल सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मुझे एक फैक्ट्री बिल्डिंग डेवलप करना है, कंस्ट्रक्ट करना है फैक्ट्री बिल्डिंग। तो मैंने बैंक से कहा कि मुझे फैक्ट्री बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने के लिए पैसे चाहिए, स्पेसिफिक बोरिंग हो गया वो, है ना। और मान लीजिए ऐसा हुआ मेरा डिबेंचर्स इशू करके फंड्स बोरो किया हुआ है, बैंक से भी मैंने ऐसे ही लोन लिया हुआ है, कोई स्पेसिफिक बोरिंग बोल के लोन नहीं लिया हुआ है, और मैं इधर फैक्ट्री बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ, पर मेरा कोई स्पेसिफिकली फैक्ट्री के लिए मैंने लोन नहीं लिया, मैंने ये कह के नहीं लिया कि मैं फैक्ट्री बनाऊंगा, इस पर्पस के लिए लोन नहीं लिया। लोन लेते तो किसी पर्पस के लिए लेते ना, हमें बताना पड़ता है कि हम किस पर्पस के लिए लोन ले रहे हैं, तो वहाँ पर हम फिर भी उस जनरल बोरोइंग का यूज़ कर सकते हैं और करेंगे, तो वहाँ पर भी कैपिटलाइजेशन अलाउ है। मतलब अगर कंपनी का ऑलरेडी बोरोइंग है in the form of debentures, loans, जो भी हो, बोरोइंग ऑलरेडी है और वो स्पेसिफिक बोरोइंग नहीं है, और आगे अगर कंपनी कंस्ट्रक्शन वगैरह कुछ करती है तो भी उसे अलाउ किया जाता है कैपिटलाइज करने को, और वो जनरल बोरोइंग के कैटेगरी में फॉल करता है। हम वन बाय वन क्या करेंगे, स्पेसिफिक बोरिंग भी सीखेंगे, जनरल बोरिंग भी सीखेंगे विद एग्जाम्पल्स। चलिए पहले मैं स्पेसिफिक बोरिंग आपको समझाता हूँ। जब किसी क्वालिफाइंग एसेट्स को बनाने के लिए स्पेसिफिकली आपने बोरो किया है फंड, है ना, अपने पैसे लगाओगे कभी बोरिंग को कैपिटलाइज होगा ही नहीं। तो नोशनल मतलब खुद के पैसे लगाना और कहना कि नोशनल बोरिंग हमारा अपना इंटरेस्ट कॉस्ट बनता है, तो वो तो कभी ऐसे भी आने वाला है नहीं, है ना। अब मान लीजिए मैंने किसी स्पेसिफिक क्वालिफाइंग एसेट को बनाने के लिए अगर फंड्स बोरो किया है तो वो स्पेसिफिक बोरिंग हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको समझाने के लिए मुझे क्या करना है, मुझे एक एग्जाम्पल आपके साथ डिस्कस करना है। देखिए मैंने क्या किया, मैंने टेन लाख रुपीस बोरो किया स्पेसिफिकली फैक्ट्री बिल्डिंग बनाने के लिए। For the construction of factory building मैंने बैंक से कहा आप मुझे टेन लाख रुपीस दीजिए, मैं फैक्ट्री बिल्डिंग बनाऊंगा। तो ये स्पेसिफिक बोरिंग हुआ, जी हाँ, है ना, ये स्पेसिफिक बोरिंग हुआ। अब कंस्ट्रक्शन जो है हमने स्टार्ट कर दिया फर्स्ट अप्रैल 2022 को। अब देखिए, अब मैंने जो फंड्स बोरो किया टेन लाख रुपीस, क्या जरूरी है कि मैं पहले दिन ही सारा खर्चा कर दूंगा? ऐसा थोड़े ना होगा। बिल्डिंग बनेगा धीरे धीरे, उसकी पाइलिंग होगी, ईंट लगेंगे, सब कुछ होंगे, धीरे धीरे कंस्ट्रक्ट होगा, टाइम लगेगा उसे कंस्ट्रक्ट होने में। और ये फैक्ट्री बिल्डिंग मान लीजिए क्वालिफाइंग एसेट, हम मानते हैं ये सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लेगा to get ready for its intended use. तो क्वालिफाइंग एसेट में तो मुझे पता चला कि फंड्स जो मेरा है फर्स्ट अप्रैल 2001 को फोर लाख रुपीस मेरा यूटिलाइज होगा और फर्स्ट सितंबर को रिमेनिंग सिक्स लाख रुपीस मेरा यूटिलाइज होगा, है ना। तो कुल मिला के टेन लाख रुपीस मेरा यूटिलाइज होगा, बट फर्स्ट अप्रैल को ही पूरा यूटिलाइज नहीं हो जाएगा। तो अगर मैं ईयर एंड में जाऊंगा तो ईयर एंड में आप बताइए क्या पूरा टेन लाख पे मैं जितना मेरा बोरिंग कॉस्ट लगता है पूरा का पूरा मैं कैपिटलाइज कर दूं, हाँ या ना? क्योंकि मैंने पैसे तो खर्चे कुछ अप्रैल में किए, कुछ सितंबर में पैसे खर्चे किए, सारा पैसा तो मैंने ड्यूरिंग द ईयर पूरा यूज़ किया ही नहीं है, है ना। तो बताइए क्या पूरा का पूरा बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज कर दें हम? आप बताइए, सोच लीजिए एक बार। देखिए फोर लाख रुपीस मैंने अप्रैल में यूज़ किया है, तो देखा जाए तो फोर लाख रुपीस अप्रैल से लेके एंड तक पूरा यूज़ हुआ है, बट ये सिक्स लाख रुपीस तो मैंने फर्स्ट सितंबर को यूज़ किया है, यानी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये तो सेवन मंथ्स ही पैसे यूज़ हुए कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग में। तो आप बताइए मैंने टेन लाख रुपीस जो फंड्स बोरो किया है नाइन परसेंट इंटरेस्ट दे के, तो क्या ये पूरा का पूरा टेन लाख का नाइन परसेंट कितना होता है सालाना, पूरा साल भर का टेन लाख का नाइन परसेंट पूरा साल भर का कितना होता है, नाइन्टी थाउजेंड। क्या पूरा का पूरा नाइन्टी थाउजेंड मैं कैपिटलाइज कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ? लॉजिकली आपको क्या लगता है, कर सकते कि नहीं कर सकते? मैं कहता हूँ कर सकते हो। क्यों? क्योंकि स्पेसिफिक बोरिंग है, मेरे हाथ में नहीं है, मेरे हाथ में नहीं है। अब ऑब्वियसली बात है, मैंने तो इसीलिए फंड्स बोरो किया है। अब मैं थोड़ा ना बैंक को कहूंगा तू मुझे आज इतने रुपए दे, कल इतने देना, परसों इतने देना, बाद में इतने देना। बैंक तो एक बार में देगा जो भी देगा। तो बैंक पूरा टेन लाख रुपीज आपको दे रहा है और मेरा ये स्पेसिफिक बोरोइंग का केस है, स्पेसिफिक बोरोइंग का केस, ये पैसे धीरे धीरे ही यूज होंगे ओवर द टाइम. तो यहाँ पर पूरा टेन लाख पे नाइन परसेंट हम क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज करेंगे। लेकिन अगर ये जनरल बोरोइंग का केस होता, स्पेसिफिक बोरिंग का केस नहीं होता, अगर ये जनरल बोरिंग का केस होता तो ऐसे सिचुएशन में पूरे टेन लाख पे नाइन परसेंट कैपिटलाइज अलाउ नहीं किया जाता, क्योंकि वहां पर तो स्पेसिफिकली आपने लिया ही नहीं फंड्स को, है ना, फंड्स को स्पेसिफिकली आपने बोरो किया ही नहीं है, पता ही नहीं फंड्स किस पर्पस के लिए बोरो किया गया। तो वहां पर जितना यूजेज यूजेज जितना होगा उतना ही हम टाइम पीरियड का कैपिटलाइजेशन देते हैं। तो जनरल बोरिंग का केस अलग है, वहां पर कुछ अलग कहानी होने वाला है। ये स्पेसिफिक बोरिंग की बात हो रही है और स्पेसिफिक बोरिंग में टाइम पीरियड नहीं देखते हम। स्पेसिफिक बोरिंग में अगर मैंने टेन लाख रुपीस बोरो किया है और कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गया है, एक्टिविटीज स्टार्टेड है, कमेंसमेंट में नीचे समझाऊंगा, अगर एक्टिविटी स्टार्ट हो चुकी है तो ऐसे सिचुएशन में पूरा का पूरा जितना बोरोइंग है वो पूरा का पूरा आप कैपिटलाइज कर सकते हो, आपको कोई नहीं रोकेगा, बस वो स्पेसिफिक बोरिंग होना चाहिए। तो यहाँ पर प्रोवाइडेड है, हमने सारे पैसे फर्स्ट अप्रैल को यूज नहीं किए, हमने बाद में भी पैसे को यूज किए, हम क्या करेंगे, पूरा टेन लाख रुपीस का नाइन परसेंट यानी नाइन्टी थाउजेंड रुपीज हम कैपिटलाइज कर सकते हैं borrowing cost in the case of specific borrowing. General borrowing होता तो ये चीज कुछ अलग होता, ऐसा नहीं होता। स्पेसिफिक बोरिंग है तो ये ऐसा केस है। अब सोचिए ना, मैंने टेन लाख रुपीस बोरो किया है और सारा पैसा तो लगेगा नहीं, फर्स्ट अप्रैल को फोर लाख ही लगा, बाकी पैसा तो सिक्स लाख सितंबर में लगेगा। तो क्या आप ये कह सकते हो कि छह लाख रुपए अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त फ्री है, ऐसे पड़े रहेंगे सरप्लस में? तो कितनी बार कंपनी क्या करती है, जो उसके पास सरप्लस फंड रहता है वो उसे टेम्परेरीली इन्वेस्ट कर देती है कहीं पर, और अगर ऐसा करती है और कुछ कमाई होता है तो वो इससे एडजस्ट हो जाएगा, अगर नहीं करती तो कोई बात नहीं। मतलब हमें चेक करना होगा कि क्या रिमेनिंग फंड कुछ टाइम के लिए जो सरप्लस पड़ा हुआ है, क्या इसे कंपनी ने टेम्परेरीली कहीं पर इन्वेस्टमेंट करके कमाया है पैसा? अगर हाँ कमाया है तो जितना कमाया वो पीएल में क्रेडिट मत करो, उसे भी आप एडजस्ट करो उस कैपिटलाइजेशन के साथ, क्योंकि यहाँ पर Ind AS आपको पूरा कैपिटलाइज करने का मौका दे रहा है, पूरा बारह महीने का आप कैपिटलाइज कर रहे हो, तो इससे रिलेटेड जो कमाई है, इंटरेस्ट का खर्चा पूरा कैपिटलाइज कर रहे हो, और उसी से रिलेटेड अगर सरप्लस फंड की कोई कमाई है तो वो भी आप उसमें एडजस्ट करो। तो इसलिए यहाँ पर मान लीजिए रिमेनिंग फंड जो है वो इन्वेस्ट किया गया temporarily at the rate seven percent.
तो रिमेनिंग फंड कितना है, छह लाख रुपया। छह लाख रुपया अगर मैं सिक्स लाख रुपीस अगर मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ सेवन परसेंट के लिए, कितने महीने तक कर सकता हूँ? अप्रैल में इन्वेस्टमेंट करूंगा, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, क्योंकि फर्स्ट सितंबर को तो पैसे चाहिएंगे कंस्ट्रक्ट करने के लिए, तो पाँच महीने के लिए मैंने इन्वेस्टमेंट किया तो मेरा कितना आएगा, सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आया। ये मेरा कमाई आया। तो ये कमाई बैंक में आएगा और मैं इसे पीएल में क्रेडिट नहीं करूंगा, मैं इसे इसी कैपिटलाइजेशन के साथ एडजस्ट करूंगा। मतलब क्वालिफाइंग एसेट मान लीजिए दस लाख रुपए का मेरा क्वालिफाइंग एसेट का कंस्ट्रक्शन का खर्चा है, इसमें मैं बोरोइंग कॉस्ट का खर्चा जो लगा नाइन्टी थाउजेंड ये कैपिटलाइज करूंगा और एडजस्टमेंट भी इसी में ही करूंगा सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, क्योंकि दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे, ये इंटरेस्ट का खर्चा है हमारा और ये इंटरेस्ट का कमाई है हमारा। तो जब खर्चा पूरा अलाउ कर रहा है कैपिटलाइज करने को, तो जो कमाई है वो भी एडजस्ट करूं यहाँ पर, तो ये आपका ब्रैकेट में एडजस्ट हो जाएगा और अल्टीमेटली आपका फिगर कितना आएगा, ये नाइन्टी थाउजेंड था, ये आपका seventeen thousand five hundred, ten lakh seventy two thousand five hundred आपका कैपिटलाइज हो जाएगा यहाँ पर। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आया। तो इसलिए हम स्पेसिफिक बोरिंग की बात कर रहा हूँ, मैं जनरल बोरिंग की बात ही नहीं कर रहा। तो स्पेसिफिक बोरिंग में दो बातें आपको ध्यान में रखनी। पहली बात तो ये पूरा का पूरा पीरियड कैपिटलाइज होगा। अगर आपका काम चालू हो चुका है तो आपको ये नहीं देखना फंड कब यूज हुआ है, फंड अगर कुछ पैसे बाद में भी यूज हुए मैटर नहीं करता, आप पूरा टेन लाख रुपए यहाँ पर कैपिटलाइज कर दोगे। लेकिन अगर आपका कुछ सरप्लस फंड टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट हुआ है तो वो उसमें माइनस भी होगा, वो एडजस्टमेंट भी होगा, वो भी आपका पीएल में क्रेडिट नहीं होने वाला। तो अल्टीमेटली हमारा बोरिंग कॉस्ट है seventy two thousand five hundred capitalise होगा। और बाकी ऑब्वियसली बात है, अगर हम टेन लाख रुपए सेल्फ कंस्ट्रक्ट करेंगे तो Ind as 16 के हिसाब से वो भी ten lakh rupees property plant and equipment के नाम पे कैपिटलाइज हो गई, तो ten lakh seventy two thousand five hundred होएगा आपका। इसमें कोई आपत्ति वाली बात है नहीं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो स्पेसिफिक बोरिंग आपने यहाँ पर पूरा समझ लिया है ना। तो यहाँ पर अब देखिए ये एक लाइन लिखा हुआ है, an entity may obtain borrowed funds and incur associated borrowing cost before all funds are used for expenditure। यानी आपने बोरिंग कॉस्ट तो इनकर किया है, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त में नाइन परसेंट का पूरा टेन लाख पे बोरिंग कॉस्ट इनकर होगा, लेकिन हमारा पैसा तो पूरा यूज हुआ ही नहीं है क्योंकि छह लाख रुपए तो बाद में यूज होंगे। लेकिन इन सच सर्कमस्टेंसेस आपका पूरा बोरिंग कॉस्ट तो हम कैपिटलाइज करेंगे, जो फंड्स टेम्परेरीली इन्वेस्टमेंट हुआ है वो भी आपका बोरिंग कॉस्ट से डिडक्ट हो जाएगा। तो यही बस स्पेसिफिक बोरिंग कॉस्ट की कहानी थी। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया स्पेसिफिक बोरिंग कॉस्ट। बस दो बात, पूरा का पूरा पैसा बोरिंग कॉस्ट जितना लगा कैपिटलाइज हो जाएगा, पूरा का पूरा बोरिंग कॉस्ट जितना आपका इनकर हुआ कैपिटलाइज हो जाएगा, भले पैसे बाद में यूज करो, मैटर नहीं करता स्पेसिफिक बोरिंग में। और दूसरा, कोई टेम्परेरी कमाई हुई है तो वो भी माइनस होगा, है ना। लेकिन जनरल बोरिंग में कहानी कुछ अलग होने वाली है। तो चलिए अब हम जनरल बोरिंग डिस्कस करेंगे।
तो अभी हम जनरल बोरिंग की बात करेंगे। जनरल बोरिंग को मैं पहले समझाऊंगा, पहले मैं एक एग्जांपल के साथ आपको समझाऊंगा। देखिए यहाँ पर 18% का बैंक लोन लिया हुआ है, कोई स्पेसिफिक बोरिंग नहीं है, नॉर्मल बैंक लोन हमने लेके रखा हुआ। हमने बैंक को ये नहीं कहा कि किस पर्पज़ के लिए आपसे पैसे ले रहे हैं, है ना, और या फिर जिस पर्पज़ के लिए पैसे लिए थे वो ऑलरेडी पर्पज़ फुलफिल हो चुका है, उसके बावजूद भी हमने बैंक को पैसे नहीं चुकाए, तो जनरल बोरिंग बना हुआ है हमारा। 10 लाख रुपीज़ जनरल बोरिंग है। 16% टर्म लोन हमने लेके रखा हुआ है 30 लाख रुपीज़ का, ये भी जनरल है, कोई पर्पस नहीं है। 14% डिबेंचर हमने इशू कर रखा हुआ है और ये स्पेसिफिक है, ऑफिस बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने के लिए हमने ये लिया हुआ है, तो ये तो आपका क्या हो गया, स्पेसिफिक हो गया, है ना, पर ये दो आपके जनरल बोरिंग हो गए। अब देखिए development activities on office building yet to start, तो ये जो ऑफिस बिल्डिंग के लिए आपने स्पेसिफिक बोरिंग किया, ये अभी तक स्टार्ट ही नहीं हुआ, तो इसका जब कमेंसमेंट ही नहीं हुआ है, काम ही चालू नहीं हुआ है, एक्टिविटीज ही स्टार्ट नहीं हुआ है, कंस्ट्रक्शन ही स्टार्ट नहीं हुआ है, तो कैपिटलाइजेशन का सवाल ही नहीं आता। अरे भाई काम तो चालू करो, भले सारा खर्चा ना करो, काम तो चालू करो, है ना। और पिछले वाले में देखिए काम चालू हो चुका था, कंस्ट्रक्शन चालू हो चुका था, पैसे पूरे खर्चे नहीं हुए थे, मैटर नहीं करता है, लेकिन काम चालू हो जाना चाहिए। पैसे भले आप खर्चे सारे ना करो, काम चालू कर देना चाहिए। यहाँ पर तो काम ही चालू नहीं हुआ। अब देखिए on first April construction of a plant begin using existing borrowings. तो प्लांट आपने कंस्ट्रक्शन करना चालू किया और प्लांट के लिए कोई आपने स्पेसिफिक बोरिंग नहीं ली है, तो जो एग्जिस्टिंग बोरिंग आपका चल रहा है आप उसी को यूज़ करो, ये आपने बताया, तो ठीक है, आपको कैपिटलाइज करने का मौका मिलेगा, but as per general borrowing, specific borrowing नहीं, क्योंकि प्लांट से रिलेटेड आपने कोई स्पेसिफिक बोरिंग नहीं किया। एक्सपेंडिचर कितना किया, फर्स्ट अप्रैल को 5 लाख किया और फर्स्ट जनवरी 2002 को 25 लाख आपने खर्चा किया। तो यहाँ पर आप देखिए, अब यहाँ पर इसको तो मैं हटा देता हूँ, ये तो कोई काम का नहीं रहा क्योंकि ये स्पेसिफिक बोरिंग है, इसका कोई काम नहीं है। अब मुद्दा ये है कि जो मैं प्लांट पे खर्चा कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता मैं बैंक लोन से खर्चा कर रहा हूँ कि टर्म लोन को यूज़ कर रहा हूँ। मतलब हम तो फ्रॉड के लिए कुछ भी बोल देंगे, हम तो पता है क्या बोलेंगे, हम देखेंगे हाँ बैंक लोन में 18% का ब्याज है, इसमें 16% का इंटरेस्ट है, तो हम तो इंटरेस्ट को जानबूझ के बोलना चाहेंगे हमने ऊपर वाला यूज़ किया है ताकि हम ज़्यादा इंटरेस्ट कॉस्ट कैपिटलाइज कर सके। तो इसलिए स्टैंडर्ड को भी पता है कि ऐसा झोलझाल हो सकता है, तो स्टैंडर्ड ने कहा कि हम इन दोनों को कंसिडर नहीं करेंगे, आपको एक एवरेज रेट निकालना पड़ेगा। मतलब आपका जो ओवरऑल जो बोरिंग कॉस्ट लग रहा है उसमें आपका ओवरऑल एवरेज रेट क्या लग रहा है। जैसे मतलब एक जगह पे मैं 18% इंटरेस्ट दे रहा हूँ, एक जगह मैं 16% दे रहा हूँ, तो मुझे देखना है कि मैं एवरेज कितना मेरा इंटरेस्ट कॉस्ट बन रहा है और वही रेट आपका यूज होगा। तो ये हम निकालेंगे कैसे, देखिए कैपिटलाइजेशन रेट निकालने का दो तरीका। एक तो मैं ये कहूँगा, सबसे पहले सिंपल सी बात ये है, मैं ये देखूंगा ऑल्टरनेटिव वाला बता देता हूँ कि देखिए 10 लाख रुपीस पे मेरा 18% इंटरेस्ट लगा है, टेन लाख पे एटीन परसेंट इंटरेस्ट लग रहा है, यानी वन लाख एट्टी थाउजेंड मेरा इंटरेस्ट का खर्चा लग रहा है, पहली बात तो ये। और दूसरा थर्टी लाख रुपीज़ पे मेरा सिक्सटीन परसेंट इंटरेस्ट का खर्चा लग रहा है, सिक्सटीन परसेंट इंटरेस्ट का खर्चा थर्टी लाख रुपीज़ पे लग रहा है, तो थर्टी लाख पे सिक्सटीन परसेंट यानी कुल मिला के सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड मेरा इंटरेस्ट का खर्चा लग रहा है। दोनों लोन में मेरा सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड का मैं इंटरेस्ट का पेमेंट कर रहा हूँ और लोन कितना है मिला के फोर्टी लाख का, तो रेट क्या होगा, सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड इंटरेस्ट का खर्चा लग रहा है, फोर्टी लाख मैंने लोन लिया हुआ है, इंटू हंड्रेड करेंगे सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट आ गया हमारा, सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट हमारा आ चुका। तो ये इसी को हम क्या कहते हैं पता है, इसी को हम कैपिटलाइजेशन रेट कहते हैं, इसी को हम वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट कहते हैं। क्या कहते हैं, वेटेड एवरेज, क्योंकि वेट लगा के आपने एवरेज कैपिटलाइजेशन लिया, सिंपल एवरेज नहीं, वेट लगाया, अलग अलग अमाउंट है तो उस हिसाब से वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट। इसका एक और तरीका है, देखिए हम कहेंगे कि हमारा एक बोरिंग में एटीन परसेंट लग रहा है और एक बोरिंग में हमारा सिक्सटीन परसेंट लग रहा है। एटीन परसेंट हमारा लग रहा है टेन लाख के बोरिंग में और सिक्सटीन परसेंट हमारा लग रहा है थर्टी लाख के बोरिंग में, तो कुल मिला के बोरिंग कितना हुआ, फोर्टी लाख, है ना। तो यहाँ पर मैं इसको नीचे दिखा भी देता हूँ आपको। मैं कहना चाहता हूँ कि कुछ बोरिंग में एटीन परसेंट लग रहा है, कुछ बोरिंग में सिक्सटीन परसेंट लग रहा है, कुल मिला के मेरा टोटल बोरिंग कितना है, टेन लाख और थर्टी लाख। तो इस वाले पे टेन लाख का मेरा बोरिंग है और इस वाले पे मेरा थर्टी लाख का बोरिंग है, दोनों मिला के टोटल कितना हुआ, forty lakh, out of forty lakh. तो मैंने वेट लगा दिया, यानी कुल मिला के एटीन परसेंट में वन फोर्थ वेट लगेगा प्लस सिक्सटीन परसेंट में थ्री फोर्थ वेट लगेगा, वेट लगेगा, क्योंकि एक तरफ टेन लाख ले रहे, एक तरफ थर्टी लाख ले रहे, तो वन फोर्थ और थ्री फोर्थ ही तो हुआ। तो इससे हमारा आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव परसेंट और इधर आएगा सिक्सटीन का three by four twelve percent, यानी सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट आ जाएगा। तो आप ऐसे भी सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट निकाल सकते हैं, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, दोनों तरीका जो मैंने दिखाया था आपको, कैसे भी निकालो। तो मैं अभी Revision क्लास चल रहा है तो मैं ऐसा नहीं कि वो डिटेल में आपको समझाने को बैठूंगा यहाँ पर, तो मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया कि कैसे आप कैपिटलाइजेशन रेट निकालोगे। अब यही sixteen point five percent capitalisation rate आप यूज़ करोगे, कहाँ यूज़ करेंगे, जहाँ जहाँ खर्चे करेंगे। तो फर्स्ट अप्रैल को खर्चा किया हमने कितना, फाइव लाख रुपीस, तो हमारा borrowing cost eligible for capitalisation होगा कितना, हम कहेंगे हमने फाइव लाख रुपीस खर्चा किया, 16.5% इस पे इंटरेस्ट का जो हमने कैपिटलाइजेशन रेट निकाला है इस पे 16.5% आपका बोरिंग कॉस्ट आप कैपिटलाइज कर सकते हो। कितने महीने के लिए? फर्स्ट अप्रैल को खर्चा कर दिया तो अप्रैल से लेके मार्च तक पूरे साल भर यूज हुआ है पैसा, तो 12 मंथ्स हो जाएगा, 12 बाई 12 हो जाएगा। अब दूसरा वाला 25 लाख आपने खर्चा किया, इस पे भी 16.5% लगेगा, लेकिन इस पे 12 बाई 12 नहीं लगेगा। ये जनवरी को खर्चा हुआ है, फर्स्ट जनवरी 2002, यानी जनवरी फरवरी मार्च, 3 महीना लगेगा। अब आप बोलोगे सर यहाँ पर तो आपने टाइम पीरियड लगाया, पर पिछले वाले स्पेसिफिक बोरिंग में क्यों नहीं लगाया? क्योंकि स्पेसिफिक बोरिंग में टाइम वेट नहीं लगता। स्पेसिफिक बोरिंग में पूरा कैपिटलाइजेशन होगा आपका, आपको ये नहीं देखना पैसा कब खर्चा कर रहे हो कब नहीं कर रहे हो, आपका पूरा कैपिटलाइज होगा। हाँ, टेम्परेरी कोई इन्वेस्टमेंट है तो वो आप माइनस करोगे स्पेसिफिक वाले में, पर जनरल वाले में तो टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट का कोई कंसेप्ट ही नहीं है। जनरल बोरिंग में तो सिंपल सी बात है, आपको कैपिटलाइजेशन रेट निकालना है और वो कैपिटलाइजेशन रेट आप खर्चे पे लगाओगे with time weight factor, with time weight factor. तो यहाँ पर अल्टीमेटली हमारा क्या होना है, देखिए 5 लाख रुपया 5 लाख खर्चा किया, 16.5% इंटू ट्वेल्व बाई ट्वेल्व पूरा 12 महीना का, और 25 लाख पे 3 महीने का, आपका इतना अमाउंट जो आया ये आप बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज कर सकते हो। तो आपका जो खर्चा हुआ वो तो कैपिटलाइज हो गई, जैसे 5 लाख और 25 लाख मेरा खर्चा हुआ, 30 लाख रुपीस तो इंडस 16 के हिसाब से सेल्फ कंस्ट्रक्शन का कैपिटलाइज हो गई है ना, ये इंडस 16 के हिसाब से 30 लाख कैपिटलाइज होगा, और इंडस 23 के हिसाब से बोरिंग कॉस्ट हमारा इतना कैपिटलाइज हो जाएगा, 185625 इतना हमारा कैपिटलाइज हो जाएगा। तो ये जनरल बोरिंग का कंसेप्ट मैंने आपको समझाया और मैंने दोनों का फर्क भी बताया, स्पेसिफिक और जनरल बोरिंग दोनों का मैंने फर्क भी बताया। अब यहाँ पर हम जनरल बोरिंग का देखिए कुछ थ्योरी है जो मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। In case of general borrowing capitalisation rate calculate किया जाएगा weighted average of borrowing cost applicable to all outstanding general borrowing. जो भी आपके जनरल बोरिंग है, स्पेसिफिक वाला मत लेना, स्पेसिफिक को अलग से स्पेसिफिक अलग ही रखना, बाकी जो नॉन स्पेसिफिक है ना उन सबका एक वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट निकालना और वही आपका यूज होगा, वही होगा विथ टाइम फैक्टर। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, दोनों का एक फर्क छोटा सा लिखवा देता हूँ, स्पेसिफिक और जनरल, ठीक है। यहाँ पर देखिए नो टाइम वेट फैक्टर और यहाँ पर टाइम वेट लगता है, ऐसे रफ में लिखवा रहा हूँ मैं आपको, यहाँ पर टाइम वेट नहीं लगता, यहाँ पर टाइम वेट लगता है। और हमने क्या देखा था, स्पेसिफिक इंटरेस्ट रेट यहाँ पर लगता है, in relation to specific borrowing, और यहाँ पर वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट हमारा लगता है, है ना। मैंने गंदा तरीका से लिखा, आप अच्छे से लिख लेना। Doesn't matter when funds are used, ठीक है, entire borrowing cost will be capitalized without considering time weight. और यहाँ पर it matters when funds are used and accordingly time weight factor is used, ठीक है। तो ये हमने कुछ कुछ चीज़ हमने देखा, दोनों के बीच का फ़र्क है ये। और यहाँ पर एक और चीज़ है, temporary investment income on surplus fund adjusted with borrowing cost, और यहाँ पर no such concept of temporary investment. तो ये हमने फ़र्क कुछ कुछ स्पेसिफिक और जनरल में देखा। मैंने फटाफट से ऊपर लिखा हुआ ये सारा, ज़रूरत नहीं था, मैंने फटाफट से, ये भी मेरी हैंडराइटिंग है जो आप देख रहे हो और वो भी मेरी हैंडराइटिंग थे, है ना। तो यहाँ पर वो फ़र्क नहीं पड़ता, मैटर नहीं करता, और हमने लेकिन समझ लिया अच्छी तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर भी देखिए स्पेसिफिक वाले मैंने कहा जो बोरिंग कॉस्ट आपका पूरा लगा है माइनस इन्वेस्टमेंट इनकम माइनस हो जाता है। यहाँ पर पूरे ये नोट्स आप पढ़ोगे ना आपको समझ आ जाएगा सारा चीज़, समझाई दिया आप क्या समझना हो। एक और पॉइंट बस मैं आपको बता देता हूँ, कितनी बार क्या होता है, मान लीजिए मैं मुझे एक बिल्डिंग बनाना था, मैंने बिल्डिंग बनाने के लिए स्पेसिफिक बोरोइंग लिया बैंक से फिफ्टी करोड़ रुपीज़। अब फिफ्टी करोड़ रुपीज़ का यूज़ किया, बिल्डिंग भी बन गया, बिल्डिंग खत्म, बन भी गया बिल्डिंग, और स्पेसिफिक बोरिंग कॉस्ट उसमें कैपिटलाइज होना तो हो गया, क्योंकि बोरिंग कॉस्ट तब तक ही कैपिटलाइज होता है जब तक बिल्डिंग रेडी फॉर यूज़ ना हो जाए। Once building gets ready for its intended use, borrowing cost आपका स्टॉप हो जाएगा कैपिटलाइज होना। समझ में आ रहा है आपको ये? तब तो स्टॉप होना ही है आपका, सीज हो जाएगा मतलब। अब उसके बाद बावजूद भी मान लीजिए आपने जो पैसे बोरो किए वो चुकाए नहीं, वो चल रहा है आपका, तो वो उसके बाद जनरल बन जाएगा, क्योंकि स्पेसिफिक पर्पस तो खत्म हो गया, उसके बावजूद आपका लोन चल रहा है, तो मतलब तो अब उसका कोई पर्पस नहीं है ना, तो वो जनरल बोरिंग बन जाएगा। तो देखिए एक लाइन लिखा हुआ है, If funds borrowed for specific asset and related assets gets ready for its intended use, वो यूज के लिए रेडी हो चुका है, बट बोरोइंग्स अभी तक आपने चुकाए नहीं पैसे, स्टिल आउटस्टैंडिंग है borrowings, then it becomes part of general borrowing. ये आपको समझना है, हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं एग्जाम के लिए, पर फिर भी मैंने बता दिया। तो चलिए स्पेसिफिक और जनरल बोरोइंग हमने सीख लिया। अब क्या बचा, अब क्वेश्चंस बचे कुछ कुछ, वो हम करेंगे, आराम से हो जाएगा, क्वेश्चन बाद में करेंगे। पहले मैं आपको commencement of capitalisation, suspension of capitalisation और सीजेशन ऑफ कैपिटलाइजेशन मैं आपको समझाऊंगा। ये समझाने पर Ind AS ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा, फिर छोटे छोटे दो तीन रेलेवेंट कंसेप्ट है वो बताएंगे, अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फिर हम क्वेश्चंस करेंगे। चलिए सो नेक्स्ट अभी हम करेंगे कमेंसमेंट ऑफ कैपिटलाइजेशन। कब कमेंस करना यानी कैपिटलाइजेशन कौन सी डेट से स्टार्ट होगा। फिर हम डिस्कस करेंगे सस्पेंशन ऑफ कैपिटलाइजेशन, यानी कौन से सिचुएशन में कैपिटलाइजेशन सस्पेंड कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा। और फिर हम बात करेंगे सीजेशन ऑफ कैपिटलाइजेशन। देखिए दोनों में फ़र्क है, सस्पेंशन वर्ड और सीजेशन में फ़र्क है। सीजेशन मतलब मान लीजिए जो भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज है कंप्लीट हो चुका है, एसेट रेडी फॉर यूज़ हो गया, तो बस अब कैपिटलाइजेशन का काम नहीं रहा, एसेट रेडी फॉर यूज़ हो गया। सस्पेंशन मतलब कुछ ऐसा गलत काम हुआ है जहाँ पर मान लीजिए बीच में ही हमने डेवलपमेंट वगैरह रोक दिया तो सस्पेंड कर दिया जाएगा। एक होते हैं ना कि हम ग्रेजुएट होके कॉलेज से निकल रहे हैं और दूसरा हमें सस्पेंड कर दिया जाता है, तो दोनों में फ़र्क होता है, वैसे कुछ बात है। तो चलिए पहले हम कमेंसमेंट ऑफ कैपिटलाइजेशन देखते हैं। कमेंसमेंट डेट इसके लिए क्या होगा? कमेंसमेंट डेट वो डेट होगा जब ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होंगे। जब तक ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होंगे तब तक आप कैपिटलाइजेशन की शुरुआत ही नहीं कर सकते, तब तक आपको कैपिटलाइजेशन की शुरुआत नहीं करनी, ये आपको ध्यान में रखना है, भले वो स्पेसिफिक बोरिंग हो या फिर जनरल बोरिंग का केस हो। तो यहाँ पर आप देखिए सबसे पहले it incurs expenditure for the asset, यानी आपने एसेट को डेवलप करने के लिए खर्चा करना स्टार्ट कर दिया। जैसे हमने स्पेसिफिक बोरिंग में भी देखा था कि टेन लाख रुपीस टोटल खर्चा होना था, तो स्टार्टिंग में फोर लाख रुपीस खर्चा हुआ, सिक्स लाख रुपीस बाद में खर्चा होगा। और स्पेसिफिक बोरिंग होने के चलते हमने पूरा ही कैपिटलाइज किया था, तो खर्चा तो स्टार्ट हो गया ना। तो आपको खर्चा स्टार्ट करना है, जरूरी नहीं कि पूरा ही खर्चा आपको करना है। स्पेसिफिक बोरिंग में खर्चा स्टार्ट कर दिया चलेगा, और जनरल बोरिंग में जितना खर्चा करोगे उतना में वेट लग के उतना में हमें कैपिटलाइजेशन मिलता है, जो मैंने सिखा दिया आपको। तो खर्चा स्टार्ट होना चाहिए। अब खर्चा का मतलब क्या, पेमेंट ऑफ कैश क्या जरूरी नहीं है, क्या पता हमने कैश दिया या फिर क्या पता हमने एसेट्स को ट्रांसफर किया, क्योंकि एसेट देना भी एक खर्चा करने के बराबर है, है ना। तो यहाँ पर इधर आपने कैश दे दिया <clears throat> या फिर कोई अदर एसेट ट्रांसफर कर दिया, और या फिर मान लीजिए आपने खर्चा किया, जैसे मैंने सीमेंट के बोरे बहुत सारे मंगवा लिए और मैंने यूज़ कर दिया, लेकिन मैंने पेमेंट नहीं किया पार्टी को, मेरा उधार चलता है, मैं बाद में पेमेंट कर दूंगा। तो यहाँ पर assumption of interest bearing liabilities, मैंने उसे कहा कि ठीक है पैसे मिलेंगे तुझे इंटरेस्ट के साथ, तो मेरा उधारी चलता है जहां पर मैं इंटरेस्ट के साथ उसे बाद में पेमेंट करूंगा, चल जाएगा।
इंटरेस्ट के साथ मैं बाद में पेमेंट करूंगा चल जाएगा। तो यानी अल्टीमेटली कहने का मतलब ये कि एक्सपेंडिचर का मतलब क्या हो गया, आप कैश भी दे सकते हो, कोई अदर एसेट भी ट्रांसफर कर सकते हो, या फिर आपका उधारी चल रहा है जहां पर आप इंटरेस्ट के साथ बाद में पेमेंट कर दोगे, है ना। तो इस तरीका का कुछ भी होगा तो मानेंगे कि एक्सपेंडिचर इनकर्ड हुआ है, उसे मान लिया जाएगा। फिर आगे <clears throat> बोरिंग कॉस्ट आपका लगना चाहिए, जैसे मैंने कहा ना अपॉर्चुनिटी कॉस्ट नहीं आएगा, बोरिंग कॉस्ट मेरा इनकर होना चाहिए। दैट मीन्स व्हाट, मेरा बैंक से या फिर डिबेंचर के थ्रू मेरा उधार लिया हुआ पैसा, जहां पर मेरा borrowing cost in the form of interest and other cost मेरा खर्चा होगा, मेरा इनकर होना चाहिए। मान लीजिए जैसा हुआ मैंने बैंक से पैसे उधार लिए और बैंक ने हमारा इंटरेस्ट माफ कर दिया, तो जब इंटरेस्ट का खर्चा ही नहीं लगा तो कैपिटलाइजेशन क्यों होगा। तो इसलिए बोरिंग कॉस्ट लगना चाहिए आपका, ये आपको ध्यान में रखना है, बोरिंग कॉस्ट लगना चाहिए। तीसरा, एक्टिविटीज, जो भी नेसेसरी एक्टिविटीज है वो हमने स्टार्ट कर दिया। जैसे मान लीजिए एक बिल्डिंग बनाना, तो बिल्डिंग बनाने के लिए जो मेरा नेसेसरी एक्टिविटीज है वो मैंने स्टार्ट कर दिया। जरूरी नहीं है कि नेसेसरी एक्टिविटीज का मतलब मैंने पाइलिंग किया, पत्थर वगैरह ईंट वगैरह लगाया, वो जरूरी नहीं है। फिजिकल कंस्ट्रक्शन दिखना जरूरी नहीं है। कितने बार आप देखिएगा बिल्डिंग बनाने के लिए हमें कुछ कुछ परमिट वगैरह पहले निकालना पड़ता है, लाइसेंसेस वगैरह पहले निकालना पड़ता है, तो वो लाइसेंस वगैरह निकालना भी एक एक्टिविटीज है, है ना, नेसेसरी एक्टिविटीज है, क्योंकि जब तक लाइसेंस नहीं निकालोगे तब तक आप स्टार्ट नहीं कर सकते कंस्ट्रक्शन। तो आपने नेसेसरी एक्टिविटीज आपने स्टार्ट कर दिए, तो जब ये तीनों कंडीशन तीनों कंडीशन जब ये सेटिस्फाई होगा तब हम कैपिटलाइजेशन करना शुरुआत करेंगे। एकदम आराम से, नॉर्मल सी बात है। बताइए तीन कंडीशन क्या क्या था। पहला कंडीशन ये था कि खर्चा, expenditure in the form of cash, other asset या फिर लाइबिलिटी हमारा है, जहां पर इंटरेस्ट के साथ हम लाइबिलिटी हमारा उधार रहेगा। दूसरा बोरिंग कॉस्ट हमारा लगेगा, यानी इंटरेस्ट एंड अदर कॉस्ट हमारा लगेगा। तीसरा हमने काम चालू कर दिया। काम चालू करने का मतलब कोई भी तरह का टेक्निकल वर्क भी चलेगा, जैसे परमिट वगैरह निकालना, लाइसेंस वगैरह निकालना, है ना। तो ये हमने समझा। तो देखिए यहां पर it includes technical and administration work prior to physical construction, है ना। इससे पहले कुछ कुछ टेक्निकल वर्क भी, जैसे परमिट वगैरह निकालना, तो ये सारी चीजें भी इंक्लूड करेगा। फिर आगे excludes holding of asset when no production that changes asset is condition is taking place. मतलब क्या हो पता है, मैंने एक लैंड खरीद के छोड़ दिया, अब मैंने कहा कि इस लैंड में मैं बिल्डिंग बनाऊंगा, <clears throat> तो मैंने एक लैंड खरीद के छोड़ा है, मैंने अभी तक उस पर बिल्डिंग बनाना चालू नहीं किया है, तो मेरा कोई एक्टिविटीज कहाँ चालू हुआ है? लैंड तो खरीदा हुआ पड़ा है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि मैंने लैंड को डेवलप कर रहा हूं मैं, अब लैंड पे मिट्टी वगैरह डालना है, फिलिंग वगैरह करना है, सब कुछ सेप में लाना है, फिर उस पर बिल्डिंग का काम चलेगा तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। पर सिर्फ आपने एक लैंड को खरीदा है और खरीद के आपने कोई एक्टिविटीज नहीं किया है आपका, तो वो एक्टिविटीज में नहीं आएगा, क्योंकि just purchase of land is not itself की वो एक्टिविटी है, नेसेसरी एक्टिविटी है। तो लैंड अगर आपने खरीदा और लैंड पे डेवलपमेंट चल रहा है तो भी हम उसे मानेंगे कि चलो डेवलपमेंट है। पर सिर्फ आपने मान लीजिए लैंड खरीदा है, मान लीजिए हमने लैंड खरीदा है फॉर बिल्डिंग पर्पस, लेकिन हमने उसे हेल्ड करके रखा हुआ विदाउट एनी डेवलपमेंट एक्टिविटी, हमको डेवलपमेंट एक्टिविटी कर ही नहीं रहे, तब कैपिटलाइज करने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपको ये देखना है कि आपको एसेट को होल्ड कर रहे हो लेकिन उसका कंडीशन बदलना चाहिए, उस पर वर्क होना चाहिए, उस पर एक्टिविटी होना चाहिए, तभी कैपिटलाइजेशन होगा। इसलिए यहाँ पर एग्जांपल में देखिए, borrowing cost incurred while land is under development, land को हम डेवलप कर रहे हैं अंडर डेवलपमेंट के प्रोसेस में, कैपिटलाइज करिए ना, कौन रोकेगा। लेकिन बोरिंग कॉस्ट इनकर हो रहा है, लैंड आपने एक्वायर किया फॉर बिल्डिंग पर्पस, आप उसे डेवलप कर ही नहीं रहे, is held without any development activity, तो आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर हमने ये पूरा समझा, सारा लॉजिकल बात ही है। मैं फिर से एक बार रिवाइज करा दे रहा हूँ। खर्चा लगेगा तीन तरह का, कैश, एसेट, लाइबिलिटी। दूसरा बोरिंग कॉस्ट लगेगा हमारा, बोरिंग कॉस्ट हमारा इनकर होगा। तीसरा एक्टिविटीज हम अंडरटेक कर रहे हैं, एक्टिविटीज टेक्निकल या एडमिनिस्ट्रेशन एक्टिविटी भी कंसीडर किया जाएगा, जैसे परमिट वगैरह निकालना, और जैसे लैंड खरीद के छोड़ दिया नहीं चलेगा, लैंड पे डेवलपमेंट हो रहा है तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हमने समझा, ये तीनों कंडीशन जब आपका सेटिस्फाई होगा तब हम क्या करेंगे, कैपिटलाइजेशन का शुरुआत होगा, उस डेट से कैपिटलाइजेशन का शुरुआत होगा। और कब तक चलेगा, कब तक चलेगा, जब तक आपका एसेट रेडी फॉर यूज ना हो जाए। तो कमेंसमेंट मैंने सिखा दिया, जब ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होंगे उस डेट से आप बोरिंग कॉस्ट का खर्चा कैपिटलाइज करना शुरू करोगे। और एक चीज ध्यान में रखना, मान लीजिए कितने बार क्या होता है कि हमने खर्चा किया है और हमें बदले में पार्टी से पैसा भी मिल गया, या फिर मान लीजिए किसी पार्टी के लिए हम बना रहे कुछ प्रोग्रेस पेमेंट हमें रिसीव हो गया, या फिर मैं बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ, बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने में मेरे फिफ्टी लाख रुपए का खर्चा लगा है फिलहाल तक, टिल डेट तक, पर मैंने अपने कस्टमर वगैरह से पैसे भी ले लिए, है ना, तो यहाँ पर मैंने ट्वेंटी लाख रुपीज प्रोग्रेस पेमेंट भी मुझे रिसीव हो गया है, तो फिर थर्टी लाख ही खर्चा हुआ माना जाएगा ना, फिफ्टी लाख कहाँ से माना जाएगा, क्योंकि प्रोग्रेस पेमेंट मुझे रिसीव हो रहा है। जैसे expenditure reduce by any progress payment received and grants received in connection with the asset, तो जो मैं एसेट डेवलप कर रहा हूँ उससे रिलेटेड अगर मुझे कस्टमर से, पार्टी से पैसे मिल जा रहे हैं तो वहां पर वो तो माइनस होगा, ये आपको समझना है ना। तो उतना ही खर्चा हम कंसिडर करेंगे यहाँ पर, क्योंकि ऑब्वियसली बात है, हमने देखा कि एक्सपेंडिचर के मामले में जहां पर बात आती है जनरल बोरोइंग की, वहां पर हमारा जितना खर्चा लगा उतने पे तो कैपिटलाइज होता है, और वो भी टाइम वेट लगता है वहां पर in case of general borrowing, है ना। स्पेसिफिक बोरोइंग की बात अलग है, पर जनरल बोरोइंग में उतना ही लगता है, और स्पेसिफिक बोरोइंग में भी हम ऑब्वियसली बात है जितना हमारा ओवरऑल खर्चा लगेगा उतना ही तो हम कैपिटलाइज करेंगे, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर और ऑब्वियसली बात है स्पेसिफिक बोरोइंग में हमें उतना ही पैसा मिलता है जितना हमारा खर्चा लगेगा जनरल, क्योंकि वो स्पेसिफिक स्पेसिफिकली बैंक आपको प्रोवाइड करती है उतना लोन, तो वो सारा चीज़ देखती है कि इसका पूरा एस्टिमेट बनता है कि कितना उसका खर्चा लगेगा उसके बेसिस में। तो चलिए हमने लंबा खींच दिया, पर कोई बात नहीं, कमेंसमेंट ऑफ कैपिटलाइजेशन में ये तीन पॉइंट हाईलाइट किया हुआ ध्यान में रखिएगा, बस काम बन जाएगा। Commencement of capitalisation is all clear now. अब आगे हम सस्पेंशन की बात करेंगे, पर उससे पहले मैं आपको समझाऊंगा सीजेशन, क्योंकि दोनों का कनेक्शन है।
तो पहले हम सीजेशन की बात कर लेते हैं। तो सीज कब होगा? कैपिटलाइजेशन का शुरुआत तो पता है कब करेंगे, कमेंसमेंट, ये तो सीख लिया, खर्चा करना, एक्सपेंडिचर, बोरिंग कॉस्ट इनकर करना, एक्टिविटीज चालू कर देना। अब सीज कब करेंगे? जब substantially all the activities are complete, यानी एसेट रेडी फॉर यूज हो गया, जिस पर्पस के लिए हमें एसेट चाहिए उस पर्पस के लिए वो एसेट रेडी फॉर यूज है, तो वहां पर रोक दो। जैसे मुझे पता चला कि जनवरी के एंड तक में मेरा एसेट अब रेडी फॉर यूज हो चुका है, तो उसके बाद का थोड़ा ना जीवन भर तक का आप हमेशा का कैपिटलाइज करते रहोगे बोरिंग कॉस्ट, क्योंकि बोरिंग कॉस्ट लगता है क्वालिफाइंग एसेट पे, और वंस एसेट इज क्वालिफाइड उसके बाद तो उस पर बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं होगा ना। इसलिए सब्सटेंशियली जब सारा एक्टिविटीज कंप्लीट हो जाता है तो हम बोरिंग कॉस्ट को कैपिटलाइज करना रोक देते हैं। उसके बाद का बोरिंग कॉस्ट होगा तो आप क्या करोगे, उसका पीएल में दिखाओ, कैपिटलाइज नहीं कर सकते आप, है ना। तो यहां पर आप देखिए, physical construction complete even though routine administration work continues, example minor modification like decoration etcetera. मान लीजिए मेरा फ्लैट बना रहा हूं मैं, तो फ्लैट बना के मैंने मैक्सिमम कंस्ट्रक्शन वगैरह सब कुछ कर दिया, कोई भी जाकर वहां पर शिफ्ट कर सकता है। अब माइनर मॉडिफिकेशन है, कह रहे कि हम पंखा इस डिजाइन का लगाएंगे, हम अपने वॉल पे वॉलपेपर लगाएंगे, डेकोरेशन करेंगे, झूला लगाएंगे वगैरह वगैरह करेंगे, तो ये सब तो माइनर चीज है, ये सब का तो अंत होगा ही नहीं फिर कभी, क्योंकि फिर तो क्या करेगा डेवलपर, ये सब छोटी छोटी चीजों के चक्कर में बेवकूफ बनाएगा स्टैंडर्ड को और अननेसेसरी बोरिंग कॉस्ट को लगातार चार पांच सालों तक कैपिटलाइज करते ही जाएगा वो। इसलिए कहा गया कि सब्सटेंशियल का मतलब क्या है, मतलब इतना हद तक कंप्लीट हो चुका कि वहां पर मैनेज करके रहा जा सकता है। सब्सटेंशियली 90-95% कंप्लीट, 90-95% वर्ड भी यूज करना ठीक नहीं है, मतलब जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, हाँ चलिए, क्या सब्सटेंशियली का मतलब क्या हो गया, एक फ्लैट बन रहा है तो फ्लैट में रहने के लिए क्या चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह चाहिए, तो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह का काम हो चुका है, पानी वगैरह का काम हो चुका है और बिल्डिंग रेडी हो चुका है, वहां पर जाके कोई रह सकते। हाँ उसके भी अंदर बिस्तर नहीं लगे मान लो, तो वो तो लगा सकते हो ना आप जब चाहो, है ना, और पर्दे नहीं लगे, कर्टेन नहीं लगा, पंखा आप लगा नहीं रहे हो, वो वो सब छोटा छोटा माइनर मॉडिफिकेशन है, आप अपने हिसाब से करना चाहते हो, वो कब करोगे क्या पता। तो इसलिए यहाँ पर minor modification like decoration etcetera इसको कंसिडर नहीं किया जाता। इसलिए कहा गया कि सब्सटेंशियल जब आपका कंप्लीट हो जाएगा सब्सटेंशियली, तो ऐसा सिचुएशन में मान लेंगे कि एसेट का रेडी फॉर यूज हो चुका है, कैपिटलाइजेशन आप क्या कर दो यहाँ पर सीज कर दो। अब यहाँ पर एक और पॉइंट मैं आपको पढ़ाऊंगा, कभी कभी आप देखिएगा कि कंस्ट्रक्शन जो है वो पार्ट्स में कंप्लीट होता है कितने बार। जैसे मैं आपको समझा रहा हूं, मेरा पर्पस है एक बिल्डिंग में पांच फ्लैट बनाने का, और पांच फ्लैट पांच तल्ले में बनेंगे, फर्स्ट फ्लोर पे, second floor, third floor, fourth floor, fifth floor पे। अब क्या हुआ, first floor, second floor, third floor ready for use हो चुका है, लोग वहां जाके बस सकते हैं।
Fourth floor fifth floor ready नहीं हुआ है, लेकिन फोर्थ फ्लोर फिफ्थ फ्लोर का कंस्ट्रक्शन से पहला तीन फ्लोर का कोई लेना देना नहीं है। पहला तीन फ्लोर रेडी हो चुका है, वहां पर लोग जाके बस सकते, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। उसका फोर्थ और फिफ्थ फ्लोर से कनेक्शन नहीं है, मतलब each each floor is capable of operating in the manner intended by the management. तो ऐसे सिचुएशन में इन पार्ट्स हम पहले तीन फ्लोर से रिलेटेड जो भी बोरिंग कॉस्ट है उसका कैपिटलाइजेशन सीज कर देंगे पार्ट्स में। हाँ, चौथा और पांचवा फ्लोर का चलते रहेगा किस्सा। लेकिन सोचिए कितने बार बिल्डिंग ऐसा बनता है जिसका कनेक्शन रहता है एक दूसरे फ्लोर से, यानी फर्स्ट फ्लोर का सेकंड फ्लोर से, सेकंड फ्लोर का थर्ड फ्लोर से कनेक्शन एक दूसरे का। मान लीजिए मैं एक ऑफिस बना रहा हूँ, है ना, मैं बना रहा हूँ अंबानी जी के लिए एक ऑफिस बना रहा हूँ, और अंबानी जी के लिए जो ऑफिस बन रहा है वो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा फ्लोर सारे एक दूसरे से कनेक्टेड है। जब तक पांचों फ्लोर रेडी नहीं होंगे ना तब तक वो कैपेबल नहीं है of operating in the manner intended by the management. तो ऐसा सिचुएशन में पहले तीन फ्लोर अगर रेडी हो भी गए तो भी हम कैपिटलाइजेशन पहले तीन फ्लोर में इन पार्ट्स नहीं रोकेंगे, क्योंकि जब तक और बाकी का दो फ्लोर बनेगा नहीं तब तक हमारा काम बनेगा नहीं। तो कैपिटलाइजेशन चलते रहेगा पांचों फ्लोर पे। तो इसलिए हमें देखना है यहाँ पर, हम यहाँ पर क्या देखना है कि क्या ईच पार्ट कैपेबल है of being used while construction on other parts continue, यानी बाकी अदर पार्ट्स में कंस्ट्रक्शन कंटिन्यू है लेकिन जो हमारा ईच पार्ट है वो कैपेबल है। तो जो कैपेबल मतलब वो रेडी फॉर यूज है, है ना, तो उस पर आप कैपिटलाइजेशन रोक दो जो कैपेबल हो चुका है, और जो नहीं हुआ उस पर आप कंटिन्यू करो। फिर आगे each part is not capable, जैसे यहाँ पर मैंने एग्जांपल आपका लिया था अंबानी जी वाला, अंबानी ऑफिस, है ना, तो ये एक दूसरे से कनेक्टेड है, इंटर रिलेटेड है, समझ में आया? तो कैपिटलाइजेशन सारे फ्लोर पे ही चलते रहेगा, जब until all parts are ready capitalisation सारे फ्लोर पे चलते रहेगा। और यहाँ पर हम कैपिटलाइजेशन रोक सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बस एक छोटा सा डायग्राम बना के दिखा देता हूँ। दो तीन चार पाँच, तो ये फर्स्ट फ्लोर है, ये सेकंड है, ये थर्ड फ्लोर है, फोर्थ फ्लोर है और ये फिफ्थ फ्लोर है, और ये सारे इंडिपेंडेंट फ्लोर्स हैं। और मैं लिख देता हूँ first, second, third floor ready for use है एंड कैपेबल, एक वर्ड चाहिए था, ऑफ बीइंग यूज्ड इंडिपेंडेंटली।
तो यहाँ पर क्या होगा, capitalisation ceases for first second third floor, ठीक है, और capitalisation continues for fourth and fifth floor, इस पे कैपिटलाइजेशन कंटिन्यू रहेगा हमारा।
डिस्क्रिप्शन
और वही अगर इसकी बात करें यहाँ पर हम, यहाँ पर हम कहेंगे एक दो तीन चार पाँच मान लीजिए,
हाँ जी
each floor is not capable
ऊपर sir.
of being used independently,
जी में इमेजेस और डॉट डॉट और एक कीबोर्ड कुछ।
they are interconnected.
हाँ।
ये सारे क्या है, इंटरकनेक्टेड है। In such case even if first second third floor is ready, capitalization do not cease. Capitalization यहाँ पर क्या होगा, कंटिन्यूज होगा for all the floors, capitalization continuous होगा यहाँ पर। तो ये मैंने आपको बस फर्क समझाया। तो सीजेशन ऑफ कैपिटलाइजेशन भी मैंने आपको समझा दिया और कमेंसमेंट भी समझा दिया। अब बस बचा क्या, सस्पेंशन ऑफ कैपिटलाइजेशन। चलिए, सस्पेंशन ऑफ कैपिटलाइजेशन काफ़ी सिंपल है। मतलब देखिए ना, मतलब मान लीजिए मैं कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ तो कमेंसमेंट ऑफ कैपिटलाइजेशन शुरुआत हो गया, मैंने खर्चा एक्सपेंडिचर भी कर दिया, बोरिंग कॉस्ट भी लग रहा है और एक्टिविटीज़ भी चालू कर दिया, तो कमेंसमेंट ऑफ कैपिटलाइजेशन चालू हो गया। अब वो एसेट रेडी फॉर यूज हुआ नहीं, मैंने बीच में ही काम रोक दिया। बीच में मान लीजिए मैंने छः महीने के लिए काम रोक दिया, तो वो क्या हो गया, अगर आप बीच में काम रोक दोगे, वो अभी तक आपका रेडी फॉर यूज हुआ ही नहीं, आप काम रोक दोगे, तो ऐसा सिचुएशन में जो बीच में छः महीने आपने काम रोक दिया है उस पीरियड में कैपिटलाइजेशन सस्पेंड हो जाएगा। अब सोचिए ना, मान लीजिए एक बिल्डिंग को बनने में दो साल लगेगा, मैंने क्या किया, छः महीने काम किए, छः महीने काम रोक दिए, फिर छः महीने काम किए, छः महीने काम रोक दिए, ऐसा करके जो बिल्डिंग दो साल में बनना चाहिए मैंने चार साल लगा दिया बिल्डिंग को बनाने में। तो आप बताइए चार साल तक क्या कैपिटलाइजेशन करने को दे? इसलिए स्टैंडर्ड कहता है कि अगर बीच में आपने काम को रोक दिया है तो जिस पीरियड में आपने काम को रोक दिया है उस पीरियड में कैपिटलाइजेशन नहीं होगा, उस पीरियड में कैपिटलाइजेशन सस्पेंड हो जाएगा। तो उस पीरियड का बोरिंग कॉस्ट का क्या किया जाएगा, उस पीरियड का इंटरेस्ट कॉस्ट या जो भी लग रहा है क्या किया जाएगा, आप उससे पीएल में दिखाओगे, कैपिटलाइज नहीं करोगे। बट कभी-कभी टेम्पररी डिले होता है due to some genuine reason के चलते टेम्पररी डिले होता है, तो वहां पर चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अगर टेम्पररी डिले है और वो जेन्युइन रीजन के चलते हुआ है आपका, तो ऐसा सिचुएशन में कैपिटलाइजेशन नहीं रुकेगा। जैसे मान लीजिए कभी-कभी ऐसा भी होता है कि मान लीजिए, अ, लेबरर्स वगैरह ने हड़ताल कर दिया, जिसके चलते हमारा काम रुक गया है।
काम रुक गया, हमारा डेवलपमेंट रुक गया एसेट का, कुछ कुछ रीजन के चलते, स्ट्राइक वगैरह के चलते हमारा काम रुक गया, लेकिन हम अंदर ही अंदर टेक्निकल काम कर रहे हैं, जो टेक्निकल काम या इससे रिलेटेड काम है वो हमारा चालू, वो हमने रोका नहीं है, तो भी कैपिटलाइजेशन कंटिन्यू रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और या फिर आप देखिएगा जैसे ब्रिज वगैरह हम कुछ कुछ बनाते हैं तो वो मेन रास्ते में बाहर बनते हैं, और उस जिस ज्योग्राफिकल एरिया में वो ब्रिज वगैरह बन रहा है उस एरिया में मान लीजिए अप्रैल मई जून जुलाई के पीरियड में हाई मतलब बहुत बारिश वगैरह होती है, वाटर लेवल्स बढ़ जाता है, जिसके चलते वो बनाना पॉसिबल नहीं है, तो वो जेन्युइन सर्कमस्टेंसेस है। तो ऐसे सिचुएशन में भी हम कैपिटलाइजेशन को सस्पेंड नहीं करेंगे। अब मान लीजिए जम्मू एंड कश्मीर में, कश्मीर में हम कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं और कश्मीर में दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च ये महीना बहुत ठंड होती है, बर्फ गिरता है और वगैरह वगैरह होता है, जिसके चलते कंस्ट्रक्शन होना वहाँ पर उस पीरियड में वहाँ पर पॉसिबल नहीं है, तो वो सारे जेन्युइन केसेस है। तो वहाँ पर उस सिचुएशन में वो जेन्युइन केसेस में कैपिटलाइजेशन सस्पेंड नहीं होगा, कैपिटलाइजेशन हमारा कंटिन्यू रहेगा। तो अभी देखिए मैं आपको समझा देता हूँ। Capitalization of borrowing cost shall be suspended during extended period in which active development of a qualifying asset suspended. That, that is example cost of holding partially completed asset. Asset complete नहीं हुआ, हमने होल्ड करके रखा, हमने काम रोक दिया। बट कैपिटलाइजेशन सस्पेंड नहीं होगा जब टेम्पररी डिले है आपका और वो नेसेसरी पार्ट है for getting the asset ready for its intended use. जैसे आप देखिएगा कि मतलब इन्वेंट्री में मगर मैं वाइन की बात करूँ, विस्की की बात करूँ, तो वहाँ पर वो नेसेसरी पार्ट है उसे होल्ड करना, हालांकि वो रिपीटेटिव बेसिस में होता है और अगर लार्ज क्वांटिटी में बन रहा है तब तो ये Ind as 23 कवर ही नहीं करता, हमने सीखा है। बट और भी कुछ कुछ एसेट होते हैं जिस एसेट को हमें बनाने के बाद उसे रोकना पड़ता है। जैसे ब्रिज वगैरह में भी कभी कभी कुछ कुछ काम होता है कि हमने एक बार कुछ पाइलिंग वगैरह कुछ कुछ किया काम के, उसके बाद हमें कुछ महीने रोकने पड़ते हैं उसे सूखने पर, उसे प्रॉपर बनने पर। तो कभी कभी डिले करना नेसेसरी पार्ट है to get the asset ready, है ना। तो ऐसा सिचुएशन में वो जेन्युइन केस है, इसलिए तो मैंने वर्ड यूज किया जेन्युइन। जेन्युइन केसेस में कैपिटलाइजेशन सस्पेंड नहीं होगा, इन जेन्युइन केसेस में कैपिटलाइजेशन सस्पेंड होगा। तो चलिए ये भी हमने समझा, है ना। और कोई टेक्निकल रीजन के चलते टेम्परेरी डिले होता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारे जेन्युइन केसेस है, कैपिटलाइजेशन सस्पेंड नहीं होगा। तो यहाँ पर अब लिख दीजिए in genuine cases capitalization not suspended. समझ आया? तो चलिए हमने ऑलमोस्ट अब खत्म कर लिया, हमने कंसेप्ट सारे कवर कर लिए। यहाँ पर डिस्क्लोजर में दो डिस्क्लोजर है, बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज कितना अमाउंट हमने बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज किया ड्यूरिंग द पीरियड, पीएल में नहीं दिखाते हुए कैपिटलाइज कितना किया और कैपिटलाइजेशन रेट क्या यूज हुआ ये हमें बताना। अब अदर रेलेवेंट कंसेप्ट में छोटे छोटे पॉइंट है, डिविडेंड से रिलेटेड है, ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट का कैपिटलाइजेशन बोरिंग कॉस्ट है और मैच्योरिंग इन्वेंट्री, ये तीन छोटे छोटे कंसेप्ट है, ये भी हम डिस्कस कर लेंगे, फिर क्वेश्चंस बाकी रहेगा।
तो तीन छोटे छोटे कंसेप्ट है, रेलेवेंट कंसेप्ट्स एक्स्ट्रा से ऐड हुए एंड ये तीनों कंसेप्ट हम वन बाय वन डिस्कस कर लेंगे। पहला डिविडेंड पेएबल ऑन शेयर्स। तो जैसे कि अगर आप डिविडेंड पेएबल है आपका शेयर्स पे, ये भी आप कह सकते हो कॉस्ट ही है कंपनी का, है ना। जैसे कंपनी बोरिंग कॉस्ट कहती है, इसे हम बोरिंग कॉस्ट कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम पैसे ले रहे शेयर होल्डर से, तभी तो उनको डिविडेंड दे रहे हैं। डिवेंचर होल्डर से पैसा लेते हैं उनको इंटरेस्ट देते हैं, बैंक वाले से पैसे लेते हैं उनको इंटरेस्ट देते हैं, वैसे शेयर होल्डर से पैसा लेते तो उनको डिविडेंड देते हैं। और मैंने आपको समझाया था कि मालिक लोग से अगर आप पैसा ले रहे हो और उनको डिविडेंड या कुछ भी दे रहे हो, वो बोरिंग कॉस्ट नहीं माना जाएगा, क्योंकि मालिक लोग अगर पैसे लगा रहे तो वहाँ पर हम उसे बोरिंग कॉस्ट नहीं मानते। तो इसलिए आपको देखना पड़ेगा कि डिविडेंड आप किसे दे रहे हो, इक्विटी शेयर होल्डर को कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। अब इक्विटी शेयर होल्डर को अगर डिविडेंड दिया जा रहा है तो वो तो कभी भी कैपिटलाइज नहीं होगा, वो तो स्कोप से ही बाहर है, हमने सीखा हुआ है। अब बात आती है प्रेफरेंस शेयर होल्डर की, वहां पर भी मैंने आपको समझाया था प्रेफरेंस शेयर होल्डर में हमें देखना है कि वो क्लासीफाई क्या हुआ है। जैसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में पढ़ते हैं, अगर प्रेफरेंस शेयर क्लासीफाई हुआ है इक्विटी तब तो मालिक लोग हैं और उन्हें डिविडेंड दिया जाएगा तो कोई बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं होगा। बट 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 अगर प्रेफरेंस शेयर्स क्लासीफाई होता है फाइनेंशियल लायबिलिटी तब तो वो बाहर वाले लोग हैं, फाइनेंशियल लायबिलिटी अगर क्लासीफाई हो गया, बाहर वाले लोग हैं, मालिक लोग नहीं, बाहर वाले लोग हैं, और तब ये बोरिंग कॉस्ट का डेफिनेशन को मीट करेगा और such dividend payable can be capitalise as borrowing cost. ये हमने पहले भी सीख लिया था यहाँ पर, बस वापस यहाँ पर डिस्कस कर लिया। अब नेक्स्ट है capitalising borrowing cost in group financial statements, ये भी मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा। मान लीजिए ए लिमिटेड है, ये बी लिमिटेड है और ये पेरेंट है, ये सब्सिडरी कंपनी है। A limited B limited, A limited ने बोरो किया फिफ्टी लाख रुपीस बैंक से, ए लिमिटेड ने बोरो किया फिफ्टी लाख रुपीस और बी लिमिटेड को पैसे दे दिए। ए लिमिटेड ने बोरो किया फिफ्टी लाख रुपीस और बी लिमिटेड को पैसे दे दिए। बी लिमिटेड को कोई उधार वगैरह नहीं दिया, बी लिमिटेड को ऐसे पैसे दिए और बी लिमिटेड क्या कर रहा है, इस पे मान लीजिए एसेट डेवलप कर रहा है, क्वालिफाइंग एसेट डेवलप कर रहा है, है ना। तो हमने देखा था कि कैपिटलाइजेशन होने के लिए क्या करना पड़ेगा, बोरिंग कॉस्ट इनकर होना पड़ेगा, एक्सपेंडिचर इनकर होना पड़ेगा, है ना, और साथ साथ एक्टिविटीज होना पड़ेगा। तो यहाँ पर अब देखिए बोरिंग कॉस्ट क्या बी लिमिटेड का लगेगा? नहीं, बोरिंग कॉस्ट तो ए लिमिटेड का लगेगा, बी लिमिटेड का तो बोरिंग कॉस्ट लगेगा नहीं, क्योंकि बी लिमिटेड एसेट डेवलप कर रहा है, एग्री कर रहा हूँ। तो बी लिमिटेड का मान लेते मान लेते एक्सपेंडिचर भी हो रहा है क्योंकि बी लिमिटेड एसेट डेवलप कर रहा है। पर क्या बी लिमिटेड ने फंड्स बोरो किए? जी नहीं, बी लिमिटेड ने फंड्स बोरो नहीं किए, तो बी लिमिटेड का बोरिंग कॉस्ट इनकर नहीं होगा, क्योंकि फंड्स बोरो किया ए लिमिटेड ने, ए लिमिटेड का बोरिंग कॉस्ट इनकर होगा, बट ए लिमिटेड का एक्सपेंडिचर नहीं हो रहा क्योंकि ए लिमिटेड डेवलप नहीं कर रहा है। तो इसलिए जब सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात आएगी, जब अलग अलग ए लिमिटेड अलग बी लिमिटेड अलग अपना अपना सेपरेट और इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे, तब तो ये बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बी लिमिटेड ने डेवलपमेंट किया है पर बोरोइंग कॉस्ट इसका नहीं लग रहा, और ए लिमिटेड का बोरोइंग कॉस्ट लग रहा है तो ये डेवलप नहीं कर रहा। लेकिन जब बात है कि ग्रुप की कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, तो ये दोनों एंटिटी को एक ही माना जाता है। ए और बी अलग अलग नहीं, ए और बी एक ही, एक ही एंटिटी माना जाएगा, ग्रुप एंटिटी माना जाएगा। तो ऐसे ग्रुप अगर मैं देखूं तो ये पूरा एक ग्रुप है। क्या ग्रुप बोरो कर रहा है? जी हाँ, ग्रुप बोरो कर रहा है, क्योंकि दोनों एंटिटी विद इन द ग्रुप है। ग्रुप बोरो कर रहा है और ग्रुप क्वालिफाइंग एसेट डेवलप कर रहा है, तो ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कैपिटलाइज हो जाएगा, पर individual and separate financial statement में कैपिटलाइज नहीं कर सकते हम। तो ये चीज आपको समझना है। तो देखिए यहाँ पर borrowings taken by one company within the group and qualifying assets developed by another company within the group. Borrowing कोई और कंपनी कर रही है, क्वालिफाइंग एसेट डेवलप कोई और कंपनी कर रही है, तो ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में तो दोनों एंटिटी को एक ही सेम माना जाएगा, वहां तो कैपिटलाइज कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। But own financial statement that is separate और इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कैपिटलाइजेशन नहीं होगा, क्योंकि since another company who develop didn't incur borrowing cost, क्योंकि बी लिमिटेड का बोरोइंग कॉस्ट नहीं लग रहा है, बी लिमिटेड से डेवलप करी इसका बोरोइंग कॉस्ट नहीं लग रहा। तो ये हमने समझा यहाँ पर, आई होप आपको ये समझ में आया। लेकिन कितने बार इंट्रा ग्रुप बोरोइंग होता है, इंट्रा ग्रुप बोरोइंग भी मैं आपको समझा देता हूँ। ए लिमिटेड, बी लिमिटेड, यहाँ पर ये पेरेंट है और ये सब्सिडरी है। तो ए लिमिटेड ने क्या किया, बी लिमिटेड ने बोरो किया 50 lakh from A limited. B limited ने 50 लाख बोरो किया ए लिमिटेड से। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए, क्या बी लिमिटेड बोरो कर रहा है? जी हाँ, बी लिमिटेड बोरो कर रहा है 50 लाख रुपीस फ्रॉम ए। और बी लिमिटेड अगर मान लीजिए क्वालिफाइंग एसेट डेवलप कर रहा है, मतलब एक्सपेंडिचर इनकर कर रहा है और एक्टिविटीज भी अगर ये कर रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में बी लिमिटेड इंडिविजुअली सोचिए आप, इंडिविजुअल ए को भूल जाइए, सिर्फ और सिर्फ बी लिमिटेड को सोचिए। क्या B limited individual financial statement में, इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या बी लिमिटेड फंड्स बोरो कर रहा है? अभी ए अलग है, बी अलग है। क्या ए से बी बोरो कर रहा है? हाँ, बी बोरो कर रहा है। क्या बी क्वालिफाइंग एसेट डेवलप कर रहा है? जी हाँ, वो एक्सपेंडिचर भी कर रहा है। क्या एक्टिविटीज कर रहा है? जी हाँ। तो बी लिमिटेड अपने इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कैपिटलाइज करेगा। Intra group borrowing within the group borrow किया, कैपिटलाइज करेगा किसमें? इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ए अलग है, बी अलग है, तो बी ने ए से बोरो किया, यहाँ पर विद इन द ग्रुप की बात नहीं हो रही क्योंकि इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, तो यहाँ पर कैपिटलाइज होगा। लेकिन जब सीएफएस की बात आएगी तो सीएफएस में ए और बी एक ही इंसान है, तो यहाँ पर बोरोइंग माना ही नहीं जाएगा। अगर बी ए से पैसा लेता है तो वो बोरोइंग माना ही नहीं जाएगा, क्योंकि ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बी अगर ए से पैसा ले रहा है तो विद इन द ग्रुप पैसा ले रहा है, अपना ही पैसा माना जाएगा। तो यहाँ पर बोरोइंग कंसीडर नहीं किया जाएगा। अगर बोरोइंग कंसीडर ही नहीं किया जाएगा तो कैपिटलाइजेशन भी नहीं होगा।
तो यहाँ पर कैपिटलाइजेशन ही हुआ। तो देखिए दोनों एग्जाम्पल में फर्क है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ए लिमिटेड बी लिमिटेड को पैसे दे रहा है, पर ए लिमिटेड बाहर से बोरो कर रहा है। मान लीजिए ए बी को पैसे दे भी रहा है, तो ये विद इन द ग्रुप की अगर बात आएगी तो विद इन द ग्रुप में हम कहेंगे कि क्या विद इन द ग्रुप बोरो भी हो रहा है, बाहर से, बाहर वाले से बोरो कर रहा है, और विद इन द ग्रुप डेवलपमेंट भी हो रहा है, है ना, खर्चा भी हो रहा है, तो विद इन द ग्रुप कैपिटलाइजेशन हो गया आपका, है ना। लेकिन इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हम कहेंगे बी लिमिटेड खर्चा तो कर रहा है पर बोरो नहीं कर रहा, तो इसलिए हम कैपिटलाइज नहीं करने को दे रहे। बट यहाँ पर, यहाँ पर बी ए से बोरो कर रहा है, बी ए से यहाँ पर क्या कर रहा है, बोरो कर रहा है फंड्स यहाँ पर, तो बी अपना इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अपना कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, इसलिए इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में तो कैपिटलाइज होगा, लेकिन ऐसे ग्रुप कोई बोरोइंग नहीं हो रहा, बाहर से कोई बोरोइंग हो रहा है क्या यहाँ पर, ऐसे ग्रुप बोरोइंग नहीं हो रहा है, तो ऐसा सिचुएशन में यहाँ पर कैपिटलाइज नहीं होगा। इससे रिलेटेड एक इलस्ट्रेशन है, वो हम डिस्कस कर लेंगे, आपका और क्लियर हो जाएगा। चलिए अब एक और पॉइंट है, एग्जाम्पल पॉइंट नंबर थ्री, ये भी हम डिस्कस कर लेते हैं। कोई कोई मैच्योरिंग इन्वेंट्रीज होते हैं जहां पर पीरियड ऑफ प्रोडक्शन कब एंड हो रहा है डिटरमाइन करना मुश्किल हो जाता है। जैसे कि अगर आपने कभी वाइन विस्की अगर आपने कभी ट्राई किया तो आपको पता होगा कि वहाँ पर हम देखते हैं कि जैसे हंड्रेड पाइपर्स वगैरह आता है, वो आता है seven years old, twelve years old, fourteen years old, अलग अलग मतलब मैच्योरिटी का इन्वेंट्रीज होता है, है ना, वाइन वगैरह में। तो वही किस्सा है। तो मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैं हंड्रेड पाइपर्स एक बना रहा हूँ, ये वाइन का नाम है, हंड्रेड पाइपर्स में बना रहा हूँ। मान लीजिए मुझे सात साल पुराना करके, सेवन ईयर्स पुराना करके मुझे बेचना है, तो मेरा मैच्योरिटी कब हो जाएगा, वो, वो इन्वेंट्री कब मैच्योर हो जाएगा, वो कब रेडी फॉर यूज हो जाएगा, आफ्टर सेवन ईयर्स। अब कोई दूसरा एंटिटी है वो बारह साल के बाद उसे बेचेगा, तो उसके लिए मैच्योरिटी पीरियड कितना है, ट्वेल्व ईयर्स है, है ना। तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि कब मैच्योर होगा आपका, कब मैच्योर होगा, कब रेडी फॉर यूज होगा, ये अलग अलग केस में अलग अलग हो सकता है, और उसी के अकॉर्डिंगली आपको क्या करना है, बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज करना है। चलिए मैं पढ़ा देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखिए, maturing for maturing inventories it is sometimes difficult to determine when period of production ends, that is when inventories are being held for sale as opposed to being held to mature. तो जैसे कि यहाँ पर मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, ये सेवन ईयर्स है, यहाँ पर ट्वेल्व ईयर्स है, है ना, वाइन की बात हो रही है। माइट भी ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर, यहाँ पर तो हेल्ड टू मैच्योर है, फर्स्ट है सेवन ईयर्स तो मैं कहूँगा हेल्ड टू मैच्योर है। अब जो एंटिटी सेवन ईयर्स के बाद बेचती है तो उसके लिए यहाँ पर हेल्ड फॉर सेल हो जाएगा, और हेल्ड फॉर सेल हो गया उस एंटिटी के लिए तो वो कैपिटलाइजेशन रोक देगी फिर, है ना। लेकिन कुछ एंटिटी के लिए इसके बावजूद भी यहाँ पर भी क्या रहेगा, हेल्ड टू मैच्योर रहेगा, क्योंकि वो 12 इयर्स तक करेंगे कंटिन्यू, और यहाँ पर भी हेल्ड टू मैच्योर रहेगा, यहाँ पर उनका हेल्ड फॉर सेल आएगा। तो मैं पता है जब तक हेल्ड फॉर सेल नहीं आता तब तक आपका एसेट रेडी फॉर यूज नहीं हुआ है, तब तक आप कैपिटलाइज कर सकते हो। लेकिन once asset ready for use हो गया, हेल्ड फॉर सेल हो गया, तो आप कैपिटलाइज स्टॉप कर दोगे। तो यहाँ पर हमें डिटरमाइन करना पड़ता है कि आपका हेल्ड टू सेल कब होने वाला है ना, और जब तक नहीं होगा तब तक आप कैपिटलाइज कर सकते हैं। पर कभी-कभी कुछ-कुछ केसेस में ये डिटरमाइन करना पॉसिबल नहीं होता, डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर पाते कि कब हेल्ड फॉर सेल होगा, कब हेल्ड टू मैच्योर होगा, डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर पा रहे। तो ऐसे सिचुएशन में जब डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर पा रहे तो आप उसे हेल्ड फॉर सेल ही मानिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पर 7 ईयर्स में यहाँ पर एदर आपका ये हेल्ड फॉर सेल हो जाएगा या कंटिन्यू हेल्ड टू मैच्योर होगा। अगर हेल्ड फॉर सेल हो गया तो कैपिटलाइजेशन सीज हो जाएगा, अगर हेल्ड टू मैच्योर या कंटिन्यू चला है तो कैपिटलाइजेशन कंटिन्यू होगा। लेकिन मान लीजिए अगर आप डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर पा रहे, नो डेमोन्स्ट्रेशन, आप नहीं पता कर पा रहे कि ये हेल्ड टू मैच्योर अभी स्टिल चल रहा है कि ये रेडी फॉर यूज हो चुका है, अगर डेमोन्स्ट्रेशन नहीं कर पा रहे, आप पता नहीं कर पा रहे, नहीं बता सकते, तो स्टैंडर्ड कहता है चलो ठीक है आप नहीं बता सकते तो हम ये डीम मान लेंगे कि हेल्ड फॉर सेल है और आपको कैपिटलाइजेशन रोकना पड़ेगा। डीम मान लिया जाएगा क्या, इन्वेंट्री से डीम मान लिया जाएगा हेल्ड फॉर सेल और कैपिटलाइजेशन क्या होगा, सीज हो जाएगा। तो चलिए उम्मीद है हमने कंसेप्ट सारे ऑल टुगेदर अच्छी तरीके से समझ लिया है, सारा कंसेप्ट मैंने क्लियर कर दिया है। टेलीग्राम में इसका पीडीएफ भी है और गूगल ड्राइव लिंक में भी इसका पीडीएफ है, उस गूगल ड्राइव के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैं डालने की कोशिश करूंगा जहां पर सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे और टेलीग्राम में भी मिलेगा आपको। टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, वहां पर भी काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलता है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। तो यहाँ पर हमने कंसेप्ट सारे कवर कर लिए। अब हम कुछ कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, फटाफट डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन बैंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में हमारा क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा एंड हम वहाँ से स्टार्ट करेंगे। फिर कुछ कुछ क्वेश्चंस मैं आपको बता दूं, मैंने ऑलरेडी करा दिया आपको, मैंने एग्जाम्पल्स कराए थे ना दो, स्पेसिफिक बोरिंग का, जनरल बोरिंग का, उस एग्जाम्पल के अंदर अब जैसे देखिए इलस्ट्रेशन 5 मुझे कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पर फिर भी मैं फटाफट एक बार इसे गो थ्रू करवा दूंगा। थ्योरी क्वेश्चन मैं नहीं कराऊंगा, थ्योरी क्वेश्चन आप खुद कर लीजिएगा, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, मैं सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चन करूंगा, एग्जाम में भी यही आने का रहता है। तो इलस्ट्रेशन 5 अभी हम डिस्कस कर लेंगे। इलस्ट्रेशन 6 का फैक्ट्री बिल्डिंग वाला पार्ट मैंने ऑलरेडी करा दिया एग्जाम्पल में, स्पेसिफिक बोरिंग वाले एग्जाम्पल में मैंने ऑलरेडी कराया था, इसी का डेटा लेके मैंने करा दिया था, आप रिलेट कर सकते हो। कहाँ पर है मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
ये वाला, ये जो हमने किया था ना, हमने थोड़ा एग्जाम्पल बदल दिया था, आपका वहाँ का आंसर अलग होगा, एग्जाम्पल थोड़ा डेटा बदल बदल दिया गया है। आप अब ये क्वेश्चन कर पाओगे ये एग्जाम्पल करने के बाद। इलस्ट्रेशन 6 आराम से हो जाएगा। और इलस्ट्रेशन 8 भी मैंने सेम टू सेम डेटा लेके सेट कराया था पूरा, तो इलस्ट्रेशन 8 भी मैंने जनरल बोरिंग में करवा दिया था। जनरल बोरिंग के एग्जाम्पल में मैंने इलस्ट्रेशन 8 ऑलरेडी करवा दिया आपको। एंड अभी हम जैसे कि, अ, डिस्कस करेंगे प्रैक्टिकल क्वेश्चन पहले डिस्कस करना चाहता हूँ मैं सारा। चलो टेस्ट योर नॉलेज में ही हम आएंगे। टेस्ट योर नॉलेज में पहले प्रैक्टिकल क्वेश्चन में आएंगे। तो पहले मैं आपको क्वेश्चन नंबर 2 कराऊंगा टेस्ट योर नॉलेज का, ताकि सारे प्रैक्टिकल एक बार कवर हो जाए। क्वेश्चन नंबर 2 डिस्कस करते हैं फटाफट से। एक्स लिमिटेड एक ट्रेजरी डिपार्टमेंट है जिसने अरेंज किया funds for all the requirements of the company including funds for working capital and expansion programme. 31 March 2002 को कंपनी ने कंस्ट्रक्ट किया qualifying asset and incur the following expenses. देखिए 1 जुलाई को इतना खर्चा किया और 1 दिसंबर को 2,50,000, 3 लाख खर्चा किया। The details of borrowing and interest thereon are as under. तो यहाँ पर बता दें लॉन्ग टर्म लोन लिया हुआ है 10 लाख रुपीज़ का, वर्किंग कैपिटल लोन लिया हुआ है 5 लाख रुपीज़ का, और इस पर इंटरेस्ट इतना दे रहे इन्होंने बता दिया। तो देखिए यहाँ पर कोई स्पेसिफिक बोरिंग कॉस्ट का जिक्र नहीं, इन्होंने ये नहीं बोला कि कंस्ट्रक्शन क्वालिफाइंग कंस्ट्रक्शन करने के लिए हमने कोई लोन लिए है ना, लॉन्ग टर्म लोन इनका लिया हुआ है, कोई ये सब डिटेल्स ऑफ बोरिंग है, मतलब यहाँ पर कोई भी स्पेसिफिक बोरिंग का जिक्र नहीं है, मतलब ये जनरल बोरिंग का केस है। और जनरल बोरिंग में हम क्या करते हैं कि वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट निकालते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर आपका रेट अलग है, यहाँ पर देखिए 10 लाख में 1 लाख इंटरेस्ट लग रहा है, मतलब 10% का रेट है, और नीचे 5 लाख रुपीज़ के लोन में 65,000 लग रहा है, मतलब 13% का इंटरेस्ट है। तो देखा जाए तो इधर 13% पड़ रहा है और इधर 10% पड़ रहा है, तो हम दोनों नहीं लेते, हम दोनों का एक एवरेज लेते हैं, वेटेड एवरेज। तो वेटेड एवरेज निकालना मैंने आपको समझाया था, है ना, या तो ऐसे भी निकाल सकते हो वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट, जैसे मैंने रेट निकाल लिया 65,000 पड़ रहा है इंटरेस्ट 5 लाख में, मतलब 13% ही तो हुआ, 65,000 डिवाइड बाई 5 लाख कर लीजिए आप, है ना। तो ये कैसे निकालोगे आप? आप बोलोगे 10% मेरा इंटरेस्ट लग रहा है एक जगह पे और एक जगह पे 13% लग रहा है। 10% लग रहा है जहाँ पर आपका बोरोइंग कितना है 15 लाख है दोनों मिला के, और दोनों मिला के 15 लाख है, लॉन्ग टर्म में 10 लाख है, इसमें 10 लाख है और इसमें 5 लाख है। टोटल कितने हैं? आउट ऑफ 15 लाख 10 लाख इधर बोरो किए और आउट ऑफ 15 लाख 5 लाख इधर है। तो यहाँ पर 10% इंटू टेन बाई फिफ्टीन यानी 2/3 हो गया, तो ये 6.67% आएगा, करके देख लीजिए आप। और इधर प्लस 13 का आपका वन बाई फाइव यानी आपका फोर एट पॉइंट सिक्स सिक्स आएगा, ये भी 14 यानी 15.25 समथिंग आ रहे क्या, नहीं नहीं, ये फाइव बाई फिफ्टीन है ना, तो आपका फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर पॉइंट थ्री थ्री आएगा, यानी सिक्स टेन इलेवन परसेंट आएगा आपका। एक तो आप इलेवन परसेंट ऐसे निकाल सकते हो, दूसरा आप सिंपल वे में निकाल सकते थे। यहाँ पर आप कहते कि इंटरेस्ट मेरा टोटल खर्चा पड़ रहा है दोनों मिला के वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड और लोन मेरा फिफ्टीन लाख का है, तो यानी इलेवन परसेंट मेरा एवरेज बन रहा है। तो आप ऐसे निकालिए या फिर आप ऐसे निकालिए, ये सिंपल वाला, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मुझे पता चल गया इलेवन परसेंट मेरा रेट है, वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट। अब मैं खर्चा, जबकि जनरल बोरिंग है तो जनरल बोरिंग में हम खर्चा कैसे लगाएंगे, चलिए मैं ये मिटा देता हूँ ताकि आपको मैं समझा सकूँ यहाँ पर लिखा के। देखिए हमारा कॉस्ट कितना लग रहा है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड जुलाई पे लगा है, रेट तो हम इलेवन परसेंट यूज़ करेंगे, तो जुलाई पे खर्चा किया आपने, जनरल बोरिंग है तो टाइम पीरियड लगेगा, जुलाई से लेकर मार्च तक कितना महीना होता है, नाइन मंथ्स, नाइन बाई ट्वेल्व होगा, है ना। पूरे साल भर का थोड़ा कैपिटलाइज करेंगे, जुलाई से स्टार्टिंग हुआ, जुलाई से मार्च, और प्लस इसके अलावा थ्री लाख फर्स्ट दिसंबर को हुआ आपका खर्चा, यानी चार महीना हुआ ना, into eleven percent into four by twelve, तो ये आपका आएगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का इलेवन परसेंट कितना होता है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, है ना, और इसका थ्री बाई ट्वेल्व कर लेंगे हम लोग तो टू जीरो सिक्स टू फाइव आएगा ये, और ये आ जाएगा आपका thirty three thousand eleven thousand, three one six two five आएगा आपका। तो borrowing cost three one six two five capitalise करेंगे और ये फिफ्टीन लाख भी कैपिटलाइज होगा, ये आपका इंड एस सिक्सटीन के हिसाब से फिफ्टीन लाख कैपिटलाइज हो जाएगा आपका। कंस्ट्रक्शन ऑफ एसेट है तो एसेट का टोटल वैल्यू क्या बन जाएगा, यानी मान लीजिए पीपीई है तो पीपीई फिफ्टीन लाख का तो हमने खर्चा किया, नहीं नहीं सॉरी सॉरी फिफ्टीन लाख खर्चा थोड़ा ना किया, गलत हो गया, ये रहा five lakh fifty thousand, two lakh fifty thousand और थ्री लाख खर्चा किया ना, तो कंस्ट्रक्शन का खर्चा PPE five lakh fifty thousand plus borrowing cost भी इसमें जुड़ जाएगा, कैपिटलाइज होगा three one six two five, five eight one six two five total PPE का वैल्यू हो जाएगा। और भी इंटरेस्ट लगा आपका, बाकी का इंटरेस्ट कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा आपका, क्योंकि इंटरेस्ट तो मेरा पूरा साल भर के लगेगा ना इसमें, तो जो रिमेनिंग इंटरेस्ट मेरा लगेगा वो कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर टू मैंने आपको करा दिया। क्वेश्चन नंबर थ्री कराऊंगा, इसका एक सेपरेट वीडियो भी यूट्यूब में है जहां पर मैंने दो सेपरेट यानी एमटीपी में एक अलग तरीके से किया हुआ है, बस फर्क इतना, एक जगह में पर एनम किया हुआ है, एक जगह में फोर मंथ्स का किया हुआ है। तो ये थ्री जो है अलग अलग दोनों मैंने यूट्यूब में डाला हुआ है, लिंक दे दूंगा आपको, आप वहां से दोनों का एनालिसिस कर लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा एकदम।
नेक्स्ट हम करेंगे अभी क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कराता हूँ, अच्छा क्वेश्चन है ये। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन फोर। के लिमिटेड कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं नया building at a cost of rupees seven lakh. Seven lakh का एस्टिमेटेड कॉस्ट लगेगा इसका। टू फाइनेंस द कंस्ट्रक्शन इसने स्पेसिफिक लोन भी लिया है टू लाख रुपीज़ का। खर्चा लगेगा सेवन लाख, पर इसने स्पेसिफिक लोन टू लाख के लिए फ्रॉम ए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, और इसका एग्जिस्टिंग लोन भी चल रहा है। ये आपका जनरल लोन्स हो गई है। सेवन लाख और नाइन लाख का देख रहे हो, ट्वेल्व परसेंट और इलेवन परसेंट करके। खर्चा कितना हो रहा है देखिए, ये रहा खर्चा हो रहा है फाइव पॉइंट फाइव सिक्स सेवन, इसने एट सेवन बोला लेकिन एट लाख खर्चा हो गया इसका, एट लाख का खर्चा हो गया यहाँ पर। The construction of the building was completed by thirty first January two thousand two. तो मेरी बात सुनिए, यहाँ पर ये एसेट रेडी फॉर यूज हो गया, तो यहाँ पर कैपिटलाइजेशन क्या होगा, सीज हो जाएगा। थर्टी फर्स्ट जनवरी, बिकॉज इस दिन ये रेडी फॉर यूज हो गया तो इस दिन सीज हो जाएगा। अब देखिए स्पेसिफिक लोन का तो रेट है नाइन परसेंट, आपको दिख रहा है स्पेसिफिक लोन जो हमने टू लाख का लिया है इस पे नाइन परसेंट है। बाकी जनरल लोन पे आपको अलग अलग ट्वेल्व परसेंट और इलेवन परसेंट दिख रहा है। तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, आपको एक वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट निकालना पड़ेगा जनरल लोन के लिए। कैसे निकालोगे, ट्वेल्व परसेंट सेवन लाख वाले पे और इलेवन परसेंट लग रहा है नाइन लाख वाले पे, टोटल दोनों मिला के कितना सिक्सटीन लाख है। तो ratio seven lakh by sixteen lakh, nine lakh by sixteen lakh का रेशियो पे हमारा आ जाएगा। एंड इसका मैंने कैलकुलेशन नीचे किया हुआ है, आपका आएगा eleven point four three seven five percentage, ये हमारा आ चुका। तो हमें पता है स्पेसिफिक लोन का रेट है नाइन परसेंट और जनरल बोरिंग का रेट है वेटेड एवरेज eleven point four three seven five percentage. तो मैंने लिख भी दिया था कि चलो ठीक है, ये देखिए स्पेसिफिक लोन का नाइन परसेंट है और जनरल वाले का eleven point four three five percent, four three seven five percent है। अब देखिए हमने खर्चा किया ये सारा, ये खर्चा किया अप्रैल में, ये खर्चा किया अगस्त में, ये अक्टूबर में खर्चा किया, ये जनवरी में खर्चा किया। ध्यान रखिएगा सबसे पहले स्पेसिफिक लोन वाले को यूज़ किया जाता है कैपिटलाइजेशन करने के लिए, ये स्पेसिफिकली लिया हुआ है, है ना, कितना लिया हुआ है, टू लाख रुपीस लिया हुआ है। तो ये देखिए हमने two lakh rupees specific loan लिया हुआ है इस कंस्ट्रक्शन को करने के लिए, यहाँ पर जो लिखा हुआ है। तो ये जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हम मानेंगे स्पेसिफिक लोन से हमने यूज़ कर लिया one lakh fifty thousand, fifty thousand बचा ना, टू लाख में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड यहाँ यूज़ कर लिया और यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड स्पेसिफिक से यूज़ हो गया और रिमेनिंग वन लाख फिफ्टी थाउजेंड क्या होगा, जनरल से यूज होगा यहाँ पर। समझ आ रहा है ना आपको, क्योंकि पहला दो लाख रुपया स्पेसिफिक से यूज होगा, बाकी ये भी जनरल, ये भी जनरल से यूज होगा। स्पेसिफिक में आपको याद है टाइम पीरियड नहीं लगता, स्पेसिफिक में पूरा आपका वंस कैपिटलाइजेशन कमेंस हो जाएगा आपका, जब तक वो रेडी फॉर यूज नहीं होगा तब तक आपका खर्चा कैपिटलाइज होगा। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमने खर्चा किया है, ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज होगा किस रेट पे, स्पेसिफिक बोरिंग वाले पे, स्पेसिफिक वाले पे कितना, नाइन परसेंट। कितना पूरा साल भर का, जी हाँ पूरे साल भर का ले सकते, बट रुकिए ना, जनवरी को तो आपने एसेट को रेडी फॉर यूज कर दिया, तो अप्रैल से लेके जनवरी तक, अगर मान लीजिए एसेट रेडी फॉर यूज नहीं होता तो अप्रैल से मार्च पूरा जाता, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अप्रैल से जनवरी ही ले सकते हैं, यानी टेन मंथ्स ले सकते हैं, क्योंकि जनवरी को तो एसेट रेडी हो गया। अब रेडी होने के बाद भले स्पेसिफिक या जनरल थोड़ा ना कैपिटलाइज होगा, तो टेन मंथ्स होगा यहाँ पर। अब देखिए नेक्स्ट वाले पे, नेक्स्ट वाले पे फिफ्टी थाउजेंड जो है स्पेसिफिक का है, तो फिफ्टी थाउजेंड स्पेसिफिक का है, तो यहाँ पर भले ही ये अगस्त को आपने खर्चा किया, टाइम पीरियड मैटर नहीं करेगा। हम यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड वाले के लिए अप्रैल बिगिनिंग, जिस दिन से कैपिटलाइजेशन कमेंस होगा उसी दिन से हम कैपिटलाइज करेंगे, क्योंकि स्पेसिफिक में मैंने आपको समझाया था टाइम पीरियड नहीं देखेंगे, but once ready for use तब तो स्टॉप होगा, तो फिफ्टी थाउजेंड के लिए टेन मंथ्स होगा। लेकिन जो बाकी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है ये तो जनरल है, जनरल में टाइम पीरियड लगता है, तो जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है उस पर क्या होगा, अगस्त से लगेगा, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, अगस्त से लेके जनवरी, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, यानी सिक्स मंथ्स होगा यहाँ पर, क्योंकि जनरल बोरिंग में टाइम पीरियड लगेगा। तो ये देखिए ना, एक ही सेम वाले में, इसी वाले में अगस्त में हुआ, फिफ्टी थाउजेंड वाले में पूरा अप्रैल से जनवरी तक लिया, क्योंकि अप्रैल को कैपिटलाइजेशन कमेंस हो रहा है, टाइम पीरियड नहीं देखेंगे। जनवरी इसलिए लिया क्योंकि यहाँ पर कैपिटलाइजेशन सभी का सीज हो जाएगा, लेकिन जनरल वाले में अगस्त से लिया क्योंकि खर्चा अगस्त में हुआ है, और ये वाला भी जनरल है तो यहाँ पर अक्टूबर से लेके जनवरी यानी फोर मंथ्स होगा। ये जनवरी को है तो ये एक महीना ही होगा, ओनली वन मंथ्स होगा। तो इस तरीके से हम कैपिटलाइजेशन करेंगे। तो देखिए नीचे मैंने लिखा हुआ है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आपका स्पेसिफिक से जाएगा, स्पेसिफिक का रेट है नाइन परसेंट, अप्रैल से लेके जनवरी है ना, क्योंकि जनवरी को कैपिटलाइजेशन सीज हो जाएगा, इतना आया। दूसरा फिफ्टी थाउजेंड जो है ये भी आपका अप्रैल से जनवरी, भले आपने अगस्त को खर्चा किया पर ये अप्रैल से ही आपका कैपिटलाइज होगा क्योंकि स्पेसिफिक बोरिंग का केस है, है ना।
अप्रैल टू जनवरी है, बिकॉज स्पेसिफिक बोरोइंग। समझ आया? हमने निकाल लिया 9%, टेन बाई ट्वेल्व दोनों में लिया, ये हो गया। अब जो जनरल वाला है, बाकी का जो 1,50,000 इसमें था ना, है ना, 2 लाख में से 1,50,000 जनरल वाला था, इस 1,50,000 में जनरल वाला रेट लगेगा 6 महीने का, अगस्त से लेके जनवरी। फिर ये 3,50,000 में अक्टूबर से जनवरी 4 महीना लगेगा जनरल का रेट, है ना, और ये 1 लाख पे सिर्फ 1 महीना लगेगा जनरल का रेट पे। तो ये देखिए, ये बोरिंग कॉस्ट हमारा सारा मिला के हो रहा है इतना, ये दोनों मिला के, यानी इतना का बोरिंग कॉस्ट हम कैपिटलाइज करेंगे। पूरा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ मैं, रिवीजन करा रहा हूँ यहाँ पर, तो उम्मीद मत कीजिएगा कि सर पूरा डिटेल में कराइए यहाँ पर, उसके लिए बहुत लंबा समय लगेगा, तो आपको रिवीजन की तरह ही समझना है इसको। सो क्वेश्चन 4 मैंने समझा दिया। एंड आप एंट्री चाहो तो पास कर सकते हो, ऑल्टरनेटिव एंट्री भी यहाँ पर। ये देखिए बिल्डिंग का जो खर्चा 8 लाख लगा, तो ये तो एज पर ind as 16 8 लाख तो खर्चा कैपिटलाइज हो गई, और बोरिंग कॉस्ट भी इतना कैपिटलाइज होगा, मतलब जो 8 लाख रुपीस आप खर्चा करोगे ये भी तो कैपिटलाइज होगा एज पर ind as 16, है ना। और बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज कितना होगा, 37874, तो दोनों मिला के हो गया ना 837875 है, 837874 एक ही बात हो गया, यानी बिल्डिंग पे जाएगा 837875, पैसा दिया 8 लाख और बाकी इंटरेस्ट पेएबल, इंटरेस्ट भी दे दिया तो बैंक में चला जाएगा वो। चलिए ये क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट हम करेंगे अभी क्वेश्चन 5 भी करा देता हूँ। चलिए क्वेश्चन 5 भी फटाफट कर लेते हैं। ये क्वेश्चन भी काफ़ी सिंपल है। फर्स्ट अप्रैल को एंटिटी ए ने कंस्ट्रक्शन करना चाहा बिल्डिंग, 22 लाख रुपीस लगेगा। Land under the, under the building separate है और is not a part of the qualifying asset, चलो बोल दिया क्वालिफाइंग नहीं, नहीं है। बिल्डिंग कंप्लीट हुआ at the end of March, March के एंड में कंप्लीट हुआ है और फर्स्ट अप्रैल की बात कर रहे हैं, यानी मार्च एंड में कंप्लीट हुआ है यहाँ पर। और खर्चा बता दिया फर्स्ट अप्रैल थर्टी जून क्या क्या खर्चा हुआ है, ये सारी इन थाउजेंड्स में है। तो 2 लाख, 6 लाख, 12 लाख और 2 लाख होगा, 3 जीरो लग जाएगा यहाँ पर हर जगह पे, है ना, 22 लाख हो गया। अब देखिए यहाँ पर बोरिंग्स बता दिया, 3 अलग अलग टाइप का बोरिंग्स इनका क्या हुआ है। 10% 4 year note with simple interest payable annually which relate specifically, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है।
ये स्पेसिफिकली टू द प्रोजेक्ट के लिए, यानी ये स्पेसिफिक बोरिंग है। पहला वाला क्या है, स्पेसिफिक बोरिंग है, और हमें पता है स्पेसिफिक बोरिंग में टाइम पीरियड नहीं देखा जाता। डेट आउटस्टैंडिंग है सेवन लाख रुपीस और इंटरेस्ट बता दिया सिक्सटी फाइव थाउजेंड का इनकर्ड हुआ है। तो क्या हम टाइम पीरियड देखेंगे कि पूरा जितना इंटरेस्ट इनकर हुआ पूरा बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज कर सकते हैं? जितना हुआ उतना कैपिटलाइज कर सकते हैं। हाँ, अगर यहाँ पर ऐसा होता, अगर यहाँ पर ऐसा होता कि मार्च से पहले ही एसेट रेडी फॉर यूज हो जाता तो फिर भी हम टाइम पीरियड लगाते, क्योंकि एसेट ही रेडी हो चुका है। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, मार्च के एंड में रेडी फॉर यूज हुआ है। तो चलिए पूरे साल भर का ही कैपिटलाइज होगा, भले खर्चा आप थोड़ा बाद में करो, स्पेसिफिक में मायने नहीं रखता। तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड पूरा हम कैपिटलाइज कर सकते हैं यहाँ पर। हाँ, लेकिन को टेम्पररी इनकम हुआ वो माइनस हुआ। तो देखिए यहाँ पर इंटरेस्ट इनकम हुआ है, टेम्पररी इन्वेस्टमेंट से इंटरेस्ट इनकम भी हुआ ट्वेंटी थाउजेंड का, यानी फोर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पर कैपिटलाइज होगा, है ना, फोर्टी फाइव थाउजेंड आपका कैपिटलाइज होगा। बाकी दो वाला बताया ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का आउटस्टैंडिंग है, ये स्पेसिफिक नहीं है, बोल दिया है, मतलब कुछ बोला नहीं, मतलब स्पेसिफिक नहीं है, ये भी स्पेसिफिक नहीं है। तो ये जनरल हो गया, ये भी जनरल हो गया। इस पर आपका वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट हम निकालेंगे। मैं रफ में करा रहा हूँ अभी आपको, आंसर तो नीचे है ही क्वेश्चन बैंक में। तो देखिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट लग रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर टेन परसेंट लग रहा है। यहाँ पर अमाउंट है टेन लाख, यहाँ पर है फिफ्टीन लाख। तो लिखूंगा मैं दोनों मिला के टोटल कितना हो रहा है, ट्वेंटी फाइव लाख है, आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव लाख हो गया। और इधर है टेन परसेंट पे कितना लग रहा है, fifteen lakh out of twenty five lakh. तो इससे आपका रेट आ जाएगा, मैं कैलकुलेशन नहीं कर, आप खुद ही कर लेना, इलेवन परसेंट आएगा आपका। डब्ल्यू ए सी सी आर हमारा, डब्ल्यू ए सी आर हमारा इलेवन परसेंट आया। तो स्पेसिफिक का तो हमने अमाउंट पता ही कर लिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आगे देखते हैं, आगे देखिए खर्चा क्या हुआ। तो ये जो टू, टू लाख, अब ये देखिए यहाँ पर ये जो खर्चा हुआ ना, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ टू लाख रुपीज़ अप्रैल को खर्चा हुआ हमारा। पहले हम स्पेसिफिक वाला यूज़ करते हैं, स्पेसिफिक बोरिंग कितना है हमारा, सेवन लाख है। तो ये पूरा हम स्पेसिफिक मान लेंगे, पूरा का पूरा स्पेसिफिक मान लेंगे, है ना। और स्पेसिफिक का तो हमने ऑलरेडी अमाउंट निकाला हुआ है, ये फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी फाइव थाउजेंड ये अमाउंट निकाला हुआ है, तो अलग से इस पर लगाने की जरूरत नहीं है, पूरा लग, निकाला हुआ है हमारा। और ये वाला सिक्स लाख में भी इसमें फाइव लाख स्पेसिफिक हो जाएगा, है ना, टू लाख और फाइव लाख सेवन लाख हो गया। और ये सेवन लाख पे ही हमारा फोर्टी फाइव थाउजेंड कैपिटलाइज होगा after deducting temporary investment income. अब बचा कितना इसमें, वन लाख। तो जो रिमेनिंग वन लाख है वो क्या हो जाएगा, जनरल हो जाएगा। ये जो वन लाख है इसमें सिक्स लाख में फाइव लाख तो स्पेसिफिक में चला गया, उसका हमें पता है, वन लाख जनरल बन जाएगा। जनरल का रेट कितना है, ग्यारह परसेंट, इलेवन परसेंट निकाला। अब इसमें टाइम पीरियड लगी है जनरल वाले में, थर्टी जून यानी जून गया, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, नाइन मंथ्स। फिर नीचे वाला थर्टी फर्स्ट दिसंबर कितना, ट्वेल्व लाख खर्चा हुआ है, ये भी जनरल है, स्पेसिफिक तो ख़त्म कर दिया यूज़ करके। जनवरी, फरवरी, मार्च, थ्री मंथ्स। फिर इधर ये थर्टी फर्स्ट मार्च को ही हुआ है आपका टू लाख, इलेवन परसेंट। तो जबकि थर्टी फर्स्ट मार्च को हुआ है और उसी दिन रेडी फॉर यूज़ है, तो यहाँ पर जीरो मंथ हुआ ना, जीरो बाई ट्वेल्व हो गया हमारे यहाँ पर। तो इसका और इसका निकाल लीजिए। वन लाख का ग्यारह परसेंट कितना होता है, ग्यारह हज़ार रुपया होता है। वन लाख का हाँ ग्यारह हज़ार रुपया होता है, नाइन बाई ट्वेल्व अगर हम करेंगे तो साढ़े सात हज़ार तो उधर हो गया और आठ हज़ार दो सौ पचास होना चाहिए मेरे ख्याल से। और ट्वेल्व लाख का eleven percent one lakh twenty, one lakh thirty two thousand, और इसका कितना हो जाएगा three by twelve, thirty three thousand. ये हो गया जीरो। यहाँ पे कितना आ गया फोर्टी वन टू फिफ्टी। तो देखिए जनरल वाले का जो हमने निकाला फोर्टी वन टू फिफ्टी है और स्पेसिफिक वाले में फोर्टी फाइव थाउजेंड है ही, तो टोटल बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज कितना होगा, four one two five zero general में और फोर्टी फाइव थाउजेंड स्पेसिफिक में, फोर्टी एटी सिक्स टू फिफ्टी। ये मैंने रफ में आपको समझा के करा दिया, बाकी आपका यहाँ पर कैलकुलेशन है ही सारा। इनका देखिए क्या हुआ, एटी सिक्स टू फिफ्टी आ गया, इतना कैपिटलाइज होगा। एंड Revision है तो मैं ऐसे ही कराऊंगा यहाँ पर, इससे ज़्यादा वो बेटर आपको नहीं मिलेगा। Revision में ऐसे ही कर, करना है ताकि फटाफट हो जाए हमारा, है ना। और प्रेजेंटेशन आप ऐसे भी करके फिर आप कैलकुलेट कर दीजिएगा ना, ऐसे प्रेजेंटेशन किया फिर प्लस कर दिया स्पेसिफिक वाला, बात खत्म। इसमें कैसे प्रेजेंट करूँ, मैटर इतना ज़्यादा नहीं करता। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कराऊंगा, इंपॉर्टेंट लगता है मुझे फॉर एग्जाम। स्टार्ट करते हैं। In a group with parent company P there are three subsidiaries with following businesses. यानी पेरेंट कंपनी पी है, उसके तीन सब्सिडरी है, ए बी और सी, है ना। थोड़ा सा टाइम देंगे इस पर।
ये पेरेंट पी है, ये तीन सब्सिडरी है ए बी सी। ये रियल स्टेट कंपनी है, बी कंस्ट्रक्शन कंपनी है और सी फाइनेंसिंग कंपनी है। ठीक है, तो ये हमें पता चला तीनों सब्सिडरी है। Parent company has no operating activities of its own but performs management function for its subsidiary. Financing activities and cash management are coordinated centrally. ये सब कोई काम की बातें नहीं है। <laughs> आगे देखते हैं। The following information is relevant for the current period 2001 2। Real estate company के लिए बता दिया इन्होंने। इन्होंने कहा कि रियल स्टेट कंपनी ने 10 लाख रुपीस का बोरोइंग किया है at the rate 7% per annum interest. तो इनका बोरोइंग 10 लाख है, रेट है 7%, तो 70,000 इनका इंटरेस्ट बनता है, इंटरेस्ट कॉस्ट है ना। Expenditure on qualifying asset during the period 15,40,000। इन्होंने क्वालिफाइंग एसेट पे एक्सपेंडिचर कितना किया है, 15,40,000 एक्सपेंडिचर किया है। All construction work were perform by the construction company, यानी कंस्ट्रक्शन कंपनी के थ्रू इन्होंने काम करवाया है, है ना, कंस्ट्रक्शन करवाया है। Amount invoiced by the to the real estate company included 10% profit margin. तो जो कंस्ट्रक्शन कंपनी ने इन्होंने कंस्ट्रक्शन कंपनी ने इनको जो काम करके दिया उस पर इन्होंने 10% का प्रॉफिट मार्जिन जोड़ के दिया। हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता। हम अगर रियल स्टेट कंपनी का इंडिविजुअली देखें, मतलब आप कंस्ट्रक्शन कंपनी हो, मैं रियल स्टेट कंपनी हूँ, आपने मुझे अपना 10% प्रॉफिट मार्जिन जोड़ के मुझे कंस्ट्रक्शन करके कुछ दिया है, मैं खुद भी कंस्ट्रक्ट कर सकता हूँ, करवा भी सकता हूँ। तो मेरा खर्चा जो लगा है वो टोटल कितना लगा, 15,40,000। आपका शायद कम लगा होगा, आपने मार्जिन इसमें प्रॉफिट जोड़ के दिया है मुझे, मैंने आपसे काम करा है, तो मेरा 15,40,000 खर्चा लगा। और मेरा बोरिंग कितना है, 10 लाख। तो क्या मैं पूरा 15,40,000 का खर्चा कैपिटलाइज कर सकता हूँ? मतलब 15,40,000 क्या पूरा इस पे जो खर्चा है क्या इतना एलिजिबल है? नहीं, to the extent of borrowing. अगर मान लीजिए मेरा 10 लाख का बोरोइंग है तो मैं 10 लाख तक का ही इंटरेस्ट का जितना खर्चा लगा उतना ही कैपिटलाइज कर सकता हूँ। अगर मान लीजिए मेरा 20 लाख का बोरोइंग होता तो ऐसा सिचुएशन में 20 लाख का इंटरेस्ट खर्चा कैपिटलाइज नहीं होता, क्योंकि खर्चा तो 15,40,000 ही हुआ है ना, तो टू द एक्सटेंट 15,40,000 ही कैपिटलाइज होता। तो यहाँ पर आप बताइए कितना कैपिटलाइज होगा, यहाँ पर पूरा का पूरा हो जाएगा, क्योंकि फिफ्टीन लाख, टेन लाख का बोरिंग हमने किया है, उससे ज़्यादा ही खर्चा हुआ है। तो ये 70,000 interest cost of rupees 70,000 eligible for capitalization in individual financial statement of real estate company. मैं इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात कर रहा हूँ, इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये कैपिटलाइज हो जाएगा। अब समझिए मेरी बात को, कंस्ट्रक्शन कंपनी ने क्या किया, no borrowings during the period, finance rupees 10 lakh of expenditure on qualifying asset using its own cash resources. तो देखिए इन्होंने खर्चा कितना किया, इन्होंने देखिए टोटल फिफ्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड का खर्चा हुआ है और जिस पे कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बता दिया, कंस्ट्रक्शन कंपनी ने टेन परसेंट प्रॉफिट मार्जिन जोड़ के इनको बताया। तो देखा जाए तो इन्होंने खर्चा कितना किया है, कंस्ट्रक्शन कंपनी ने तो काम करके दिया है रियल स्टेट को, और फिफ्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड का रियल स्टेट कंपनी का खर्चा है जिस पे कंस्ट्रक्शन कंपनी ने टेन परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन भी जोड़ा हुआ है। तो देखा जाए तो फोर्टीन लाख का एक्सपेंडिचर हुआ है कंस्ट्रक्शन कंपनी का, और इस पे टेन परसेंट यानी वन लाख फोर्टी थाउजेंड, इस पे टेन परसेंट जो है प्रॉफिट मार्जिन जोड़ के कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बिल करके दिया फिफ्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड का रियल स्टेट कंपनी को। तो कंस्ट्रक्शन कंपनी का फोर्टीन लाख का खर्चा तो लगा है, पर इन्होंने कोई बोरोइंग नहीं किया। अगर मान लो ये बोरोइंग करता ना कंस्ट्रक्शन कंपनी, तो इसके भी इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये कैपिटलाइज कर सकता। मान लो ये फोर्टीन लाख का बोरोइंग करता तो वो जो बोरोइंग कॉस्ट इसका लगता ये कैपिटलाइज कर सकता। Since no borrowing, since no borrowing cost incurred by construction company, no borrowing cost eligible for capitalization. कुछ लगा ही नहीं तो फिर कैपिटलाइजेशन का आएगा, कुछ कैपिटलाइजेशन नहीं होगा यहाँ पर। तो मैंने इंडिविजुअली बता दिया, individually real estate company seventy thousand capitalise करेगा, कंस्ट्रक्शन कंपनी कुछ भी कैपिटलाइज नहीं करेगा क्योंकि इसने बोरोइंग ही नहीं किया। अगर ये बोरोइंग करता तो कैपिटलाइज होता, क्योंकि खर्चा तो इसने किया है कितना, फोर्टीन लाख, और इसने देखिए टेन लाख ये जो दिख रहा है ना, ये टेन लाख इसने खुद अपने पैसे लगाए पॉकेट से, यूजिंग इट्स ओन रिसोर्सेज इसने टेन लाख रुपीस लगाए, जो भी लगाए है ना, अपने पॉकेट से लगा, और खुद का पॉकेट से लगाया हुआ पैसा बोरोइंग नहीं कहलाता। चलिए ये समझा। अब फाइनेंस कंपनी ने क्या किया, फाइनेंस कंपनी ने ट्वेंटी लाख का बोरोइंग किया, ठीक है, तो फाइनेंस कंपनी का बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड हुआ है कितना, ट्वेंटी लाख का seven percent, one lakh forty thousand. Finance company का बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड हुआ है and issued a loan to parent company for general corporate purpose at the rate of eight percent. लेकिन फाइनेंस कंपनी ने कोई एक्सपेंडिचर नहीं किया, no expenditure on qualifying asset. तो देखिए हमने तो समझा था कैपिटलाइजेशन कब होता है, जब बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड होगा, एक्सपेंडिचर होगा, एक्टिविटीज होगा, तब कैपिटलाइजेशन होता है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो, देखो कंस्ट्रक्शन कंपनी ने खर्चा किया, बोरोइंग नहीं किया, और फाइनेंस कंपनी ने बोरोइंग किया, खर्चा नहीं किया। तो इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में No expenditure on qualifying asset, no borrowing cost eligible for capitalization in individual financial statement of financing company. तो अभी तक मैंने यहाँ पर सभी जगह इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात की है तीनों के। तो यहाँ पर देखिए, पहला कंपनी का इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सेवेंटी थाउजेंड कैपिटलाइज होगा क्योंकि इसका दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रहे हैं, इसने खर्चा भी किया है, बोरोइंग भी किया है। दूसरे ने, दूसरे ने क्या किया, बोरिंग कॉस्ट इनकर नहीं किया, खर्चा किया, नहीं होगा। तीसरे ने बोरिंग कॉस्ट इनकर किया तो खर्चा नहीं किया, इसका भी नहीं होगा। अब बचता है कौन? अब बचता है सिर्फ एक ही, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब एक ही बचता है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, यानी ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात होगी। इंडिविजुअली हमने बात कर लिया, इंडिविजुअली मैंने सबका बात बता दिया। और पेरेंट का भी अगर आप बात करोगे तो पेरेंट ने भी कुछ किया नहीं है, कोई कंस्ट्रक्शन वगैरह किया नहीं, तो पेरेंट का भी सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ नहीं होने का कैपिटलाइजेशन, है ना। और तीनों का मैंने बता दिया। अब पूरा ग्रुप की बात करेंगे तो पूरे ग्रुप ने कितना खर्चा किया हम देखेंगे, और पूरा ग्रुप का बोरिंग कॉस्ट कितना लगा है। अब देखिए पूरा ग्रुप के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, एंटायर ग्रुप के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। रियल स्टेट कंपनी ने दस लाख रुपया बोरो किया, कंस्ट्रक्शन कंपनी ने कुछ भी बोरो नहीं किया, फाइनेंस कंपनी ने ट्वेंटी लाख बोरो किया, और इंटरेस्ट दोनों का ही कितना लगा, सेवन परसेंट इधर भी, सेवन परसेंट इधर भी। तो देखा जाए तो आउटसाइडर से रियल स्टेट कंपनी और फाइनेंस कंपनी दोनों ने बोरोइंग किया है सेवन परसेंट में। तो ग्रुप का बोरोइंग कितना है? ग्रुप का बोरोइंग है thirty lakh, ten lakh plus twenty lakh, thirty lakh, और दोनों का रेट सेवन परसेंट है, यानी two lakh ten thousand borrowing cost है किसका, ग्रुप का। ये ग्रुप की बात हो रही है, इंडिविजुअली नहीं, ग्रुप का। अब हम देखेंगे ग्रुप का एक्सपेंडिचर क्या है, ग्रुप का एक्सपेंडिचर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन कंपनी ने चौदह लाख, फोर्टीन लाख का एक्सपेंडिचर करके इनको फिफ्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड का बिल बनाया। फोर्टीन लाख का एक्सपेंडिचर करके टेन परसेंट प्रॉफिट मार्जिन जोड़ा ना, और with in the group profit वगैरह कंसिडर नहीं किया जाता है, with in the group consider नहीं किया जाता, प्रॉफिट वगैरह एलिमिनेट हो जाता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो अगर मैं construction company, real estate company की बात करूँ तो फोर्टीन लाख का एक्सपेंडिचर हुआ है, सिंपल सी बात है, है ना, फोर्टीन लाख का एक्सपेंडिचर हुआ है। इसके अलावा और कुछ भी एक्सपेंडिचर मुझे नहीं दिख रहा है। तो एक्सपेंडिचर सिर्फ हुआ कितना है, फोर्टीन लाख का एक्सपेंडिचर हुआ पूरा ग्रुप का। कंस्ट्रक्शन कंपनी ने चौदह लाख रुपए खर्चे किए है ना, टेन परसेंट प्रॉफिट मार्जिन जो है वो नहीं आएगा। तो ग्रुप का फोर्टीन लाख का खर्चा हुआ है, इस पर सेवन परसेंट ही जितना, देखिए अब बोरोइंग इससे ज़्यादा है, अब खर्चा जितना करोगे उतना ही तो कैपिटलाइजेशन मिलेगा। तो therefore eligible capitalisation for group, जबकि चौदह लाख से ज़्यादा का बोरोइंग एंटायर ग्रुप का है ना, तो चौदह लाख पूरा का पूरा एलिजिबल फॉर कैपिटलाइजेशन है और सेवन परसेंट ही वेटेड एवरेज कैपिटलाइजेशन रेट है, क्योंकि दोनों बोरिंग का रेट सेवन परसेंट है। तो कितना आएगा फोर्टीन लाख का सेवन परसेंट, फोर्टीन फाइव जा six seventy eighty four ninety six. और कुछ है क्या देख लेता हूँ एक बार। और एक यहाँ पर एक और भी है क्या, कंसोलिडेटेड एक्सपेंडिचर। अच्छा अच्छा, कंस्ट्रक्शन कंपनी बता रहा है टेन थाउजेंड का ये एक्सपेंडिचर इन्होंने लिया है, बट मुझे समझ नहीं आया ये अपना एक एक्स्ट्रा खर्चा भी कर रहा है क्या जो ये इन्होंने आईसीए ने कंसिडर किया अपने सॉल्यूशन में। देख लेता हूँ रुकिए। ठीक है, ये कंस्ट्रक्शन कंपनी ने एक तो इस पर फोर्टीन लाख का खर्चा किया है और बिल बना के दिया है, और एक्स्ट्रा से मानेंगे टेन थाउजेंड का खर्चा इसने किया है, ठीक है, क्वालिफाइंग एसेट्स पे एक्स्ट्रा से, तो हम ये वाला टेन थाउजेंड भी कंसिडर करेंगे। थोड़ा सा इसे क्लैरिटी देते तो बेटर रहता। ठीक है, हम क्या करेंगे, ग्रुप का एक्सपेंडिचर मानेंगे। एक तो रियल एस्टेट कंपनी को बना के दिया, फोर्टीन लाख का एक्सपेंडिचर वो हुआ है कंस्ट्रक्शन कंपनी का, और एक खुद का और इसका खर्चा हुआ टेन लाख क्वालिफाइंग एसेट के कंस्ट्रक्शन में, इसे हम सेपरेट मान रहे हैं। तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर लाख का खर्चा हुआ है, हालांकि इससे ज़्यादा आपका बोरोइंग है थर्टी लाख का, तो ट्वेंटी फोर लाख पूरा एलिजिबल फॉर कैपिटलाइजेशन है सेवन परसेंट, यानी कितना आएगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और फोर्टी वन लाख सिक्सटी एट थाउजेंड होगा। ये ग्रुप का एलिजिबल फॉर कैपिटलाइजेशन हो गया। ठीक है, तो मैंने फटाफट से करा, रेगुलर क्लास में मैंने अच्छे से समझाया हुआ पूरा, जिसने रेगुलर क्लास देखा उसको अच्छे से आता होगा। एंड यहाँ पर भी मैंने पूरा ही समझा दिया, एग्जाम पर्पज़ के हिसाब से तो पूरा ही समझा दिया। चलिए ये क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। एंड क्वेश्चन नंबर सेवन कुछ खास नहीं है, आप खुद कर सकते हो, इसमें कुछ ज़्यादा वैसा दम नहीं है, कर लेंगे। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन कर लेंगे हम लोग अभी। क्वेश्चन नंबर एट ऑलरेडी यूट्यूब में अवेलेबल है सेपरेटली, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, अभी नहीं कराऊंगा। ये नया क्वेश्चन न्यूली एडेड में आपको हमारे एप्लीकेशन में भी मिल जाएगा, जेडी ऐप के अंदर FR REVISION के अंदर FR में एडिशनल 22 एडिशनल folder के अंदर आपको अनलॉक मिलेगा ये एग्ज़ाम तक, 2022 का एग्ज़ाम तक ये अनलॉक रहेगा आपका। तो ये आप वहाँ से कर सकते हो ऐप के अंदर जाके। तो ठीक है, 8 वाला वहाँ से कर लीजिएगा, 7 अभी कर लेंगे हम। और 3 मैंने कहा इसका भी यूट्यूब में लिंक दे दूंगा मैं, इसको मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, 3 को भी यूट्यूब लिंक दे दूंगा मैं। चलिए 7 करते हैं अभी। क्वेश्चन नंबर 7 में देखिए, how will you capitalise the interest when qualifying assets are funded by borrowings in the nature of bonds, यानी बॉन्ड्स के थ्रू आपने फंडिंग करा है, बॉन्ड्स इशू किया, पैसा लिया, बोरोइंग किया मतलब। Y Limited issued at the start of the year 1 10% bonds with a face value rupees 2 lakh. 2 lakh का फेस वैल्यू बॉन्ड है जिसे 10% डिस्काउंट में इशू किया गया, यानी 2 लाख माइनस 10% कितना होगा, यानी हमने जो बॉन्ड इशू किया हमारे हाथ जो पैसे आए वो कितने हैं, 1,80,000 है, क्योंकि 10% डिस्काउंट में इशू किया हमने। Which is ready for use at the end of year 2। Year 2 में ये रेडी फॉर यूज होगा। और देखिए यहाँ पर इंटरेस्ट पेड एनुअली है और मैच्योरिटी पीरियड 4 ईयर्स का है। आपको बता दूं ये क्वेश्चन एडिशनल क्वेश्चन एडेड हुआ है एसएम में, और इसका भी वीडियो आपको हमारे JAGATI DIGITAL EDUCATION app में मिल जाएगा। वहाँ कोर्स का नाम है FR REVISION, उसके अंदर FR में एडिशनल 2022 का हमने folder बनाया है जो कि अनलॉक्ड है टिल एग्जाम मई 22 एग्जाम तक वो अनलॉक रहेगा। वहाँ पर सारे वीडियो हमने प्रोवाइड किए हुए हैं, उसमें ये भी क्वेश्चन ऑलरेडी वहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है, बाकी सारे भी आप देख सकते हो वहाँ चाहो तो। Compute the amount of borrowing cost to be capitalize if the effective interest rate दिया हुआ है 13.39%। मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, देखिए मुझे क्या करना है, मुझे अभी पैसे इतने मिले 1,80,000, मुझे देखा जाए तो नेट पैसे मिले, डिस्काउंट में इशू किया ना, और मुझे हर साल क्या करना पड़ेगा, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, कितना, 10%। ऑब्वियस सी बात है इंटरेस्ट हमेशा फेस वैल्यू में दिया जाता है, जो बॉन्ड का फेस वैल्यू होता है वो कितना है, 2 लाख है, तो 2 लाख पे जो फेस वैल्यू होगा उसी पे मार्केट वैल्यू तो बदलते रहते हैं, तो इंटरेस्ट हमेशा फेस वैल्यू में दिया जाएगा। तो ये 2 लाख का 10% है, तो हर साल इंटरेस्ट दिया जाएगा 4 सालों तक, और एंड में 2 लाख रुपीस हम प्रिंसिपल चुका देंगे। अब आपको पता है ये रेट जो दिया हुआ है पता है क्या है, ये कुछ नहीं इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट है। आप इन सबको ऐसे रेट से पुल करें कि 1,80,000 है वो ये, बस इन्होंने हमें मेहनत करने के लिए ज़रूरत नहीं, इसलिए इन्होंने हमें बता दिया, अदरवाइज हम मेहनत करके निकालते ही है। तो चलिए समझ में आया, रिवाइज करा रहा हूँ डिटेल में, वो वीडियो यूट्यूब में, sorry FR REVISION folder JAGATI DIGITAL EDUCATION app में आप देख सकते हो। अभी मैं फटाफट रिवाइज कराऊंगा। तो देखिए अब अल्टीमेटली होगा क्या, ओपनिंग बैलेंस 1,80,000 हमारा है। अब इस पे हम इस रेट से इंटरेस्ट चढ़ाएंगे, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट समझाया मैंने आपको, है ना। तो ये रेट से इंटरेस्ट चढ़ेगा हर साल। तो आपका 1,80,000 का 13.39% आप करोगे तो ये आएगा। तो ये इंटरेस्ट है आपका, ये सारे इंटरेस्ट हो गए। तो हर साल इंटरेस्ट चढ़ेगा और इंस्टॉलमेंट माइनस होगा हर साल। ओपनिंग बैलेंस है, ओपनिंग आपका जो बैलेंस है लाइबिलिटी, ओपनिंग लाइबिलिटी, इस पे इंटरेस्ट लाइबिलिटी को बढ़ाएगा, पेमेंट लाइबिलिटी को घट-, घटाएगा और लास्ट वाला क्लोजिंग लाइबिलिटी हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा ये जो फिगर आपको दिख रहा है दोनों, ये आपका इंटरेस्ट है। अब जैसे हम पढ़ रहे ind as 23 borrowing cost, तो बोरिंग कॉस्ट में हम क्या करते हैं, इंटरेस्ट कॉस्ट को कैपिटलाइज करते हैं। तो वही ये जो इंटरेस्ट कॉस्ट है ये क्या होगा, कैपिटलाइज होगा फर्स्ट ईयर पे। सेकेंड ईयर पे भी ये वाला, ये वाला इंटरेस्ट कॉस्ट कैपिटलाइज हो जाएगा। थर्ड ईयर फोर्थ ईयर पे कैपिटलाइज नहीं होगा, पीएल पे जाएगा। पता है क्यों? क्योंकि आप देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है कि ईयर टू के एंड में, ईयर टू के एंड में एसेट रेडी फॉर यूज हो जाएगा। तो पहले 2 साल तक ही वो क्वालिफाइंग एसेट है, तो पहले 2 साल का इंटरेस्ट का खर्चा कैपिटलाइज होगा, बाकी आगे फर्दर जो भी खर्चा रहेगा वो कैपिटलाइज नहीं होगा, वो पीएल पे जाएगा। तो आई होप आपको ये समझ आया अभी अच्छे से। एंड ध्यान रहे ये दोनों पीएल पे जाने वाला आपका। तो हमें इंटरेस्ट का खर्चा यानी बोरिंग कॉस्ट हमें पता चल चुका है। तो टोटल बोरिंग कॉस्ट कितना कैपिटलाइज होगा, ये दोनों फिगर मिला देंगे, 24102 और 24651, 48753 आपका total borrowing cost over the period of 2 years capitalise हो जाएगा। तो बस ये सारा यहाँ पर सॉल्यूशन में लिखा हुआ है, सिंपल सा सॉल्यूशन है, कुछ इसमें है नहीं। ये दो फिगर है, 48753 आपका कैपिटलाइज होगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, फटाफट रिवाइज करा दिया। एंड क्वेश्चन नंबर 8 आपको मैं नहीं कराऊंगा, आप JAGATI DIGITAL EDUCATION ऐप में एफ आर रिवीजन फोल्डर के अंदर देख सकते हो। 6 कर लिया, 5 कर लिया, 4 भी कर लिया हमने, एंड क्वेश्चन नंबर 2 भी कर लिया। 3 मैं इसका पूरा प्रॉपर एनालिसिस किया, जो आरटीपी में भी क्वेश्चन है जहाँ पर अलग तरीके से किया है सिमिलर क्वेश्चन है ना, एंड ये दोनों का मैंने पूरा अच्छी तरीके से, अ, रिलेट करके समझाया हुआ है। ये यूट्यूब में नहीं भी जाएगा तो आप एफ आर रिवीजन फोल्डर देखिएगा, वहाँ आपको मिल जाएगा, वहाँ मैं पक्का से डाल दूंगा। F R revision folder JAGATI DIGITAL EDUCATION app के अंदर एफ आर रिवीजन फोल्डर में आपको ये मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी आपका समझ लीजिए हो ही गया, क्वेश्चन नंबर 2 हो चुका है।
क्वेश्चन नंबर वन भी फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन सिंपल है। देखिए मैरिन ट्रांसपोर्ट ने क्या किया, थ्री शिप्स का ऑर्डर किया सप्लायर को कि तीन शिप बना के देना। कब? फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड को। इसने डाउन पेमेंट भी कर दिया ट्वेंटी फाइव परसेंट का, जो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट डाउन पेमेंट भी कर दिया, यानी एक्सपेंडिचर इनकर्ड है, पेमेंट कर दिया, एक्सपेंडिचर इनकर हो गया, है ना। और इसने लॉन्ग टर्म बोरोइंग लिया हुआ है, कहाँ से पेमेंट किया? Out of the long term borrowing from a schedule bank. तो बोरोइंग से तो मतलब बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड है। देखिए पेमेंट कर दिया, एक्सपेंडिचर इनकर्ड, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट दिया ना बनाने का, तो वो खुद कंस्ट्रक्ट नहीं करे, करवा रहे, है ना। और बोरिंग भी किया हुआ है तो बोरिंग कॉस्ट भी इनकर्ड होगा। The delivery has to commence from financial year 2007, आज ही टू थाउजेंड, 2007 में डिलीवरी हो गई, यानी बहुत टाइम है, यानी सब्सटेंशियल पीरियड है, मतलब क्वालिफाइंग एसेट है। On first March 2002 the ship builder informs that it has commenced production of one ship. तो एक शिप का प्रोडक्शन कमेंस किया है, बाकी दो शिप का कोई ठिकाना नहीं, तो बाकी दो शिप का कैपिटलाइजेशन होगा ही नहीं, एक शिप का ही कैपिटलाइजेशन स्टार्ट होगा, क्योंकि कमेंसमेंट ही अभी एक्टिविटी अभी चालू हुआ है, जब तक एक्टिविटी चालू नहीं हुआ है तब तक कैपिटलाइजेशन ही होगा। आगे क्या लिखा हुआ है, हाँ ये देखिए, ऑन फर्स्ट मार्च 2002 शिप बिल्डर ने इन्फॉर्म किया कि यानी फर्स्ट मार्च 2002 को एक शिप का कंस्ट्रक्शन कमेंस हुआ है और बाकी दो शिप का तो अभी तक हुआ ही नहीं। पूछा हमसे कि 2001 में क्या कुछ कैपिटलाइज होना है बोरिंग कॉस्ट और 2002 में कुछ होना है। देखिए 2001 में तो कुछ भी कमेंस नहीं हुआ, तीनों शिप ही कमेंस नहीं हुआ, तो यहाँ पर तो कुछ होने से रहा कैपिटलाइजेशन। 2002 में एक शिप का होगा क्योंकि फर्स्ट मार्च 2002 को कमेंस हो गया और वो भी सिर्फ मार्च का महीना, फर्स्ट मार्च 2002 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2002, एक महीने का कमेंसमेंट होगा कैपिटलाइजेशन। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये सारा मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। 2000, 2001 में कोई कैपिटलाइजेशन नहीं, 2001-2 में कैपिटलाइजेशन होगा वन शिप का, फर्स्ट मार्च से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक का। एंड बाकी आप आंसर पढ़ लीजिएगा एक बार, बस खत्म। तो ये क्वेश्चन भी हमने कंप्लीट कर लिया। क्वेश्चन एट मैंने करा ही दिया था, नाइन आप खुद ही कर लोगे, सक जाओगे आप। सेवन भी आप खुद से कर लोगे, एकदम आराम से सक जाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सिक्स मैंने कराई दिया था एग्जाम्पल में। चलिए मैं एक और क्वेश्चन करा दूंगा, इलस्ट्रेशन फाइव स्टार्ट करते हैं। एबीसी लिमिटेड ने ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर का लोन लिया है फर्स्ट अप्रैल को फाइव परसेंट इंटरेस्ट पे। तो हर साल इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा? ट्वेंटी थाउजेंड का फाइव परसेंट यानी थाउजेंड डॉलर का इंटरेस्ट होगा। On first April two thousand one exchange rate between the currencies, यानी जब लोन लिया गया था तब फोर्टी फाइव पर डॉलर था और ईयर एंड में फोर्टी एट पर डॉलर हो गया रुपया। कॉरेस्पॉन्डिंग अमाउंट यानी इंडियन करेंसी में अगर ले, जो कंसेप्ट मैंने ऑलरेडी सिखाया था, इंडियन करेंसी में इलेवन परसेंट का रेट बनता है। चलिए मैं बैलेंस शीट के हिसाब से करा देता हूँ। तो हमने पैसे कितने लिए? ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर लिए जब रेट था फोर्टी फाइव, यानी फोर्टी फाइव टू जा नाइन्टी और चार जीरो, यानी नाइन लाख होगा। तो लाइबिलिटी भी हमारा नाइन लाख होगा, है ना। एंड ये कैसे आया? Twenty thousand dollar into forty five, ठीक है। अब इसके बाद आगे क्या हुआ? आगे इंटरेस्ट का खर्चा फाइव परसेंट आपका लगा ईयर एंड पे, तो कितना लगेगा इंटरेस्ट का खर्चा? फाइव परसेंट लगेगा अगर ईयर एंड पे। चलिए यहीं कर लेता हूँ, कितना होगा? फाइव परसेंट यानी टू ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर का फाइव परसेंट वन थाउजेंड डॉलर, और ईयर एंड में लगा उस टाइम तो रेट फोर्टी एट हो गया ईयर एंड पे, यानी फोर्टी एट थाउजेंड इंटरेस्ट है। तो ये तो कैपिटलाइज होगा, ये तो कैपिटलाइज होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ कैपिटलाइज होगा क्योंकि हम फंक्शनल करेंसी रुपया में बनाएंगे ना, कैपिटलाइज हो जाएगा हमारा, कोई डाउट नहीं इसमें। अब ऑब्वियस सी बात है, इंटरेस्ट का पेमेंट तो हर साल होगा, तो फोर्टी एट थाउजेंड पेमेंट भी कर देंगे और बैंक से भी फोर्टी एट थाउजेंड कम हो जाएगा, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। अल्टीमेटली ये बन जाएगा फिर से कितना, नाइन लाख का। लेकिन हमें ईयर एंड में रीमेजर करना होता है लाइबिलिटी को, और हमें ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर स्टिल चुकाना है क्योंकि हमने सिर्फ इंटरेस्ट ही चुकाया है। और ईयर एंड में हमारा कितना हो जाएगा, फोर्टी एट रुपीज़ करके हमारा चुकाना पड़ेगा हमें, यानी नाइन लाख सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा। तो आपका एक्सचेंज लॉस आएगा कितना, सिक्सटी थाउजेंड का एक्सचेंज लॉस आएगा। और यही मुद्दा है कि एक्सचेंज लॉस को पीएल में दिखाए कि कैपिटलाइज करे। तो उसके लिए हम देखते हैं कि इंडियन करेंसी इंटरेस्ट कितना बनता हमारा, हम ये चेक करते हैं। हमने इक्विवेलेंट लोन कितना का लिया, नाइन लाख का, इलेवन परसेंट इंडिया का रेट है, तो ninety thousand, ninety nine thousand Indian currency में आपका इंटरेस्ट बनता है ना, लेकिन आपका फॉरेन करेंसी में इंटरेस्ट बना फोर्टी एट थाउजेंड ही, यानी देखा जाए तो fifty, forty nine, fifty one thousand, fifty one thousand आपका एक्स्ट्रा है, मतलब आपका सेविंग हुआ है, सेविंग हुआ है यहाँ पर due to foreign currency borrowing, और इतना हद तक आप कैपिटलाइज कर सकते हो। तो हम एक्सचेंज लॉस कैपिटलाइज कितना कर सकते हैं, फिफ्टी वन थाउजेंड तक कैपिटलाइज कर सकते हैं, और बाकी जो है यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड हुआ है ना, आउट ऑफ सिक्सटी थाउजेंड हम फिफ्टी वन थाउजेंड कैपिटलाइज कर सकते हैं, और बाकी पीएल में जाएगा नाइन थाउजेंड जो है। बस इतना ही था क्वेश्चन में, कुछ था ही नहीं। चलिए इनका आंसर भी दिखा देता हूँ। ये देखिए फिफ्टी वन थाउजेंड कैपिटलाइज होगा क्योंकि नाइन्टी नाइन थाउजेंड इंडिया में लगता है ना, और फोर्टी एट थाउजेंड हमारा लगा है वहाँ पर, तो फिफ्टी वन थाउजेंड का हमारा कैपिटलाइज और हो जाएगा। आउट ऑफ सिक्सटी थाउजेंड फिफ्टी वन थाउजेंड कैपिटलाइज करेंगे और नाइन थाउजेंड पी एल में दिखाएगा। यानी यहाँ पर हम लिख सकते हैं out of rupees sixty thousand exchange loss fifty one thousand capitalise होगा, nine thousand charge to P L as expense. बस, तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करा दिया। सो आई होप मैंने अच्छे खासे क्वेश्चंस आपको करा दिए, यहाँ पर ind as 23 के कंसेप्ट भी करा दिए, अच्छे खासे क्वेश्चंस भी कवर करा दिए ऑलमोस्ट सारे। एक आध क्वेश्चन है वो यूट्यूब में या फिर एप्लीकेशन में आपको मिल ही जाएगा। सो आई थिंक एंड थोड़ा स्लो पढ़ाया मैंने क्योंकि थोड़ा सा मुझे ब्रीथिंग में रहता है स्टिल अभी वो प्रॉब्लम है। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया एंड आगे हम कोशिश करेंगे और भी Revision वीडियो प्रोवाइड कर सकें। Thank you.